ये पहला चैप्टर है आपके क्लास 11 का इस चैप्टर में कुछ चीज़े हैं जो आपको समझनी है जैसे कि जैसे की सबसे पहले हम ये समझेंगे की परमाड़ू क्या अरू क्या होता है उनके दरविमान क्या होते हैишके बारे में हम बात करेंगे उसके बाद हम पड़िकलपना के बारे पढ़ेंगी ये जो मोल शब्द यहां पर यूज हो रहा है ये केमिस्ट्री का एक बहुत इंपोर्टेंट टेर्मिनलोजी है एक बहुत इंपोर्टेंट शब्दावली है इसका यूज केमेश्ट्री में खास करके फिजिकल केमेश्ट्री में बहुत ज्यादा यूज होता हूँ आपको दिखेगा उसके बाद उसके बाद हम पढ़ेंगे उसके बाद हम पढ़ेंगे प्रतिशत संगठन, परसेंटेज जो molecules होते हैं उनके अंदर जो atoms होते हैं उनके percentage के बारे में बात करेंगे उसके बाद उसके बाद इस chapter में आगे कुछ परिकलपनाएं जो हैं इस chapter में उसके बारे में बात करेंगे और इन सब के अलावा भी आपको और भी चीजे बताई जाएंगी तो चले फिल, हम क्लास 11 का पहला चप्टर शुरू करते हैं बेटा तो इस चप्टर में जो सबसे पहला टॉपिक आपके सामने आ रहा है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ सबसे पहले हम यहाँ पर सुरुवात करेंगे परमाडविक या आणविक दरवेमान के बारे में हम इस चप्टर में आज जो जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं बेटा वो है परमाडविक या आणविक दरवेमान के बारे में तुलियांकी दरवेमान भी देखेंगे शुरुआत करेंगे परमाडविक या आणविक दर्वेमान से अब आप chemistry पढ़ रहे हैं और chemistry को समझने के लिए आपको किसी परमाड़ू को या atom को समझना पढ़ेगा बहुत सुभाविक सी बात है आप chemistry पढ़ रहे हैं और chemistry का मतलब होता है बेटा atom या molecule तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि अगर मुझे किसी परमाड़ू का दर्वेमान पता करना है या किसी अड़ू का दर्वेमान पता करना है तो बेटा सबसे पहले आपको ये भी तो पता होना चीए रहे कि परमाड़ू क्या होता है अडू क्या होता है आप क्लास 10 के बाद अभी तुरंथ क्लास 11 में आये हैं और मैं हर तरह के बच्चों को साथ लेके चलता हूँ अगर छोटी मुठी बाते जो आपको पहले से मालूम होंगी तो प्लीज थोड़ा सहयो कीजिएगा क्योंकि मैं हर एक बच्चे को लेके चल रहा हूँ और जो बच्चे अभी तक केमेश्ट्री के बारे में कुछ भी ने जानते मुझे उन बच्चों का भी ध्यान रखना है कि मैं हर एक चीज सुरुवात में बताऊं तो एकदम बेसिक से बेसिक चीजे हम सुरुवात में लेके चलेंगे तब जाके हमारा केमेश्ट्री आगे चल के स्ट्रॉंग होगा तो एटम क्या होता है? मॉलिक्यूल क्या होता है? यह सब चीजे आपको एकदम क्लियर होनी चाहिए कई बार तो ऐसा भी होता है कि बच्चा केमेश्ट्री पढ़ रहा होता है लेकिन तत्व क्या होता है? परमाडू क्या होता है? अडू क्या होता है? यह योगिक क्या होता है? इन सब में यह कन्फ्यूज रहता है तो बेटा, आप अगर दरवेमान के बारे में पढ़ना चाहते हैं, किसी परमाडू का ये अडू का, तो उससे पहले सुभाविक सी बात है, आपको पता होना चीए कि अडू क्या होता है, ये परमाडू क्या होता है, ये तत्व क्या होता है, चले थोड़ा से बेसिक में आप परिचीत होंगे तो कैमेश्ट्री मतलब हैं कई लोगों एक्षटी मतलब पेरियोडिक्टेबल तो इस वक्त आपके सामने मैंने जो आवर्त सारंडी होता है वो इनग्यी डिस्प्ले किया हुआ है तो आवार्त सा अंडी में यह जो आपको बॉक्स के अंदर जो इंदर सार्णी होता है जो पेरियोडिक टेबल होता है इसके अंदर इसके अंदर ये जो आपको बॉक्स के अंदर छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे कि अब और भी तत्व पाय जा चुके हैं या बनाय जा चुके हैं पर इस वक्त उनको इस टेबल में रखने की विवस्था नहीं बन रही है इसलिए हम सिर्फ 118 एलिमेंट की बारे में क्लास 11 और क्लास 12 में पढ़ने कोशिज करते हैं सबसे पहली बात तत्व क्या होता है और एटम क्या होता है हम कई बार लिखते समय या बोलते समय तत्व सब्द का प्रयोग करते हैं कभी हम परमारू सब्द का प्रयोग करते हैं सोडियम क्या है सोडियम तत्व भी है सोडियम जो है वह परमाडू भी है तो कब किस शब्द का प्रयोग किया जाए तो छोड़ी-छोड़ी बातों को जरा समझते बचलेगा मैं आपको बताता हूं बेटा मान लीजिए कि मेरे पास एक लोहे का तुकड़ा है जरा गौर से सम सिम्बल क्या होता है आईरन का चिन्न क्या होता है बेटा एफी तो मान मेरे पास एक लोहे का तुकड़ा है और इस तुकड़े में सिर्फ और सिर्फ आपको लोहे के एटम दिखाई देंगे लोहे के एटम दिखाई देंगे और कुछ नहीं है और कुछ नहीं है आप देख गोर से सुनेंगे जब भी बहुत सारे परमाडू एक साथ कहीं पर आपको दिखाई दें जब बहुत सारे परमाडू एक साथ आपको दिखाई दें और भी शुद्ध अवस्था में इसे को बोलते हैं बेटा हम तत्व याने की एलिमेंट, ध्यान देंगे, जब बहुत सारे परमाडू आपको शुद्ध अवस्था में, मैंने बोला शुद्ध अवस्था में, शुद्ध का मतलब है कि आपको जिस तरह का परमाडू यहां दिखाई दे रहा है, पूरे इस ट्रक्चर में बस वही परमाडू होंगे, किसी हम क्या बोलेंगे, बेटा, तत्व बोलते हैं, और इसके अंदर, इसके अंदर में से, इसके अंदर में से, किसी एक कण को आप देखते हो, इसके अंदर में से, अगर आप किसी एक कण को देखते हो, तो बेटा, जो एक कण आपको दिख रहा है, यही आपका परमाडू है, यही आपका पर्माडू है याने की एटम है तो ध्यान देंगे पर्माडू और तत्व में क्या फर्क है बेटा तो आप कहेंगे कि जब बहुत सारे पर्माडू एक साथ पाए जाते हैं शुद अवस्था में तो उसको अब तत्व बोलेंगे तो चलो यहां देंगे बेटा माल लो मैं आईरन को आउकसीजन के साथ क्रिया कराऊंगा अगर मैं आईरन को आउकसीजन के साथ रियक्शन करवाऊं तो यहां पर ऐसा कुछ आपको इस ट्रक्चर बनता हो दिखेगा अब तुम बताओ कि तुम यहाँ पर जो iron लिये हो आप इसे तत्व कहोगे या पर्माडू कहोगे जहां देंगे आप इसे इस F.E. को तत्व कहोगे या पर्माडू तो जब आप सुनिये एक reaction में किसी particle को किसी कण को देखते ही आप उसे पर्माडू भी कह सकते हैं और उसे difference एक दम clear रखना difference एक दम clear रखना कि पर्माडू किसी single किसी एक कण को कहते हैं single particle को कहते हैं और जब उसका collection उसका संगठन आपको मिले तो तत्व कहते हैं तो बेटा अब एक कोशन कई बच्चों को दिमाग में आता है कि यह जो मैंने F.E. लिखा हुआ है इसे मैं तत्व क क्यों कि बेटा एक सिंगल धान देना एक एक सिंगल एटम आपको नहीं मिलेगा अगर मैं कहूंगा अगर मैं कहूंगा चलो लोहे को oxygen के साथ क्रिया कराओ अगर मैं आपसे कहूंगा लोहे को oxygen के साथ क्रिया कराओ तो तुम क्या लोहे का एक परमाडू लाओगे क्या oxygen का यह में पार्मारु यह परते हैं यह एकमानु दिखता भी नहीं है यह परमाड़ कोあります चीज दिखाई दे तो वो तत्व की रूप में होते हैं हाला कि आप उसे परमाडू कह सकते हैं चलता है कोई दिक्कत नहीं है पर आप किलियर रखेगा हम एक परमाडू तो लानी सकते अभी क्रिया करवाने के लिए रियेक्शन करवाने के लिए अब फाइनली कहानी ये है कि जब बहुत सारे परमाडू एक साथ पाए जाए शुद्ध अवस्थानों तत्व कहलाता है और उसके अंदर के कोई एक परमाडू कहेंगे अच्छा जी ये तो हो गया परमाडू वाली बात अब अब अडू क्या होता है तो यहां देखेंगे इसको जरा गौर से देखो ये है बेटा अडू इसे देखिए ये है अडू याने की मॉलिक्यूल अब मॉलिक्यूल क्या होता है ये अडू क्या होता है जब भी कोई ऐसा सरचना आपके सामने आ जाए गौर से सुनना जब भी आपके सामने कोई ऐसी सरचना आ जाए जिसमें एक से ज़्यादा प्रकार के तत्व दिखाई दे या परमाडू दिखाई दे उसे क्या बोलेंगे आडू बोलेंगे या क्या बोलेंगे मिलके किसी संरचना को तयार करते हैं, तो बेटा फिर वो अडू या मॉलेक्यूल कहला है, जैसे कि H2O, इसमें दो तत्वे हैं, हाइट्रोजन और ऑक्सीजन, CO2, इसमें दो एलिमेट है, कार्बन और ऑक्सीजन, यहाँ देखिए, C6, H12O6, यह ग्लुकोज है, तो ग्लुकोज में तीन तरह के तत्वे हैं, तो याद रखना, जब आपके सामने कोई ऐसी चीज आ जाए, जिसमें एक ही प्रकार का कण आपको दिखाई दे, जब आपके पास कोई ऐसी चीज आज है, जिसमें एक ही प्रकार का कण दिखाई दे, तो बेटा वो एलिमेट कहलाएगा, और जब एक से ज़्यादा प्रकार के परमारू दिखे, तो उसको अप अडू या मॉलेकुल बोलेंगे, उसे अडू या मॉलेकुल बोलेंगे, चलिए, अब य जब आपके सामने FEO का एक बड़ा सा इस्ट्रक्चर आ जाए, एक बड़ा सा इस्ट्रक्चर है मेरे पास, इसके अंदर आपको FEO, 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 FEO दिखाई दे रहा है, तो जब, तो जब कोई ऐसी सनचना जिसमें बहुत सारे, बहुत सारे आडू होते हैं, इसे बोलते हैं बेटा, कमपाउंड, कमपाउंड या योगिक, क्या बोलेंगे, कमपाउंड या योगिक, फिर सी रिपिट करता हूं, जब किसी अडू का धेर सारा सेंग्रह आपको दिखाई दे, धेर सारा कलेक्शन आपको दिखाई दे, तो उसका क्या बोलेंग बेटा, कमपाउंड या योगिक कहेंगे, compound या इसे आप योगिक कहेंगे, इसे आप योगिक कहेंगे, अब देखना मैंने क्या बताया था, जब बहुत सारे परमाडू का संगठन आ जाए, तो तत्व कहते हैं, और जब बहुत सारे अणवों का संगठन आ जाए, तो उसको योगिक कहते हैं, ध् आपको दिमाग में रखके चलना पड़ेगा तो चलिए इसको एक फटाग से स्क्रीन शॉट ले लिजिए फिर मैं कहानी को आगे बढ़ाता हूं बेटा आज हमारा पहला क्लास है तो मैं कुछ बाते जो आपको बताई जाएंगी क्रिप्यक करके उसको फॉलो कीजिएगा जैसे की हर एक क्लास जो यहाँ यूटूब के थुरू लिया जा रहा है उसको आप एक फिजिकल क्लास के तरह ही ट्रीट कीजिएगा मतलब मैं चाहूंगा कि आप जो भी यहाँ पढ़ाया जाता है उसका नोट्स भी साथ में बनाते चलिए यह क्लास एक दू दिन का नहीं है बेटा पूरे साल तक यह क्लास चलेगा पूरा सिलिबस आपको कराया जाएगा तो सुभाविक सी बात है आप इतना सारा चीज याद नहीं रख पाओगे तो उसके लिए आपको हमारे साथ-साथ नोट्स भी बनाते वे चलना पड़ेगा हाला कि आपको नोट्स दिया जाएगा हमारे application के थुरू या हमारा जो telegram channel चलता है या YouTube में जो description होता है आपको नोट्स जो है वो मिल जाएगा अभी अभी हमने यह समझा अभी अभी हमने समझा कि तत्व या परमाडू या अडू या योगिक में क्या फरक होता है यह बहुत बेसिक बात थी अब चलो आगे बढ़ते हैं बैटा कहानी को आगे बढ़ते हैं आप इस चेप्टर में जो पहला topic देखने वाले हैं वो है द्रव्यमान इस चेप्टर में जो पहला topic आपके सामने आ रहा है वो है द्रव्यमान किसका द्रव्यमान परमाडू का द्रव्यमान या किसी अडू का द्रव्यमान आगे चलके तुल्यां की द्रव्यमान क्या होता है वो भी बताया जाएगा तो आज का जो class है इसमें जो topic सब Y disposal याँ यहाँ जो आपको आवरथशांडी में देखते हैं तो आवर सांडी में यहां जो तत्व है मैंने आपके सामने क्या किया है मैंने आपके सामने हाइड्रोजन से ले करके हाइड्रोजन से ले करके कैल्सियम तक के तत्व का एक कलेक्शन जो है आपके सामने रखा है मैंने बोला इस आवर सांडी में हाइड्रोजन से लेके कैल्सियम यानि परमाडू करमांक एक से लेके परमाडू करमांक 20 तक के जो तत्व हैं उनको मैंने आपके सामने डिस्प्ले किया हुआ है यह देखो यह देखो परमाडू करमांक एक से लेकर के परमाडू करमांक 20 तक के तत्व को मैंने आपके सामने रखा है अब सबको तो रखनी सकत अखिर भार किया होता है अधर बार के बारें बात करेंगे याने की यह सबसे पहला टॉपिक जो आपके सामणी आ इस टॉपिक में हम यह समझने वाले कि तत्वे का पार होता है जो धर भितर न होता है उसका क्या मतलब होता है इसके बारे में हम आज एकला से बात करेंगे तो बेटा अगर आप किसी परमाडू के द्रवेमान या भार को समझना चाहते हैं तो पहले आपको परमाडू को समझना पड़ेगा यह केमेश्ट्री का एक बहुत ही स्ट्रॉंग पार्टिकल है जो हम बात करते हैं जब किसी एटम के बारे में गरुस्री नहीं पड़ सकता अगर इसको एटम के बारे में कुछ नहीं पता तो इस चेप्टर में थोड़ा बहुत एटम के बारे में बताऊंगा और इसके बाद जो चैप्टर आएगा वो तो पूरा चैप्टर परमाडू के उपर ही है चैप्टर के नाम है परमाडविक सरचना तो इस चैप्टर में भी मैं थोड़ा सा परमाडू के बारे में बताऊंगा भई सोभाविक सी बात है अगर आप परमाडू का द्रवेमान को सम지ना चाहते हो तो पर माड़ू क्या होता है थोड़े सापको पता होना चाहिए तो पर माड़ू के बारे में और detail में इसके बाद वाले chapter में तो हम देखेंगे ही इस chapter में بھی थोड़ा सा हम समझ लेते हैं तो आखिर ये द्रवेमान आता कहा से है द्रवेमान का मतलब क्या होता है चले इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं तो बटा अगर आपके सामने एक एटम आ जाए अकसर कई लोग यह सोचते हैं कि एटम जो होता है वो बहुत कॉंपलिकेटेड होता है पर सच बताओं जैसी आप केमिश्ट्री पढ़ना चारू करेंगे एटम बहुत सरल कण है बहुत सिंपल सा कण होता है पर यह बुनियाद है यह पूरे ब्रमाण की बुनियाद है एटम जो होता है जो परमाडू होता है बेटा जो एटम होता है यह पूरे ब्रमाण का वो कण है जिसके बिना कुछ भी चीज एक्जिस्ट नहीं कर सकता तो ग कोई चीज आज तक नहीं पाई गई है जो एंटम से ना बना हो कोई भी चीज जो आपके सामने है चैये प्रत्यक्ष रूप में ध्यान देनें बैटा हर चीज एंटम से बना है यह पैंट B एमसे भी एंटम यह बोड एटम से बना है आप एटम से बने हो मैं एटम से बना हूँ तो पूरे ब्रम्हाण का हर चीज एटम से बना होता है और जब हम जब हम इस एटम के बारे में श्टडी करते हैं इस एटम के गुर्धर्म के बारे में श्टडी करते हैं इसके क्रिया शिल्ता के बारे मे केमेश्ट्री पढ़ रहे हैं तो केमेश्ट्री में जो एटम होता है यही में पार्टिकल होता है और पूरा पूरा केमेश्ट्री इस एटम पर बेज होता है तो इसी एटम को धीरे धीरे समझते समझते हम केमेश्ट्री को समझने लगते हैं तो यह जो एटम होता है बेटा आपने छोटे क्लास में, क्लास 9 में या क्लास 10 में भी एटम के बारे में थोड़ा बहुत जरूर पढ़ा होगा. तो atom जो होता है, अगर उसको मतलब simple तरीके से बनाऊं, अगर मैं एक atom को simple तरीके से बनाऊं, तो आप सबको school में ये बनवाया गया होगा, मुझे पता है, आपको school में परमाडू का सरचना जो है, वो बताया गया होगा, है ना, इसको नाभिक कहते हैं बेटा, ये जो आप द कहलाता है, और ये जो है, ये कक्ष कहलाता है, ये कक्ष कहलाता है, और कक्ष में घूमते हुए इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो एक परमाडू का द्रव्यमान क्या है, द्रव्यमान, द्रव्यमान क्या होता है, द्रव्यमान या भार, क्या होता है, तो जड़ा गौर सुने का, किसी परमाडू का जो द्रवेमान होता है जो भार होता है जो वजन होता है जानते हैं वो किसके वज़ेस होता है नाभिक के वज़ेसे किसी भी परमाडू का जो वजन होता है जो द्रवेमान होता है बेटा वो उसके नाभिक के वज़ेस होता है एक परमाडू में धेर सारे आपको इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं पर आपको पता है अगर आप इन सभी इलेक्ट्रॉनों को निकाल दोगे बेटा यह सब क्या है जर्णा मैं आपको याद दिला दूँ यह आप सबने पढ़ा होगा कि कक्ष में जो चीजें घूमती में दिखाई देरी इसे हम क्या बोलते हैं बेटा इलेक्ट्रॉन और नाभिक के अंदर दो तरह के कण पाये जाते हैं एक नाभिक के अंदर दो तरह के कण पाये जाते हैं एक होता है बेटा प्रोट्रॉन और दूसरा होता है न्यूट्रॉन तो कुल मिलाके एक परमाडू जो होता है वो तीन तरह के चीजों से मिलके बनता है इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन और नीट्रॉन जहां पर नाभिक में यानि कि सेंटर में प्रोटॉन और नीट्रॉन का कलेक्शन होता है पर अभी हम बात कर रहे हैं द्रवेमान के बारे में तो एक परमाडू का द्रवेमान किस पर निर्भर करता है एक परमाडू का जो वजन है जो भार है वो किस पे डिपेंड करता है वो डिपेंड करता है नाभीक पे और मैं आपको बता दूँ कि जो नाभीक होता है यह नाभीक बहुत भारी होता है यह जो नाभीक है यह जो नूकलियस है नूकलियस यह बहुत भारी होता है और एक एट का जो वजन होता है जो दरवेमान होता हो ना भी कही होता है इलेक्ट्राणों का इलेक्ट्राणों का भार के ऊपर कोई ज्यादा बड़ा योगदान नहीं होता एक एक अटम का जो वजन है जो भार है वह इलेक्ट्राणों पे निर्भर नहीं करता मैं आपको बताता हूं या दर्विमान नहीं बदलेगा, ये बिल्कुल वैसे ही है, ये बिल्कुल वैसे ही है, अगर मैं आपके सर में से कुछ बाल उखार दूँ, तो क्या आपका वजन कम हो जाएगा? नहीं, तो आपके बाल का जो वजन है, वो ज्यादा योगदान नहीं देता आपके वजन की उ तो कईलों क्या सोचते हैं अच्छा कार्बन तो कारबन में, कारबन में, कारबन में, कारबन में, परमाडु करमांग 6 है तो कई लोग कारबन को पहचानते हैं उसके परमाडु करमांग से कई लोग कारबन को पहचानते हैं उसके परमाडु करमांग से पर ध्यान देने बेटा, परमाडु करमांग क्या है और एक atom के पहचान को कौन तै करता है तो ज़र उस गौहर से सुनेगा एक atom की identity और उसकी पहचान नाभिक से होती है इलेक्ट्रोनों का इस atom के अस्तित पे कोई बहुत बड़ा योगदान नहीं होता बस बेटा, यह electron जो होते है न, वो इस atom को उधासिन बनाके रखने का काम करते हैं, इस stable बनाके रखने का काम करते हैं, बाकि इस atom का जो पहचान है, जो identity है वो nucleus का है, अब nucleus के अंदर, यानि की नाभिक के अंदर दो चीज़े पाई जाती है, proton और neutron, और जानते हुँ बेटा, यह जो proton होता है और जो neutron होता है इन दोनों का जो संख्या है उसका योग भार करमांग कहलाता है यह द्रविमान करमांग कहलाता है ध्यान दीजे मैंने क्या बोला जब proton जब एक मिनट जब proton और neutron की संख्या का योग करोगे तब जाके तब जाके द्रविमान संख्या आपको मि कुछ us сказал inidency क्या होता है अगर से पूछह प्रसक्राइब की संख्या होगी जो नीट्रोन की संख्या होगी उसका योग क्या यहाँ पर अगर किसी ने पूछा कि कार्बन का दरवेमान बारा है इसका क्या मतलब है तुम कहना कार्बन के अंदर जो न्यूट्रॉन होते हैं और जो प्रोटॉन होते हैं उनकी संख्या का योग क्या है बेटा बारा कुई पुझेगा कारबन का जो आणविक भार है वो बारा है सॉरी परमारविक भार बारा इसका मतलब क्या है तुम कहना कारबन के अंदर जो न्यूट्रॉन होते हैं जो प बराबर होता है, तो चलिए, अब मैंने आपको ये तो बता दिया, कि द्रवेमान क्या होता है, लेकिन अब सबसे इंपोर्टेंट टोपी के तृप चलते हैं, आखिर एक एटम का द्रवेमान, हम कैसे कैल्कुलेट करते हैं, हम किसी परमाडू का दरवेमान कैसे calculate करते हैं ये आपको इस chapter में बहुत ध्यान से समझना होगा तो कई बच्चों को दरवेमान को लेके एक बहुत बड़ा confusion होता है कई बच्चों को दरवेमान को लेके confusion होता है ज़र ध्यान समझेंगे चलिए तो अब मैं आपके सामने बताने जा रहा हूँ इस chapter का पहला topic atomic weight याने की परमाडू भार क्या होता है तो मैं एक तो आपको बताई चुका हूँ कि neutron और जो proton होते हैं उनकी संख्या का योग ही परमाडू भार कहलाता है ध्यान देना neutron और proton कहा होते हैं बेटा ना भी के अंदर और ना भी के अंदर जो neutron होंगे और जो proton होंगे उनकी जो संख्या होगी उसका योग परमाडू भार कहलाएगा लेकिन अब मैं ये जानना चाहता हूँ कि एक परमाडू का भार कितना होता है? एक परमाडू का भार कितना होता है? ये बहुत important question है. एक परमाडू का भार कितना होता है? तो कई बच्चे, अभी तो आप क्लास 11 में है ना, मैं जब क्लास 12 के बच्चे को पढ़ाता हूँ, तो वो भी परमाडू भार को एक दम क्लियर नहीं समझ पाते. वो परमाडू भार को जब समझने कोशिस करते हैं, थोड़ा से कंफ्यू जब कोई बच्चा यह याद कर लेता है, कि कार्बन का दरविमान 12 होता है, सोडियम का परमाडू भार 23 होता है, एलमुनियम का परमाडू भार 27 होता है, या केलसियम का परमाडू भार 40 होता है, तो जब कोई बच्चा यह टेबल याद कर लेता है, याद रखना, आपको भ याद करना है बेटा आपको भी टेबल याद करना है ग्यारवी में कम से कम आपको परमाणुक्रमांग एक से ले करके परमाणुक्रमांग 30 तक के तत्वों का परमाणुक्रमांग भी याद होना चाहिए और उसका द्रवेमान भी आपको याद होना चाहिए फिर इपिट करता हूं कच्छा ग्यारवी में कम से कम एटामिक नंबर वन से लेके एटामिक नंबर थर्टी तीस तक जिंक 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 तक आपको परमाडुक्रमांक और परमाडुक्भार याद करना पड़ेगा वो जरूरी है क्योंकि इस चेप्टर में बहुत सारे हमको निमेरिकल भी बनान है तेईस तो उस बच्चे को एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन दिमाग में बैड़ जाता है क्या तुमने भले यह कह दिया कि सोडियाम का परमाडु भार तेईस है सोडियाम का परमाडु भार तेईस ग्राम है पर जब कोशन में यह पूछते हैं कि सोडियाम के एक परमाड कारबन के एक परमाडू का भार कितना होगा ते लुट यह बहुत बड़ी गल्ती है कारबन के कार्बन के एक परमाडू का भार 12 नहीं होता तो फिर परमाडू भार होता क्या चीज है अरे भई मैंने बोला कि कार्बन का परमाडू भार 12 है पर मैं कह रहाँ कि कार्बन के एक परमाडू का भार भार नहीं होता तो फिर आखिर में परमाडू भार होता क्या चीज है तो अब इसी को ध्यास समझना है बेटा तो एकदम गौर से सुने जो बताने जा रहा हूँ मैं ये बताओ मैंने बोला कारबन मैंने बोला कारबन का एटॉमिक मास होता है 12 ग्राम मैंने यहाँ पर ये बोला कि कारबन का जो परमाडू भार होता है जो परमाडू भार होता है वो होता है 12 ग्राम तो भले ही आख को ये तो याद है कि कारबन का परमाडू भार 12 ग्राम होता है पर बेटा वो एक कारबन का भार नहीं होता थोड़ा सोचो जब मैं कोशन में पूछता हूँ एक कार्बन के परमाडू का वजन कितना होगा तो कई बच्चे बोलते हैं 12 घ्राम जब मैं पूछता हूँ कि एक कार्बन के परमाडू का भार कितना होगा करे लिए बोलते हैं 12 घ्राम क्योंकि वो तो याद कर लिए है वो तो याद कर लिए कि कार्बन का पर्माडू भरबारा है पर तुम खुछ सोचो एक कार्बन का पर्माडू जा सुनेंगे एक कार्बन का पर्माडू एक कार्बन का एटम का वजन 12 गराम होगा मैंने का एक कारबन का परमाडू एक परमाडू एक छोटा सा परमाडू जो दिखता भी नहीं है यह बताओ परमाडू देखे हो कभी एटम देखे हो कभी वो दिखता नहीं वो बहुत छोटा होता है तो सोचो एक कार्बन का परमाडू जो दिखता भी नहीं है वो बहुत छोटा होता है उसका वजन बारा गराम होगा नहीं उसका वजन 12 ग्राम नहीं हो सकता तो अब तुमको क्या करना पड़ेगा तुमको ना बहुत सारा कार्बन लाना पड़ेगा तुमको बहुत सारा कार्बन जमा करना पड़ेगा धेर सारा कार्बन जमा करना पड़ेगा तो प्रश्ण है कितने सारे कार्बन को जमा करूँगा तो 12 ग्राम होगा तो अब ध्यास सुनना बेटा होता क्या है जब भी आप 6.022 into 10 to the power 23 कार्बन के जो एटम होते हैं इतना सारा कार्बन जमा करोगे तब जाके होगा 12 ग्राम और बेटा इस संख्या को हम मोल भी कहते हैं इस संख्या को हम मोल भी कहते हैं तो ध्यान देना इस संख्या को एक मोल भी कहते हैं तो अब बताओ कोई तुम से पूछेगा कि 12 ग्राम क्या है ध्यास सुनना कोई पूछेगा 12 ग्राम क्या है तो तुम कहना ये कार्बन का परबाणु भार है तुम कहना इतने सारे कार्ब कार्बन का जो भार होता है उसको वोते हैं 12 और बेटा इस संख्या को मोल भी कहते हैं इस संख्या को मोल भी कहते हैं तुम चाहो तो यह भी कह सकते हो कि एक मोल, एक मोल कार्बन के जो एटम होते हैं, उनका वजन होता है 12 ग्राम, तो याद रखना कभी भी एक कार्बन का वजन 12 ग्राम नहीं होता, इतने सारे कार्बन को जमा करोगे और उसका वेट ही निकालोगे तब जाके 12 ग्राम आएगा, या फिर आप इस संख्या को, इस सं यह जो संख्या है ध्यान देंगे 6.022 into 10 to the power quantity बड़े इस संख्या को इस संख्या को एवोगेड्रो नंबर कहते हैं इस संख्या को मैंने कहा इस संख्या को एवोगेड्रो एवोगेड्रो संख्या कहते हैं और इस चेप्टर में इस संख्या का बहुत important role है इस पूरे चेप्टर में ये जो मैंने लिखा है न 6.022 10 के घात में 23 लिखा है ये इस चेप्टर का सबसे महत्मपूर संख्या है और इस पूरे चेप्टर में अब आप इस संख्या के उपयोग करने वाले हैं तो चलिए एक पर शोट में फिर से आपको याद दिला दूँ द्रवेमान क्या होता है प्रोटोन और न्यूट्रोन का योग द्रवेमान कहलाता है पर किसी परमाडू का जो द्रवेमान होता है उसका वास्तरिक मतलब क्या होता है तो तुम कहना कि जब हम इतने सारे परमाडू का वजन न निकालते हैं तब जाके उसका क्या परमाडू भार समझ सकते हैं इस को आप इस तरह से भी समझ सकते हैं एक मिनट हां यह देखो अगर मैं कहूँगा कि मेरे मेरे पास एक अगर मैं कहूंगा मेरे पास एक मोल गौर सुनेंगे मेरे पास एक मोल कारबन है तो उसके मतब कितना कारबन हुआ है बैटा 6.022 into 10 के पावर में 23 कारबन के परमाडू होंगे और जब आप इतने सारे कारबन के परमाडू का भार निकालोगे तब जाके 12 ग्राम आएगा ठीक उसी परकार अगर आप कहोगे कि मेरे पास एक मोल सोडियम है तो एक मोल सोडियम का मतलब भी वही होता है 6.022 into 10 पावर 23 पास एक मेरे पास एक मोल कैल्सियम है तो एक मोल कैल्सियम के अंदर भी 6.022 into 10 पावर 23 कैल्सियम के परमाडू होंगे जिसका धरविमान होता है बेटा 40 ग्राम तो कुल मिला के कहानी यह है कि 6.022 into 10 के पावर में 23 परमाडू के भार को ही परमाडू भार कहते हैं ध्यान देना मैंने क्या बोला बेटा मैंने बोला इतने सारे परमाडू के भार को ही परमाडू भार कहते हैं या या क्या बोलेगे बेटा atomic weight फिर सिर्पीट करता हूँ, इतने सारे atom के weight को हम क्या बोलेंगे atomic weight बोलेंगे अब आप इस बात को दिमागी में छाप लो कि परमाडू भार कितने सारे परमाडू के भार को कहते हैं परमाडू भार या परमाडू इक दरव्यमान कितने सारे परमाडू के भार को कहते हैं तो यह संख्या आपको दिमागी तौर पर दम बिठा करके रखना है इसे आप नोट कीजिए फिर मैं आगे बढ़ता हूं बेटा नोट करेंगे इसे हो ठीक है ठीक है तो आप परमाडू भार मतलब परमाडू के जो आप भार पढ़ रहे हैं इसमें आपने देखा इतने सारे परमाडू के भार को परमाडू भार बोलते हैं अब बात करते हैं कि आणविक भार क्या होता है अब बात करते हैं आणविक भार क्या होता है तो बेटा सुफ़ा एकसी बात है अडू के भार को आणविक भार कहेंगे अडू के भार को आणविक भार बोलेंगे तो बेटा अगर आपके पास कोई अडू आ जाए तो अडू के भार को आणविक भार कहेंगे आणविक भार कहेंगे एक बाद फिर से repeat करता हूँ मैंने क्या बोला मैंने बोला कि molecular weight किसे कहते हैं weight of molecule पर अब फिर वही प्रस्ण है कि कितने सारे कितने सारे परमाडू के भार को आप परमाडविक भार कहेंगे तो फिर यहाँ पर सेम calculation आएगे बैटा याद रखना याद रखना कि आप जब 6.022 इंटू 10 पौर 23 अडू लेंगे तो बैटा यही कहला आएगा आडविक भार बार तो अच्छा एक्जामपल के तौर पर अगर आपके पास 6.022 के घाक में 23 एच्टू ओ आ जाएं तो बैटा इतने सारे एच्टू ओ का जब तुम भार निकालोगे ना तब जाके आएगा 18 ग्राम और यह जो 18 ग्राम है इसी को आप बोलेंगे बड़ा अडू भार इसी को आप बोलेंगे अडू भार तो अब बताओ यह 18 कैसे आया समझ गया ने बेटा अठारा कैसे आया हाइड्रोजन का भार कितना होता है हाइड्रोजन का भार वन याधना आपको है जी यह देखो हाइड्रोजन का भार एक और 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 ऑक्सीजन का भार सोला तो उस हिसाप से अगर देखा जाए उस हिसाप से अगर देखा जाए तो फिर हाइड्रोजन का भार एक होता है और दो हाइड्रोजन है तो दो हो गया बेटा ऑक्सीजन सोला तो किता हो गया यह अठारा ग्राम तो ध्यान देंगे जब आपके सामने कोई अडू आ जाए तो उस अडू के इस संख्या के भार को हम क्या बोलते हैं बेटा आड़ भार कहते हैं तो एक और मैं आपको लेन के पाउर 23 चलो बता जानते हैं कौन सा अडू है यह ग्लुकोज है यह ग्लुकोज का फॉर्मूला है अब आपको बताना है ग्लुकोज के इतने सारे अडू का भार कित्ता होगा याने कि ग्लुकोज का अडू भार कित्ता होगा आपको बताना है अडु भार, मतलब इतने सारे अडवों का भार, तो आपको बताना है इतने सारे ग्लुकोस के अडवों का भार कित्ता होगा, बताइए, 180 ग्राम, 180 ग्राम, 180 ग्राम, अच्छा, एक और सूत्र दूं, एक और सूत्र दूं, यह देखो, यह है बटा, शक्कर का सूत्र, यह दे च्रोगर चलो इसको अड़ूवार बताओ जर्यक्ता होगा है न शक्कर का अड़ूवार बताई ए मसो ह्कर का अड़ूबार बताईए कारबन कहोता है रीक 是 mirror प्लस हाईड्रोजन कहोटा है एक और मैस हाईड्रोजन हे हो जाओ आस अumuz इस आपके बाटान सौला और फ्ह museum 42 ग्राम तो चलिए अब हम ये तो समझ गए ये तो समझ गए कि इतने सारे परमाडू के या अणू के भार को परमाडविक भार या अणू के भार बोलते हैं इतने सारे कार्बन के भार को आपने 12 ग्राम लिखा तो बेटा एक कार्बन का भार कितना होगा 12 upon 6.022 10 के पावर में 23 है ना एक बाद फिर से रिपीट करता हूँ अगर मैं कहता हूँ कि 6.022 10 के पावर 23 ग्लुकोज का भार होता है 180 ग्राम तो बेटा एक ग्लुकोज के अडू का एक ग्लुकोज के अडू का भार कितना होगा 180 बटे 6.022 10 के पावर 23 ग्राम तो क्या आप समझ रहे हो क्या आप ये समझ रहे हो कि बेटा जब एक अडू का भार निकालने बोला जाए तो आप क्या लेंगे उसका क्या लेंगे आप उस अगर आपको एक परमाडू का भार निकालने बोले तब क्या रहेंगे पहले परमाडू भार बटे आवो गेड्रो संख्या आवो गेड्रो नंबर और को आपको बोलेगा कि एक अडू का भार निकालो तो कर्माडु बार अपॉन अश्ट मिला के अब मैं आध्र किसी एक परम्डु का या किसी एक अडु का कैसे निकानों मेरे सामने आ गया तो अब इस आधार पर मैं ऐसा कह सकता हूँ इस अधार पर ऐसा कह सकता हूँ कि एक कंड एक कंड मतलब कर मतलब हम च्छी कर उलमत तो धेक कन का यहां पर मतलब है अ कि यहां पर कर का मतलब है कि वह और पर हो सकता है और molecule भी हो सकता है तो एक कड़का अगर भार निकालने बोला जाये तो आप क्या से निकालेंगे कैसे निकालेंगे तो आप लिखेंगे बेटा आप लिखेंगे पर माडू भार या अडू भार बटे आवो गैड्रो संख्या अगर है आट बार मैं आपको एक प्रश्ण देता हूँ मैं आपको एक प्रश्ण देता हूँ कि आपको एक, ज्या सुना बेटा, आपको एक CO2 के अडू का भार कितना होगा आपको बताना है? क्या होगा? क्या होगा? CO2 का प्रमाडू भार कितना होता है? और अडू भार कितना होता है? 44, और डिवाड़ेड बाई 6.022, 10 के पावर में 23, यह होगा इसका अंसर, अच्छा बोरा सर इसको निकाल के बता ही, कैसे निकालोगे? तो इसको एक काम करो बेटा, जब आप इसका calculation करोगे जब आप इसका गड़ना करोगे तो मैं आपको ना थोड़ा सरल तरीका बतायता हूँ चामालीज बेटा 6.022 को आप 6 लेके हल करोगे तब भी आपका उत्तर आ जाएगा 6.022 को आप सिर्फ 6 लेके हल करोगे ना तब भी आपका उत्तर आ जाएगा पर परिक्षा में अपने पन्ने में 6.022 ही लिखना पर जब हल करने का समय होगा तो रफ में रफ में इसको 6 लेके ही हल करना बस आपको क्या करना है बेटा 44 भागित 6 कर देना और ये 10 के पावर 23 उपर जाएगा तो 10 के पावर में 23 हो जाएगा ये देखो बस आपको इसको भागित देना है उसके बाद ये 10 के पावर में 23 ग्राम इतना ग्राम होगा एक सीओ दू का भार ये सीओ दू का भार कित्ता होगा 44 डिवाड़ भार शिक्स इंटू 10 की पार में मैनास 23 तो इस प्रकार से आप किसी भी एक परमाडू या अडू का भार निकाल सकते हैं तो चलिए अब मैंने आप लोगों को परमाडू भार या अडू भार क्या होता ही ये बता दिया पर अभी भी एक बचा हुआ है आपको याद होगा आपको बचा होगा ध्यान में होगा एक बचा हुआ है क्या क्या तुलियांकी भार यहाँ पर हमने तुलियांकी भार जो है वो बचाया हुआ है तो आज के क्लास में हमने सिर्फ ये सीखा कि परमाडु भार और आणविक भार क्या होता है उसी गढ़ना कैसे की जाती है अगले क्लास में अगले क्लास में हम तुलियांकी भार की बारें पढ़ेंगे और अगला जो क्लास रहेगा प्लीज निवेधन करता हूं अगला क्लास कोई मिस मत करना क्योंकि इस चेप्टर का सबसे important topic आपके सामने आने वाला है और बेटा वो topic है ये मोल परिकलपना ये इस चेप्टर का सबसे important topic है जो बच्चे इस chapter को नहीं समझ पाते जो बच्चे इस chapter को कठिन समझते हैं या उनको numerical नी बनता तो बेटा इसी topic के कारण अगर आपने ये वाला class miss कर दिया तो इस chapter में फिर आगे आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा तो request करूंगा अगला class जो रहेगा उसमें हम मोल परिकलपना पढ़ेंगे और यही इस chapter का सबसे important topic है और ये एक ऐसा topic है जो 11 के 11 के आगे कई chapter में उपियोग होगा और 12 के भी कई chapter में इसका उपियोग होता है तो please इस topic को miss ना करें तो चले फिर आज class में इत्ता ही करते हैं बैटा अगले class में हम आएंगे मोल परिकलपना के साथ तो जब भी मैं class चालू करूंगा तो class चालू करने के बाद बस एक minute के लिए मैं आपको ये बता दिया करूंगा कि हम chapter में कौन कौन सा topic पढ़ेंगे और कौन कौन सा topic हो चुका है और कौन कौन सा topic हमको करना बाकी है होता यह है कि chapter में बहुत सारे चीज़े होती है और अगर आप book उठाके देखेंगे तो बटा अलग अलग book में जो topic होते हैं वो थोड़ा सा आगे पीछे रहता है तो आप मेर चान नहीं होंगे अगर कोई topic ऊपर नीचे होता है मतलब मेरे कहने के मतलब है अगर मैं पहले इसको पढ़ाऊंगा फिर इसको पढ़ाऊंगा हो सकता किसी book में पहले यह दिया हो उसकी बाद यह दिया हो तो उसे कोई फरक नहीं पढ़ता आपको मैं जो sequence दे रहा हूं चाहिए और बाद में क्या पढ़ना चाहिए यह बहुत ज्यादा important होता है तो हर topic दूसरे topic से related होता है उसके हिसाब से मैंने sequence बनाया है तो याद रखेगा आपके syllabus का कोई भी topic छूटेगा नहीं बस हो सकता है कि आप अपने book के साथ तूलना करोगे आप अलग-अलग state से ह अलग-अलग राज यह से हो तो बिटा बुक जो होते हैं उनमें थोड़े बहुत topic जो है वह उपर नीचे हो जाते हैं तो हम लोग पिछले class में जब हम इन topics को देख रहे थे आगे चलके यह सारे topic बताये जाएंगे और आगे भी कुछ छोटी मोटे चीजे रहेंगी तो प कुछ चीजे थी जो हम पिछले class में discuss कर रहे थे हमने पिछले class में सीखा था कि आखिर किसी भी परमाडू का द्रवेमान क्या होता है और मैंने आपको बताया था कि इन परमाडू का जो द्रवेमान है वो आपको याद करना पड़ेगा कम से कम परमाडू करमांक 20 तक आपक को ने परमाडविक द्रवेमान और आणविक द्रवेमान देख लिया है आज के class में तुल्यांकी द्रवेमान क्या होता उसके बारे में बात करेंगे तो बेटा यह तो तुल्यांकी द्रवेमान होता है यह अलग-अलग पदार्थों का अलग-अलग तरीके से इसको calculate करते ह फिर इबिट करता हूं बेटा, तुल्यांग की द्रवेमान जो होता है, वो अलग-अलग पदार्थों के लिए अलग-अलग तरीकों से उसकी गर्णा की जाती है, अगर आप किसी धातु का तुल्यांग की द्रवेमान निकालेंगे, तो उसका तरीका अलग होगा, किसी अमलक कर देखको यह बताओं कि पुल्यांकी द्रवयमान कि अगर मैं तुल्यांकी द्रवयमान मर्डखरोक्षा किसी किसी धातू का किसी मैटल का तुल्यांकी द्रवेमान निकालने का तरीका होता है उसका परमाडू भार बटे उसका सेउजक्ता सेउजक्ता परमाडू भार यानिक होता है वीटशन सेउजक्ता वेलंसी तो चलिए समस्ते हैं आखिर किसी धातू का किसी मैटल का तुल्यांकी भार कैसे निकाला जाता है किसी धातू का तुल्यांग की भार जो है वो किस तरीके से निकाला जाता है चले उसके बारे बात करते हैं तो उदाहरण के लिए चलिए मेरे से किसी ने पूछ दिया कि चलो सोडियम का सोडियम का तुल्यां की भार निकालो तो आज आप कैसे निकालेंगे नशीं? अगर आप सोडियम का सोडियम का तुल्यां की भार निकालना चाहते तो मैंने क्या लिखाया वहाँ पर? उसका Atomic Weight यानि कि परमाणू भार Atomic Weight और Divided by Valency तो अब तो मुझे ये बताओ, sodium का परमाडू भार कितना था बैटा, तो sodium का परमाडू भार होता है 23, और sodium का valency, यानि की सहुझकता कितना होता है, एक, अब जरा मुझे आप ये बताओ, कि क्या आप लोगों ने छोटे classes में पढ़ा है, valency के बारे में, या सहुझकता के बा मैं हमेशा से कहता हूँ, कि मैं सभी बच्चों को साथ लेके चल रहा हूँ, तो थोड़ा सहयोग करेंगे, मेरे दुआरा बताए गए, कोई भी topic अगर आपको पहले से पता हो, तो थोड़ा सा cooperate करेंगे, बेटा मैं सारे बच्चों को साथ लेके चल रहा हूँ, और ये ले किसी भी धातु का तो भी धातु आपने छोटे क्लास में पढ़ा होगा GGI धातु होते हैं वोस्यज़क्ता कहलाईका समझाता कैसे जैसे कि आवर्त सार्णी में आवर्त सार्णी में ये जो पहले समु के तत्व होते हैं ये जो पहले समु के तत्व होते हैं इन सब का सयोजकता होता है एक जो दूसरे समु के तत्व होते हैं इनका सयोजकता होता है दो ये जो तेरवे समु के तत्व होते हैं इनका सयोज समझता होता है तीन तो आगे भी वैसे बढ़ते जाएगा और यह जो डी ब्लॉक तत्व होते हैं यह अभी आपको नहीं पढ़ना है यह हम आगे धिर धिर चीजों को आगे बढ़ाएंगे तो अभी इस चैप्टर में इस चैप्टर में अगर आप पुछेंगे कि वैलेंसी क होता है तो वैलेंसी के तौर पर आपको पहला समूं दूसरा समूं और त्टेरवThe Sa illegally Ti थो होते हैं इन सबका सेष्यक्ता होता है एक इसका मतब यह लोग एक इलेक्ट्रोन दान करने के लिए जाने जाते हैं यह जो दूसरे समू के तत्व होते हैं यह दो इलेक्ट्रोन दान करने के लिए जाने जाते हैं और जो तेरवे समू के तत्व होते हैं वो तीन इलेक्ट्रोन दान करने के लिए जाने जाते हैं तो उस आधार पर अगर हम बात करें. तो बेटा, sodium एक electron करता है. sodium एक electron करता है. तो इसका जो सही होज़कता होगा न, वो होगा plus one, याने की one. ठीक उसी प्रकार. अगर आप magnesium का तुल्यांकी भार निकालना चाहते हैं, तो बैटा मेगनीसियम का ये दूसरे संभू का तत्व है तो ये हमेशाथ दो इलेक्ट्रोन दान करेगा और क्योंकि ये दो इलेक्ट्रोन दान करेगा तो इसके उपर 2 प्लस चार्ज आ जाएगा तो उस आधार पर अगर किसी ने बोला कि चलो मेगनीसियम का तुल्यांकी भ ठीक उसी प्रकार अगर किसी ने बोल दिया कि भई ऐलमुनियम का तुल्यांकी भार कितना होगा तो बैटा ऐलमुनियम जो है वो तेरेवे समुका है ये तीन इलेक्ट्रोन दान कर निकले जाना जाता है मतब इसका जो सहुझता है वो होगा तीन तो उस आधार पर अगर हम एलमुनियम का तुल्यांकी भार निकालें तो ये कितना होगा बैटा इसका परमाडु भार होता है 27 और इसका वेलेंसी कितना है थ्री इसका वेलेंसी कितना है थ्री तो इस परकार से आप किसी भी धातु का तुल्यांकी भार निकाल सकते हैं तो याद रखेगा तुल्यां तुल्यांकी भार निकाल के बताऊंगा प्लीज कॉपी करेंगे हो चले आगे बढ़ते हैं यह सब काप स्क्रीन शॉट ले लिया करेंगे बेटा क्या है अगर आप कॉपी करने बैठेंगे तो समय यादा लग जाएगा तो आप स्क्रीन शॉट ले लिजेगा अभी समझते ज चलके आप वीडियो को दुबारा देख भी सकते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं अब हम तुल्यांकी भार निकालेंगे किसी अमलका किसी अमलका याने की एसिड का तो बैटा किसी एसिड का किसी एसिड का तुल्यांकी भार निकालने का तरीका होता है किसी एसिड का तुल्य बटे हम उसका लिखेंगे बेटा है एच प्लस आयन दान करने की संख्या है एच प्लस दान करने की संख्या है प्लस कितना एच प्लस वो दान करेगा वो हम नीचे मिलेंगे तो ज़रो गौर से सुनेगा यह जो अडू भार लिखा हूँ ने बेटा अडू भार और एच प्लस दान करने के संख्या को हम बेसिसीटी भी कहते हैं इसको बेसिसीटी भी कहा जाता है चलिए मैं आपको समझाता हूँ मेरे बोलने का क्या मतलब है अगर किसी ने बोला कि चलिए हC-L का तुलियांकी भार निकालो तो पिटा हC-L का अडू भार कितना होगा है ह का होता है वन C-L का होता है 35.5 तो यह हो गया 36.5 अब यह बताओ जब यह H-C-L तूटता है आपको यह आपनी यह बच्पन में पढ़ा होगा लोवर कास पढ़ा होगा कि जब H-C-L तूटता है तो दो हिस्सों में बढ़ जाता है H+, और C-L- तो बेटा H-C-L ने कितना H निकाला एक तो H-C-L का परमाडू भार बटे एक इसका तूलियांकी भार होगा यह उसका तूलियांकी भार होगा लेकिन यही पर लेकिन यही पर अगर तूम H2SO4 का तूलियांकी भार निकालोगे तो बेटा H2SO4 का परमाडू भार होता है 98 यह निकालने आता है पिछले क्लास से बता यह अब H2SO4 जो होता है H2SO4 कैसे तूडता है बेटा जब H2SO4 तूडता है न हो तो वह दो Atlas बनाता है और एक SO4 तू मैनस बनाता है जब H2SO4 तूडता है न तो 2 H निकालता है और talked like SO4 तो तूम बताओ किसी निकालता है यहाद रखेंगे किसी अमलका याने कि किसी acid का अगर आपको तुल्यांकी भार निकालना है तो आप उपर क्या लेंगे उसका अडू भार लेंगे और नीचे क्या लेंगे बैटा कि नीचे लेंगे उसका basicity, basicity का मतलब होता है वो कितना H प्लस आयन डान करेगा इसके बाद, ठीक इसके बाद एक और example है, माल लिजी किसी ने बोला कि phosphoric acid याने कि H3PO4 phosphoric acid का तुल्यांकी भार निकालो तो बैटा, इसका आप मुझे निकाल के बताईए, मैं थोड़ा मदद कर देता हूँ, कि ये जो H3PO4 होता है ना, जब ये तूटता है, तो ये 3 H प्लस आयन निकालता है और एक phosphate आयन निकालता है, तो यहाँ पर यहाँ पर S3PO4 ने 3 H प्लस आयन निकाला, तो चलिए फिर S3PO4 का मुझे तुल्यांकी भार निकाल करके बताईए, तो ठीक इसी प्रकार अभी आपने अम लगा अभी आपने अम लगा तुल्यांकी भार निकाला, अब देखते हैं बेटा किसी चार का तुल्यांकी भार कैसे निकालेंगे, तो अगर आप अब ध्यान सुनेंगे, अगर आप अब निकालना चाहते हैं, अब आप पानी में घोलने पर H प्लस आयन निकालता है और बेस वो होता है जो पानी में जाते ही OH माइनस आयन निकालता है इतना तो आपको पता ही होगा तो बेटा अगर आप छार का तूलियां की भार निकालते हैं तो इसको इसको निकालने के तरीका होता है फिर से वही लिखूंगा में अडू भार और नीचे लेंगे ओएच मैनस आयन निकालने की संख्या जहां पर इसको ऐसे भी लिखते हैं बेटा ओएच मैनस आयन निकालने की संख्या को अब यहाँ पर चलिए किसी चार का तुल्यांकी भार निकालते हैं ओके तो एक्जामपल के तौर पर देखते हैं चलिए किसी ने बोल दिया कि चलो एणे ओएच का तुल्यांकी भार निकालो तो बेटा एणे वेच का अडू भार कितना होता है छालिस गर्म और एने ओएच जब तूटेगा एने ओएच जब तूटेगा तो कितना ओएच निकालोंगा एक तो बेटा एने वेच का तुल्यांकी भार आप इस परकार से निकालेंगे जबकि वही पर अगर आपको किसी ने बोल दिया कि कैलसियम हाइड्रोकसाइड का तुल्यां की भार निकालो तो इसका जो भी अडु भार होगा बटे किता लेंगे तो कैलसियम हाइड्रोकसाइड दो ओवेच से निकालता है तो इसका divided by क्या हो जाएगा ठीक उसी प्रकार ठीक उसी प्रकार अगर कोई बोलेगा aluminium hydroxide का कितना होगा तुलियांकी भार तो इसमें भी same करेंगे बेटा क्या करेंगे इसमें भी आपको उसका पहले क्या लेना है उसका अडू भार लेना है बटे तो aluminium hydroxide तीन OH निकालता है तो यह हो जाएगा बटे तीन तो इस प्रकार से आप किसी भी छार का तुलियांकी भार निकाल सकते हैं प्लिस कोबी करेंगे इसको आप जो कुछ पूछ रहे हैं आपके मन में जो भी doubt है सब आपको इस चेप्टर में धीरे धीरे बताया जाएगा हम वहां तक पहुची जाएंगे ठीक है हाँ जी तो आगे बढ़ते हैं बेटा तो अभी अभी आपने अम लगा तुलियांकी भार निकाला फिर छार का निकाला चलिए अब लवन का निकालते हैं किसी सॉल्ट का निकालते हैं किसी सॉल्ट का कैसे निकाला जाएगा तुलियांकी भार तो बेटा अगर आप किसी लवन का या किसी सॉल्ट का तुलियांकी भार निकालना चाहते हैं तो इसको निकालने का तरीका होता है अड़ु भार फिर से अड़ु भार और इसमें होगा बेटा इसमें होगा धातू का धातू की सयोजक्ता सयोजक्ता याने की फिर से लिखूंगा मैं अ हम ऑलिक्यूलर वेट बटे कि वेलेंसी ओफ मैटल धातू का धातू की वेलेंसी कैसे करेंगे इसको जैसी इग्जामपल के तोर पर किसी ने बोल दिया चलो भई एनेश यल का तुल यांकी भार निकालो तो आप कैसे करोगे एनेश यल का परमाडू भार कितना होता है सोरी इसका अडू भार कितना होता है यह होता है बेटा 58.5 और NACL में धातु कौन है sodium और sodium की से हो जगता कितनी होती है 1 तो यह क्या हो जाएगा divided by 1 क्या हो जाएगा यह दिवाड़ भाई 1 ठीक उसी प्रकार अगर किसी ने बोल दिया कि calcium sulphate का तुल्यांकी भार कितना होगा तो बेटा calcium sulphate का जो भी अडू भार होगा बटे आप क्या लेंगे तो बेटा यहाँ पर calcium यहाँ पर धातु है और calcium दूसरे समू का तातु है तो इसका से हो जाएगा प्लस टू यह हो जाएगा डिवाड़ भाई प्लस टू तो इस प्रकार से आप किसी भी salt का salt का क्या निकाल सकते हैं बटा तुल्यांकी भार तो प्लीज कोभी करेंगे इसको भी यह screenshot ले लिजे तो अलग अलग पदार्थों का तुल्यांकी भार अलग अलग तरीकों से नि परपन नहीं बताऊंगा आप निकाल लिए और बस उसको हल कीजी अंसर आपके सामने होगा तो चलिए अब हम लोगों ने यह जान लिया कि परमाड़विक दरवेमान क्या होता है और अभी-अभी हमने सीखा बटा कि तुल्यांकी दरवेमान क्या होता है लेकिन यह सब तो बहुत बेसिक चीजे हैं इस चेप्टर का जो में टॉपिक है अब हो आपके सामने आने वाला है और इस टॉपिक को बस आपको ध्यां समझना है इस टॉपिक में अगर आप गड़बड कर गए इस टॉपिक में अगर चुक गए तो बहुत दिक्कत जाएगा बेटा ये कोई ऑभी बच्चा जब ये कहता है कि मेरे को यह फ़स्ट चफ्टर नहीं बनता तो समझाना उस बच्चे ने इस टॉपिक में गड़बडी की है तो जो भी बच्चा ये टॉपिक नहीं समझ पाता या इसके निमेरिकल नहीं कर पाता फिर वो इस पूरे चेप्टर में परिशानियों को फेस करता है तो बस इस टॉपिक को आप बहुत ध्यां से समझेंगे तो चलिए मोल परिकल बना क्या है असल में यह जो मोल सब्द है मोल सब्द है यह जो छोटे कड होते हैं छोटे कड जैसे की एटम या इलेक्ट्रॉन ध्यान देंगे एटम या इलेक्ट्रॉन या मॉलिक्यूल तो यह जो छोटे पार्टिकल होते हैं उनका एक कालपनिक संख्या आपके सामने रखता है जारा ध्यां सूनेंगे मैं क्या बोल जब भी आप दर्जन सब्ले सुनते हो तो आप बोलते हैं 12 जब ही मैं कहूंगा मैं एक दर्जन पैन तो बोलेंके 12 आप 122 कोई पहनम है कि जो भी चीज है वो 100 है ठीक उसी प्रकार जब भी आप जब भी आप मोल सब्द सुनेंगे जब भी आप मोल सब्द सुनेंगे समझ जाना मैं जिस चीज के बारें बात कर रहा हूं उसकी संख्या होगी 6.022 into 10 to the power 23 तो आप इसको दिमाग में चाप लो कि किसी भी चीज का अ लागू होता है एपलाई होता है जैसे कि इलेक्ट्रॉन एटम मॉलेक्यूल वगएरा वगएरा तो चलिए फिर अब हम इस मोल के परिकलपना को आगे बढ़ाते हैं अगर किसी ने कह दिया कि मेरे पास एक अगर किसी ने बोल दिया कि मेरे पास एक एक मॉल कार्बन है तो इसका मतल समझ जाना बेटा मेरे पास कितने कारबन है 6.022 इंट to 10 to 23 कारबन के परमाडू होगे ने कारबन के एटम होंगे कार्बन की एटम होंगे और आपको पिछले क्लास में आपको पिछले क्लास में मैं बता चुका हूँ कि इतने सारे कार्बन के वेट को हम कितना लिखते हैं बारा गराम आपको याद है ना पिछले क्लास में आपको सिखाया गया है कि जब हम इतने सारे पर्माडूओं को जमा करते हैं तब जाके उसका पर्माडू भार बनता है जब हम इतने सारे पर्माडूओं को जमा करते हैं तो पर्माडू भार बनता है तो मेरे कहने का ये मतलब है कि एक मोल का मतलब होता है बेटा 6.022 into 10 power 23 परमाडू यानिकी atom या फिर अणू यानिकी molecule और जब इतने सारे परमाडू या अणू आपस में मिलते हैं तो बनाते हैं वहाँ पर परमाडू भार परमाडू भार या फिर अणू भार या फिर अणू भार तो ध्यान देंगे बेटा ध्यान देंगे जब भी मैं आपके सामने इस संख्या में जब भी मैं आपके सामने इस संख्या में किसी भी परमाडू को लूँगा तो इतने सारे परमाडू भार को हम परमाडू भार बोलते हैं ठीक उसी परकार अगर मैं आपको ये कहता हूँ कि मेरे पास एक मोल sodium है तो क्या समझे आप मेरे पास कितने sodium होंगे बैटा 6.022 10 के घात में 23 sodium के परमाडू होंगे यानि कि atom होंगे और इतने सारे sodium के परमाडू को जमा करोगे और उसका द्रवेमान निकालोगे तो वो आएगे 23 ग्राम ठीक उसी प्रकार अगर मैं कहता हूँ कि मेरे पास एक मोल कारबन डियोकसाइड है तो एक मोल कारबन डियोकसाइड के अंदर भी 6.022 10 के घात में 23 CO2 के मॉलेक्यूल होंगे यानि कि अडु होंगे और बेटा इतने सारे CO2 के अडुवों को जब आप जमा करोगे और उसको द रवेमान कैसे निकालते हैं तो CO2 एक अडु है CO2 एक जो है यह मॉलेक्यूल है तो इसलिए मैंने यहापर मॉलेक्यूल लिखा है ठीक उसी प्रकार अगर मैं आपके सामने कह दूं कि एक मोल मेरे पास मेरे पास एक मोल ह 2SO4 है तो बेटा एक मोल ह 2SO4 का मतलब भी वही होगा 6.022 10 के पावर में 23 H2SO4 के अडु यानि की मॉलेक्यूल होंगे और इतने सारे मॉलेक्यूल को जमा करोगे तब जाकि उसको दरवेमान कितना निकलेगा 98 गराम तो आप लोग एक बात अपने दीमाग में छाप लो कि जब भी मैं आप से जब भी मैं मैं आप से कहूंगा कि मेरे पास कोई चीज है और वो एक मोल है मेरे पास कोई चीज है वो एक मोल है तो अपने आप समझाना बेटा कि वो जो भी चीज है उसकी संख्या इतनी ही होगी उसकी संख्या इतनी होगी चाहे वो एटम हो चाहे मॉलेक्यूल हो चाहे इलेक्ट्रॉन हो और और इतने सारे एटम या मॉलेक्यूल के भार को ही आप परमाडू भार या अडू भार कहते हैं अब इतनी सी बात आपको याद रखनी है ये जो मैंने अभी आपको बताया है बस आपको इतनी सी बात याद रखनी है फिर इससे सम्मंधित जितने भी numerical आपके syllabus में एक एक करके हम सबको बनाना शुरू करेंगे मैं आपको numerical भी करवाऊंगा पहले काम कीजिए इसका screenshot ले लीजे बेटा इन सबसे related किस तरह का question आपको exam में फेस करना है तो अब एक एक करके मैं आपको सारे जो प्रशन है वो दिखाता हूँ पर बेटा ये जितने प्रशन आपको दिख रहे हैं मैं फिट से repeat करता हूँ मैं हर तरह के बच्चे को साथ लेके चलूँगा और ये जो numerical होते हैं इन numerical सो कैसे बनाते हैं तो numerical वाले जो question होते हैं उनको बनाने का दो तरीका होता है जो numerical होता है ना इसको बनाने का दो तरीका होता है एक logical way में मतलब आप अपने बुद्धी लगाओ आपने प्रशन पढ़ा और ये जानने की कोशिस की कि प्रशन में क्या दिया है और क्या पूछ रहा है और आपने अपने दिमाग लगाया और आपने उसको हल किया पर उसके बावजूद बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनको numerical बनाने में तकलीफ होता है उनको कोशिन को समझने में दिक्कत होता है और एक बाद कोशिन समझ में आ भी जाता है तो हल किस प्रकार से किया जाए इसमें भी दिक्कत होता है तो मैं दोनों तरह के बच्चों को साथ लेके चलूँगा पहले मैं आपको ये सिखाऊंगा कि किसी भी numerical को logically कैसे बनाते हैं कोश्चन को पढ़के हम कैसे हल करते हैं उसके बाद फिर मैं इसी कोश्चन को एक और तरीके से बताऊंगा कि अगर कोई बच्चा नहीं बना पाता numerical तो उनके लिए क्या उपा है तो चलो मैं आपको दो method बताऊंगे बटा सबसे पहले हम इस प्रश्चन को नॉर्मल तरीके से मनाते हैं इस प्रश्चन में ये पूछ रहा है बटा इस प्रश्चन में ये पूछ रहा है कि 10 ग्राम कार्बन के अंदर 10 ग्राम कार्बन के अंदर बताईए परमाडवों की संख्या कितनी होगी मतलब अगर आपके पास 10 ग्राम 10 ग्राम कार्बन आ जाए तो 10 ग्राम कार्बन के अंदर कितने सारे कारबन के परमाडू होंगे तो सबसे पहले आप एक काम करो इसको लिख लो क्या लिख लो कि अगर मेरे पास एक मोल कारबन है इसका मतलब 6.022 10 की पावर में 23 कारबन के एटम होंगे और इसका दरवेमान कीता होता है बारा ग्राम तो अब तुम मुझे ये बताओ अब तुम मुझे ये बताओ कि 12 ग्राम के अंदर 12 ग्राम के अंदर कितने परमाडू होते हैं 12 ग्राम के अंदर होते हैं 12 ग्राम के अंदर होते हैं 6.022 10 पावर 23 परमाडू अगर कोई आप से पूछेगा 12 ग्राम कितने परमाडू होते हैं तो तुम ने इसको देखा तु तो इतने सारे कारबन के एटम होंगे तो देखो परस्ट में क्या पूछा गया था परस्ट में ये पूछा गया कि 10 ग्राम में कितने परमाडू होंगे तो तुम ने इसको लिखा सबसे पहले और इसको लिखने के बाद बोला आपके सामने है तो इस प्रकार से आप इस question को बनाएंगे अब मैं पहले दो question बता देता हूँ इस तरीके से फिर आपको एक और तरीका समझाऊँगा जिन बच्चों को numerical बनाने में दिक्कत होता है उनके लिए एक method और है मैं बताऊंगा पहले इस प्रश्ण को ध्यास देखिए फिर आगे बढ़ते हैं ठीक है तो चलिए आगे देखते हैं अब अगले प्रश्ण के तरफ चलते हैं बस एक रिक्वेस्ट करूँगा जब भी आप मोल परिकलपना से संब्धि कोई निमेरिकल बनाते हो न तो हर बार आपने इसको जरूर लिखना हर बार आप इसको जरूर लिखना तो कोशन बनाने में आपको जो है आसानी होगी चलो तो अब आगे बढ़ते हैं अब अगला प्रश्ण देखो अगले प्रश्ण में पूछा है कि सियो टू का अगर आपके पास दो सो अडू आ जाए तो उन आप क्या करो ये लिख लो क्या लिख लो कि एक मोल सियो टू का मतलब होता है सिक्स पॉइंट जिरो टू टू टैन के पावर टूंटी थ्री सियो टू के अडू याने की मॉलेक्यूल और बेटा इतने सारे अडूवों का दरवेमान कितना होता है चमालीस ग्राम तो अब त कोशन को लॉजिकली बनाने कोशिस करते हैं कोशन क्या कह रहा है कि 200 अडूवों का भार कितना होगा तो तुम ने बोला कि इतने सारे अडूवों का भार कितना है चमालीस ग्राम तुमने इसको देखा और देखके बोला कि 6.022 10 के पावर में 23 जो सीयो टू होते हैं उनके मॉलेक्यूल होते हैं इनका भार इनका भार कितना होता है बेटा चामालिस ग्राम होता है तो फिर एक अडू का याने की एक मॉलेक्यूल का एक सी ओ टू मॉलेक्यूल का भार कितना हो जाएगा चमालिस बटा शिक्स पॉइंट जीरो टू टू टैन के पावर में टून्टी थ्री ग्राम तो फिर बेटा तो फिर बताओ दो सो अडूवो का तो फिर दो सो मॉलेक्यूल का कितना कितना दरवेमान होगा तो बस 44 इंटू 200 कर लीक्र रहे औही आएगा तो आप जब भी एक निमेरिक्ल बनाएंगे जब भी आप निमेरिकल बनाएंगे तो सबसे पहले आप इसको लिख लिया करें और इसको लिखने के बाद कहानी को आगे बढ़ा je ft पराता हूँ को आगे इतर प्रश्ण को हल करने का तरीका बताया यह तो वह तरीका है जो बुक में लिखा रहता है और हर टीचर आपको बताएगा पर कुछ बच्चों को दिक्कत होती है उनको भी मैं एक तरीका बताऊंगा कि इस तरख निमेरिकल कैसे बनता है उससे पहले काम करो जरह एक बढ़ ट्र मोल परिकलपना से सम्मंधित कोई कोशन आ जाए तो सबसे पहले आपको लिखना क्या है आप वो सिक्वेंस लिखो जब बार बार लिख रहा हूँ ना आप वो सिक्वेंस लिखो कैसे लिखो कि बटा यहां क्या लिखा है ऑक्सीजन बोला है ना ऑक्सीजन तो सबसे पहले oxygen का वो sequence लिखो कैसे लिखोगे बैटा यह देखो यह लिखने बोल रहा हूँ मैं एक mole oxygen का मतलब होता है 6.022 10 के पावर में 23 O2 के molecule होते हैं molecule होते हैं और इतने सारे molecule का दरवेमान किता होता है 32 O2 का दरवेमान किता होगा 32 तुमने पहले यह लिख लिया तो सबसे पहले आप क्या करो जब भी कोई प्रस्ण आएगा तो इसको हर बार आप लिख लो उसके बाद फिर क्या करोगे उसके बाद यह करोगे कि प्रस्ण में क्या दिया है और क्या पूछ रहा उसको देखो प्रश्ण में ये पूछ रहा है कि 50 ग्राम औक्सीजन में 50 ग्राम औक्सीजन में कितने मोल होंगे कितने मोल होंगे 50 ग्राम औक्सीजन में कितने मोल होंगे तो तुम बताओ इसको देखके इसको देखे कि 32 ग्राम औक्सीजन में कितने मॉल हैं एक मॉल दिखर आपको एक मॉल 32 ग्राम में कितने मॉल हैं एक मॉल अच्छा कई बच्चे तो मॉल और मॉलेक्यूल में कन्फ्यूज होते हैं मेटा मॉलेक्यूल याने कि अडू और mol एक संख्या है एक parameter है तो जब मैं बोलूँगा molecule जब मैं बोलूँगा अनू तो इसको लोगे जब मैं बोलूँगा molecule जब मैं बोलूँगा अनू तो इसको लोगे और जब मैं बोलूँगा mole जब मैं बोलूँगा mole तो इसको लोगे अब तुम मुझे बताओ प्रस्ट मे क्तिने मोल होंगे तो तुम ने कहा जब 32 ग्राम और सीजन पा एक मोल होता है तो बेटा एक घ्राम और यहां कैंता मॉल होगा एक आप पर सब्सक्राइप नहीं होगे तो फिर तो फिर नियुक्ण तो फिर पचास ग्रामaffe बच्चों को यह जो मोल कॉंसेफ्ट है इसमें धिक्कत हो रहा है यह होता ही है यह हर इसकूल की कहानी है हर इसकूल में मैं बता रहा हूं यह जो मोल परिकलपना है ने बेटा जादतर बच्चे इसके निमेरिकल नहीं बना पाते हैं वो फसते हैं तो चलिए अब एक और तरी इसको बनाते हैं वक्त दो परिशानी होती है पहला कोशनी समझ में नहीं आ रहा है पहला कोशनी समझ में नहीं आ रहा है और दूसरा कोशन समझ में आता है न तो कई बच्चे इसको उल्टा पूल्टा कर देते हैं मैंने देखा है कई बच्चे इसको उपर नीचे लिख देत मैं आपको नहीं जानता मैं आपको व्यक्तिगत तोर पर सामने में नहीं देख रहा हूँ पर इतने साल से पढ़ाने के वजह से मुझे थोड़ा बहुत मालूम है कि कुछ बच्चों को इस तरह का प्राब्लम होता है तो जो बच्चे बना रहे है numerical जो बच्चे numerical बना रहे है अच्छी बात है पर जिनको ये वखला प्राब्लम होता है चलिए उनका क्या समधान है वो बताता हूँ तो बस अब देखो बेटा मैं आपको सिखाता हूँ कि क्या करना है दूसरा तरीका क्या है एक और तरीका आपको बता रहा हूँ, ठीक है, सुनेंगे, अब मैं आपको यहाँ पर एक तरीका और बता रहा हूँ, प्लिस गौर सुनना, सबसे पहले क्या करना, ये तो आपने एक बार नोट करी लिया होगा, या फिर स्क्रीन शॉट ले लिया होगा, तो अब मैं आपको बताता हूं बेटा कि आपको करना क्या है अब आपको एक सिंपल तरीका समझाता हूं इसमें कभी गलबड़ी नहीं होगा कुछ भी कोशन आए कुछ भी कोशन आए आप बना लेंगे बेटा तो बस एक मिनट ना मैं आपको सिखाता हूं करना क्या है सबसे पहले क्या करना सब से पहले कार्बन का एक सिक्वेस्स बना लो सिक्वेस्स किसको बोलते हैं इसको बोलते हैं वन मोल कार्बन का मतलब है 6.022 10 के पाउर में 23 कार्बन के परमाडू होंगे और कार्बन के दरवेमान कीतना होता है बारा ग्राम बस इतना याद रखना कि जब कोई बोलेगा मोल निकालो तो आपका ध्यान यहां आना चीए जब कोई बोलेगा कि परमाडू संख्या परमाडू संख्या तो इस पर ध्यान आना चीए जब कोई बोलेगा भार यानि कि दरवेमान तो यहां ध्यान आना चीए अब सुरो क्या करना है कोश्चन में कोश्चन में दो ही चीजे होती ही बेटा एक कि क्या दिया है और दूसरा क्या पूछ रहा है जब भी आपको परश्चन में आपके सामने की परश्चन आता है तो बेटा दो ही चीजे होती ही परश्चन में पहला क्या दिया है और क्या पूछा है तो बस क्या करना आप पहले ना इक्वल टू का साइन लगाना और उसके बाद जो भी चीज दिया होगा जो भी चीज दिया है उसको इस इक्वल के लेफ्ट साइड रखना और जो भी चीज पूछेगा उसको राइट साइड रखना बस इतनी सी बात है जो भी चीज दिया होगा उसको लेफ्ट साइड रखना जो पूछेगा उसको दिया है भार दिया है तो भार को लेप्ट साइड रखोगे और पूछा क्या है पूछा है परमाडवो की संख्या तो इस तरफ लिखो परमाडवो की संख्या इस तरफ लिखो बेटा परमाडवो की संख्या तो बस इतना याद रहना जो भी दिया होगा उसको इक्वल के बार कहां पर है इस सिक्वेस्ट में भार कहां ये है भार ये है भार तो उस भार को यहां पर लिखो 12 ग्राम और पर माडवों की संख्या यहां पर माडवों की संख्या कहां है यह पर माडवों की संख्या तो उसको राइड साइड लिखो 6.022 10 के पावर में 23 ये पहले काम किया अब उसके बाद दूसरे चलन में दूसरे चलन में क्या करना लेफ्ट में जो वैल्यू दिया होगा उसको एक कर देना एकल सिस्टम बनाना है लेफ्ट में जो भी वैल्यू दिया उसको एक कर देना अब एक हो जाएगा तो 6.022 10 के पावर 23 हो गया बटे 12 और फिर तीसरे चलन में तीसरे स्टेप में वो वैल्यू लेना जो परश्ण में दिया है 10 ग्राम बस फिर गुड़ा कर देना उसको 6.022 10 के पावर 23 बटे 12 और मैंने क्या गुड़ा कर दिया है बटे 10 इस तरह से आप आंसर जो है वो निकाल लेंगे इस तरह से आप आंसर निकालेंगे चलिए एक प्रस्ण और बताता हूं बस देखते जाना मैं क्या बोर रहा हूं मैं हर बच्चे को साथ लेके चल रहा हूं बेटा आप अलग अलग राजियों से हैं कोई गाउं से हैं कोई शहर से हैं हर जगा हर जगा बहुत अच्छी मतलब सिक्षा नहीं मिल पाती कई कारणों से कई कारणों से तो उन सब बच्चों को भी मुझे साथ लेके चलना होता है तो चलो यहां देखना बेटा, सबसे पहले क्या करने बोला मैंने, इसमें क्या दिया है, CO2, तो पहले CO2 के लिए सिक्वेस बना लो, कैसे बनाओगे, एक मोल, CO2 मतलब होता है 6.022, 10 के पौर में 23, CO2 के परमाडू होंगे, और दरवेमान कीता लेंगे 40 गराम, अब बस आप यह बताओ, मैंने क्या बोला है बिटा, कि जो भी चीज दिया होता है, यह दिया है, वो लेफ्ट में रहेगा, और जो चीज पूछेगा, वो राइट में, तो सबसे पहले यह बताओ, इस प्रश्न में, क्या दिया है, 200 अडू, यानि कि अडवो की संख्या दी हुई है, अ तो जो दिया है, उसको लेफ्ट में लिखो, जो पुछेगा, उसको राइट में लिखो, अब तु मुझे बताओ, इस सिक्वेस में, भार कहां पर है, इस सिक्वेस में, यह है भार, यह है भार, तो भार को भार की नीचे लिखो, 44 ग्राम, और इस सिक्वेस में, अडवो की संख्या कहा है यह है अड़वोग संख्या तो उसको यहाँ पाल लिखो शिक्स पॉंट जीरो टु टू टैन के पावर में 23 तो इसके मतब क्या समझे इतने अड़वो का भारा है 40 gram तो यह पहला step अब दूसरे step में क्या करते हैं लेफ्ट में जो लिखा है उसको एक कर देते हैं एक तो यह क्या हो जागी पिटा 44 बटे 6.022 10 के पावर में 23 gram और फिर तीसरे चरण में क्या करते हैं तीसरे चरण में वो लिखते हैं जो परश्ण में दिया है तीसरे चरण में वो लिखते हैं जो प्रश्ण में दिया है क्या दिया है 200 तो बेटा 200 अड़गों का भार कितना हो जाएगा तो बस गुड़ा कर देंगे 200 का इस प्रकार से आपका आंसर जो है वो आ जाएगा ये दिखो इस तरीके से आपको करना ही है चलो एक और एक्जामपल दिखाता हूँ बस क्या याद रखने बोला मैंने मैंने क्या याद रखने बोला इसको याद रखने बोला है तो चलो अब अगले प्रश्ण में चलते हैं उसी तरीके से मैं आपको बताऊँगा है ये वाला प्रश्ण यह वाला प्राश्ना कैसे करोगे बैटा इस प्राश्न में सोडियम दिया है सोडियम तो चलो सोडियम के लिए पहले सिक्वेस्ट बना लो कैसे बनाओगे एक मोल सोडियम याने की 6.022 10 के पावर में 23 सोडियम के परमाडू होंगे और सोडियम के परमाडू होंगे और सोडियम का दरवेमान किता हो था बैटा 23 गराम तो सबसे पहले मैंने यह सिक्वेस्ट लिख लिया उसके बाद क्या करूंगा उसके बाद क्या करूंगा याद है ना मैंने क्या पूला था जो दिया होगा उसको लेफ्ट मेलो जो पूछे पुछा है क्या पूछा है दरवे मान पूछा है यानि कि भार भार पूछा है तो इस तरफ लिखो बेटा फर्षु जब पूछ दिया है वह left में जब पूछेगा वह right में अब उसके बाद क्या करोगे अब मुझे यहríe बताओ इस सीक्वेड्स में ओल कहां तो यहाँ लिखो एक mol और भार कहां पर है तो यह है भार तो लिखो 23 ग्राम तो बेटा यह पहले से एक बना हुआ है तो 1 mol का 23 ग्राम तो फिर 3 mol का वजन कितना हो जाएगा तो 23 गुढ़ा 3 ग्राम हो जाएगा तो बार बार एक ही चीज मैं repeat करूँगा कि जो भी चीज दिया है उसको left में लिखो और जब पूछेगा उसको right में तो इस तरह से ये प्रश्ण बनेगा इस तरह से ये प्रश्ण बनेगा आगे बढ़े हैं? हाँ, इसके आगे का प्रश्ण ये वाला मैं आपके लिए छोड़ता हूँ एक दूसरा प्रश्ण देखो ये ये आयतन वाला है ये वाला देखते हैं ये वाला प्रश्ण देखते हैं चलो, एक प्रश्ण मैं आपको और बता देता हूँ एक प्रश्ण मैं आपको और बता देता हूँ या फिर एक काम करते हैं एक अभी आयतन वारा एक्जामपल नहीं आया है हाँ चलो अब इस प्रश्ण को देखो सबसे पहले क्या करने बोला मैंने सबसे पहले क्या दिया ओटू तो पहले ओटू के लिए सिक्वेस बनाओ कैसे बनाओगे एक मोल ओटू याने कि 6.022 10 के यह बताओ क्या दिया है क्या दिया है पचास ग्राम ग्राम दिया है ग्राम दिया है तो ग्राम मतलब होता भार भार दिया है क्या पूछ रहा है पूछ रहा है मोलों की संख्या यानि कि मोल पूछ रहा है मोलों की संख्या पूछ रहा है तो तुम मुझे यह बताओ तुम म 32 ग्राम में एक मोल होता है तो फिर एक ग्राम में कितना हो जाएगा वन बाई 32 मोल और फिर और फिर तीसरे चरण में तीसरे चरण में हम वो लिखते हैं जो प्रश्ण में दिया होता है तो प्रश्ण में दिया है 50 ग्राम तो बेटा 50 ग्राम में कितना हो जाएगा तो बस फि लिखते हैं जो आपके सिक्वेस में होता है हां सुनना पहले चरण में आपके सिक्वेस में से जो हिस्सा दिया है उसको लिखते हैं दूसरे चरण में हम लेफ्ट साइड को वन कर देते हैं और तीसरे चरण में वो वैल्यू लिखते हैं जो प्रश्णे में दिया होता है आंस सोंगे तो बैटा अभी आगे भी बहुत सारे प्रश्ण आएंगे लेकिन इनमें आयतन का प्रयोग हो रहा है अभी अब जो आगे जो प्रश्ण है उनमें आयतन का प्रयोग हो रहा है तो बैटा जब आयतन की बात आएगी तो कहानी थोड़ा बदल जाएगा तो जब मौल प थे और एक्सप्लेन करूं अभी ऐसा कोई टॉपिक नहीं है अभी फिर निम्यरिकल वाले टॉपिक चल रहे है और वैसे भी यह जो आप चेप्टर पढ़े ना फस्स्ट्र्ट्र फस्से फॉस्ट्र में ज्यादा थेयुरी कल्न निमरिकल निमरिकल है लेकिन इसके बात जितन क्लास में मैं आपको मोल कॉंसेप्ट के कोश्ण करवा रहा था चार कोश्ण हम कर चुके थे आज पांचवे कोश्ण में हम लोग आ गया है विटा आज के कोश्ण में आज के कोश्ण में क्या शामिल हो गया आयतन आज के प्रस्ण में आयतन आ गया तो जब मोल परिकल्पना म में आयतन आ जाता है जब मोल परिकल्पना में आयतन आ जाता है तो थोड़ा सा कहानी बदल जाता है क्या कुछ चीज़े एड हो जाएंगे चलिए तेक बार मैं आपको याद दिलाता हूं पिछले क्लास में आपने क्या पढ़ा था बेटा अगर मैं आपसे कहूंगा जो 20 000022 to 10 के पावर 23 Co2 के अडू होते हैं so2 के अडू होते हैं और इतने अरू के भार को हम आण। को 44 घ्राम अब वह जोंगे ऐसे बगॉत बात अब सुनेगा एक बहुत ङंपॉर्टेंट बात आप सुनेगा बैटकी सी भी चीज का जब हम एक मोल लेते हैं किसी पी चीज का जब एक मोल लेते हैं तो एक मोल पदार्थ में हमेशा 6.022 10 के घात 23 कण होते हैं हाँ कण होते हैं इतने सारे कण होते हैं और इतने सारे कणों के द्रवेमान को हम क्या बोलते हैं बेटा उसे हम बोलते हैं अडू या परमाडू परमाडू भार यानि कि आणवीग भार या परमाडवीग भार और अब सबसे इंपोर्टेंट बात सबसे इंपोर्टेंट बार आप दुनिया का कोई भी गैस ले लो बेटा CO2 गैस है आप दुनिया का कोई भी गैस ले आओ अगर वो गैस एक मोल है अगर वो गैस एक मोल है तो हमेशा याद रखना एक मोल गैस हमेशा 22.4 लीटर जगा घेरेगा इस बात को दिमान में च्छाप लो हमेशा एक मोल गैस का आयतन कितना होगा बटा 22.4 लीटर तो अगर मैं यहाँ पर एक मोल सियोटू लेता हूँ तो एक मोल सियोटू यानि कि इतने सारे सियोटू और इतने सारे सियोटू यानि कि 44 गराम सियोटू और 44 गराम सियोटू यानि कि 22.4 लीटर सियोटू तो आप लोग एक बात दिमान में च्छाप लो कि जब भी मोल परिकलपना में गैस आएगा मैंने कहा गैस गैस आएगा तो हमेशा याद रखना किसी भी गैस का ध्यान देंगे किसी भी गैस का एक मोल हमेशा 22.4 लिटर जगा घेरेगा चाहे वो CO2 हो चाहे वो O2 हो एक्जामपल के तौर पर अगर मैं कहता हूँ कि मेरे पास एक मोल O2 है तो एक मोल O2 में भी 6.022 10 के पावर में 23 O2 के अडू होंगे और इतने सारे अडू मिलके कितना दरवेमान बनाएंगे बैटा 32 गराम आपको तो पता है ना O2 का दरवेमान किता होगा 32 गराम O2 का जो परमाडू आडू भार होता हो किता 32 गराम और और क्योंकि आपने O2 को एक मोल लिया है तो मैंने कहा था कि आप कोई भी गैस अगर एक मोल लोगे तो उसका आयतन हमेशा 22.4 लिटर ही होगा उसका आयतन हमेशा 22.4 लिटर ही होगा तो याद रखेंगे गैस के केस में हमेशा आयतन आएगा ध्यान देना थोस वाले केस में आयतन नहीं आएगा द्रव वाले केस में आयतन नहीं आएगा आयतन किस में आएगा गैस वाले केस में तो गैस वाले केस में हमेशा आपको आयतन 22.4 लेना है अब मैं आपको एक एक इग्जांपल बटाता हूँ, जैसे मालो किसी ने पूछ दिया, आपको एक प्रश्ण बताता हूं बैटा, एक उधारान बताता हूँ, मालो किसी ने पूछ दिया, किछलो बताओ, 50 ग्राम ओठू का आयतं कितना होगा, किसीने पूछ दिया, कि माल लो तुम्हारे पास 50 ग्राम O2 है तो बताओ उसका आयतन कितना होगा 50 ग्राम O2 कितना ज़गा गेरेगा तो तुमने क्या देखा तुमने पहले यह सीक्वेस बनाया और तुमने इस सीक्वेस में क्या देखा बेटا कि 32 ग्राम ओटू का आयतन कितना है 22.4 लिटर है ना 32 ग्राम ओटू का आयतन है तुमने कहा कि 32 ग्राम ओटू का ओटू का आयतन कितना है बैटा 22.4 लिटर तो फिर एक ग्राम ओटू का आयतन कितना होगा तो 22.4 बटे 32 लिटर हो जाएगा तो फिर कितने का पूछा है मैंने 50 यहाँ पर 50 ग्राम का तो फिर बटाओ बैटा 50 ग्राम ओटू का आयतन कितना हो जाएगा तो 22.4 इंटू 50 बटे कितना हो जाएगा बैटा 32 लीटर तो इस तरह का प्रश्ण आपके सामने आएगा तो हमेशा आद रखना जब भी आपके प्रश्ण में कोई गैस आजाएगा कोई गैस आजाएगा तो हमेशा एक मोल गैस का आयतन कितना लेके चलेंगे बैटा 22.4 लीटर चलिए इसका स्क्रीन शॉट ले लिजिए फि तक मिल जाएगा आप चिंता ना करें अभी बस जो समझ है जा रहा है बेटा समझते जाओ मैं इसलिए ज्यादा चीज लिख के नहीं लाता मैं थोड़ा समय बचाना चाहता हूं सब चीज आपको मैं वरबली बताऊंगा बस सुनते जाओ कभी ऐसा नहीं होगा कि आप बिन वो सिक्वेंस बना लो जो मैंने आपको सिक्वेंस बनाने बोला था कैसे बनाते हैं बेटा सियोटू है ना तो सियोटू के लिए कैसे बनाएंगे सिक्वेंस आप कहना एक मोल सियोटू मतलब 6.022 10 के घात में 23 सियोटू के अडू होंगे जिसका द्रवेमान 44 गराम होता है और आयतन हमेशा कितना होगा 22.4 लिटर तो ये मैंने सिक्वेंस बना लिया अब कोशन क्या कह रहा है बेटा अब कोशन कह रहा है कि बताइए 2 ग्राम CO2 का आयतन कीता होगा क्या पूछ रहा है आयतन पूछ रहा है तो equal to के इस तरफ क्या लिखोगे आयतन मैंने पिछले पू पूछता है उसको equal to के right side लिखते हैं और क्या दिया है दो ग्राम ग्राम दिया है ग्राम दिया है मैंने कहा यहां पर यहां पर ग्राम दिया है तो प्रश्ण में ग्राम दिया है और आयतन पूछा है तो चलो फिर हल करना शुरू करते हैं सबसे पहले बताओ इस sequence में आयतन कह पर है वो है तो इसको यहां पर लिखो बैटा चामालीस ग्राम समझें चामालीस ग्राम CO2 का आयतन कितना होता है 22.4 लीटर तो बेटा 1 ग्राम CO2 का आयतन कितना होगा 22.4 बटे यह हो जाएगा 44 लीटर और फिर कितने का पूछा है 2 ग्राम का तो फिर 2 ग्राम CO2 का आयतन कितना होगा तो गुड़ा 2 कर देंगे बेटा तो आंसर आपके सामने आ जाएगा तो बस आपको क्या करना है इसको लिख लेना है इसको ध्यान देना क्या है यहाँ पर मैंने क्या लिखा है यहाँ पर मैंने यह लिखा है कि जब भी कोई चीज पूझेगा उसको राइट सैड लिखते हैं जब भी कोई चीज दिया सब्सक्राइब लीजिए इस तरह के प्रस्ण हम लोग पिछले क्लास में भी बनाए है एक स्क्रीन शॉट ले लिजिए फिर कहानी को आगे बढ़ाता हूं इसका उत्तर वहां बगल में बना हुआ है आप वहां से देख सकते हैं कॉपी कीजिए फिर अगला कोशन बताता हूं कि परस्ण यह पूछ रहा है कि 50 लीटर नाइट्रोजन के अंदर कितना द्रवियमान होगा प्चास लीटर नाइट्रोजन के द्रवियमान कीता होगा तो सबसे पहले चलो वह सेक्वेंस बना लो बेटा क्या पता है थे मैंने ऐसे कहलो पहले एक मोल नाइट्रोजन याने की 6.022 टैन के पाउर में 23 नाइट्रोजन के अडू और नाइट्रोजन के दरवेमान कितना होता है बेटा 28 ग्राम यह आको निकालने आता है ने दरवेमान में आपको चिखा चुका हूँ और हमेशा आयतन कितना लेंगे 22.4 लिटर तो लीजिए मैंने सिक्वेंस बना लिया अब प्रस्ट नमें क्या पूछ रहा है बेटा दरवेमान पूछा है तो इक्वल टू के राइड साइड आप लिखे दरवेमान और क्या दिया है पचास लीटर लीटर दिया है लीटर दिया है तो लीटर को लेफ्ट में लिख लो अब चलो बताओ अब आगे मैं क्या करूंगा लीटर इस सिक्वेंस में लीटर कहां पर लिया है ये है लीटर ये ह समझें इसका मतलब 22.4 लीटर नाइटरोजन का दर्म्याम होता अटाइस ग्राम तो बेटा एक लीटर ए ट्र मार कितना होगा 28 बटेabilir 22.4 ग्राम तो फिर तो फिर तो फिर पचास लीटर का दर्म्यान कितना होगा तो गुडा पचास कर देंगे आंसर आपके सामने हैं यह देखिए 22.4 इतना आपका आंसर होगा हल करेंगे तो यही आंसर आपके सामने आएगा चलिए इसे कॉबी कर लेंगे चलो एक बार ना यह आप मुझे बना के बताओ त्राई करो चलो इस प्रश्न को बनाने की कोशिस करो नोट्स कहा मिलेगा बेटा आपको हमारे एप्लिकेशन में या डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा या फिर टेलिग्राम चेनल में आपको नोट्स मिल जाएगा आपकी स्क्रीन पे देखो टेलिग्राम चेनल दिखा रहा है आप उसे जोइन कर लो तो वहां से आपको फ् चलिए मैं भी आपके साथ करता हूं इसको तो कहां कैसे करें कि बिटा सबसे पहले ऑक्सीजन लिखा है न चलो ऑक्सीजन के लिए सिक्वेंस बना लो कैसे बनाऊंगा एक मोल ऑक्सीजन याने के 6.022 10 के पाउर में 23 ऑक्सीजन होगा और उसका दरवेमान होता है 32 ग्राम और आयतान होता है 22.4 लिटा चलो मैंने सिक्वेंस बना लिया अब प्राशन में क्या पूछा है पूछा है कि 200 ऑक्सीजन के जो अडू होते हैं उनका आयतान क्या होगा आयतान पूछ रहा है तो इक्वल टू के राइट साइड आयतान लिखेंगे बिटा और लेप्ट साइड क्या रिखूंगा 200 ऑक्सीजन के अडू तो यहां पर अडू संख्या दिया हुआ है क्या दिया प्रश्ण पर 200 ऑक्सीजन के अडू अडू की संख्या दी हुई है तो बस आपको क्या करना है इस सिक्वेंस से बताओ अडू की संख्या कहा है अडू की संख्या कहा है यह है जब मैं पूछूंगा दरदेमान कहा है तो आप इसको लेंगे, जब मैं पूछूंगा आयतन कहा है तो इसको लेंगे, जब मैं पूछूंगा मॉल कहा है तो इसको लेंगे और जब मैं कहूंगा अडू कहा है तो इसको लेंगे बेटा, तो अडू है ना, तो इस सिक्वेंस म अणु, कि तद यह है? 6.022 10 के पावर में 23 O2 के अणु और इस स्विक्वेश में आयतन कहा है? यह आयतन है, आयतन लिजे 22.4L, तो इसका यह अर्थ निकला कि इतने सारे अडुवों का आयतन है 22.4L तो बटा एक और के अडु का एक और के अडु का लीटर तो फिर तो फिर तो फिर दोसो अड़वों का तो फिर दोसो अड़वों का ऐतन किता होगा तो बस टूएट 2.4 गुड़ा 200 कर देंगे अंसर आपके सामने होगा हल करेंगे तो यही उत्तर आएगा अब अगले प्रस्टें चलते हैं यह वाला एक आप मुझे ट्राइ करो बनाके यह वाला एक बढ़ ट्राइ करेंगे चलो मैं भी एक बार यहां करता हूँ और तूलना करते हैं कि आप भी वही कर रहे हैं जो मैंने किया है चलो तो मैं इसको अपने हिसाब से बनाता हूँ पांच लिटर सियोटू में कुल अड़ू कितने होंगे तो मेरे ख्याल से 22.4 लिटर एक मिनट 22.4 लिटर सियोटू में अड़ू की संख्या होगी 6.022 10 के पाउर में 23 अड़ू होंगे तो फिर एक लिटर सियोटू में कितने होंगे बटा 6.022 इनको 10 पाउर 23 बटे 22.4 अड़ू होंगे तो फिर कितने हम बोला है बटा पांच लिटर में तो पांच लिटर सियोटू में कितने अड़ू होंगे तो 6.022 10 के पाउर में 23 गुड़ा पांच हो जाएगा ये 22.4 इतने सारे अड़ू होंगे हल करोगे यही उत्तर आएगा अब कंफर्म करो प्लीज आपने भी ऐसे हल कियां कितनों यह किया है बताओ यह जो मैंने किया है किसी ततरीके से हल जो मोल परिकलपना है अब वो दूसरे चरण पे पहुँच रहा है ध्याँ सुनेगा अभी जो आपने मोल परिकलपना देखा अब ये और उपर लेवल में जाने वाला है अभी तक आप मोल किसकी उपर लागू करते थे किसी परमाडू की उपर या किसी अडू की उपर ध्या अब मोल परिकलपना एपलाई होने जा रहा है किसी रसायनिक अभिक्रिया के ऊपर अब मोल परिकलपना एपलाई होने जा रहा है किसी रसायनिक अभिक्रिया के ऊपर यानि कि केमिकल रियक्शन के ऊपर तो अब देखते हैं बटा कि जो केमिकल रियक्शन होता है उसमें मोल परिकलपना कैसे काम करता ये इससे भी ज्याद़ इंपोर्टेंट है और अक्सार बच्चे उसी टैप के कोशस में थोड़े फस जाते हैं तो अब मैं आपको मोल कॉंसेप्ट किसी रसायनिक अभिक्रिया में कैसे लागू करते हैं chemical reaction में कैसे लागू करते हैं हो सिखाता हूँ समझने के लिए चलिए एकडम simple वाला मैं एक reaction लिख लेता हूँ यहाँ देखना बेटा आपके सामने में एक reaction लिख रहा हूँ यह देखो HCl NaOH के साथ reaction कर रहा है सबको पता है बेटा क्या बनता है NaCl बनता है और H2O बनता है यह एक और अभिक्रिया ले लेते हैं N2 hydrogen के साथ जब अभिक्रिया करता है तो ammonia बनाता है अब अब आप लोगों को अपने भाशा में भी मोल को सही तरीके से उप्योग करना सीखना होगा मैंने कहा आपको भाशा में बोल चाल के भाशा में मोल को सही तरीके से उप्योग करना सीखना होगा यह क्या चीज है यह क्या चीज है जहां सुनना कोई आपसे पूछेगा कि बेटा इस reaction को बोल के बताओ कोई आपसे कहेगा इस reaction को बोल के बताओ और जाने तो बच्चे कैसे बोलते हैं Scl Inner health Ś кожниз रहा है तो table रहा है कही लोग कहते हैं 1G sqmsq reaction कर रहा है तो एक अटेम वह्टा में रहा है जब कोई पूछता है कि यह वाली reaction को कैसे बोलोगे तो कि पच्चे किसे बोलते पता है एक n2 3h2 से reaction कर रहा है और 2 amonia बना रहा है कई बच्चे हैं क्या बोलते चितने भी आपको नजर आ सारे पदार्थ मोल के रूप में होते हैं मोल के रूप में मतलब तुम कहना एक मोल HCl जब एक मोल NaOH के साथ क्रिया करेगा तो एक मोल NaCl बनाएगा और एक मोल H2O बनाएगा आप कहेंगे कि जब एक मोल नाइट्रोजन तीन मोल हाइट्रोजन के साथ क्रिया करेगा तब जाके दो मौल एमोनिया बनाएगा तो आप इस बात को दिवाम चाप लो कि किसी भी रियक्षन में चीजों को आपको हमेशा मौल की रूप में लेना है तो उसी अधार पर मैं यहां पर आपको दिखाता हूं कि इसको आप लिखेंगे कैसे इसको आप ऐसे मूल H2O बनाएगा अच्छा एक मूल ACL का दरविमान किता होगा बैटा 36.5 ग्राम यह दरविमान है एक मूल ACL का 36.5 ग्राम एक मूल एनवेच का दरविमान किता होगा है जी तो यह होगा बैटा 40 ग्राम यह किता होगा यह होगा 58.5 ग्राम यह किता होगा 18 ग्राम यह सब कैसे निकाला मैंने यह आपको मैं पहले क्लास में सिखा चुका हूँ किसी भी अडू का अडू भार कैसे निकालते याने आपको बता चुका हूँ अच्छा मुझे बताओ यहाँ पर एक मोल ACL है मतलब कितना ACL है 6.022 10 के पावर में 23 ACL के अडू है एक मोल kang पाउच याने कि 6.022 10 के पावर में 23 नच के अडू है एक मोल ACL मतलब फिर से वही 6.022 10 के पावर में 23 एक अडू है और एक मोल SH2 मतलब फिर से वही 6.022 10 के पावर में 23 8anson तूओ के अडू है तो बेटा आप हमेशा याध रखना जहां पर तुमने मोल लिख दिया तो फिर ये सारी चीजी आपको अपने आप दिमाग में बिठा लेना है तो अब चलो मैं आपको बताता हूँ प्रश्न कैसे पूछेगा ध्यान देना प्रश्न पूछेगा कि चलो बताओ मैं आपको अलग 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 एक्जांपल सिखाता हूँ ठीक है कैसे प्रश्न आएगा प्रश्न पूछेगा कि चलो बताओ दस एक मिनट प्रश्न पूछेगा पचास ग्राम SCL से अभिक्रिया करने के लिए कितना एनवेच का अवशकता होगा ऐसे प्रश्न पूछेगा क्या पूछेगा प्रश्न में कि पचास ग्राम SCL से अभिक्रिया करने के लिए कितना एनवेच की आवशकता होगी तो तुम क्या बोलोगी बेटा तुम बोलोग कि 36.5 ग्राम ACL से क्रिया करने के लिए 40 ग्राम एने में चाहिए तुमने बोला तुमने बोला कि 36.5 ग्राम ACL से क्रिया करने के लिए कितना एने में चाहिए 40 ग्राम एने ओच की आवशकता होगी तो फिर कितना के लिए पुछा है मैंने 50 ग्राम ACL से क्रिया करने के लिए कितना 40 गुडि 50 बटे कित्त हो जाएगा 36.5 ग्राम ने ओई और अबशकता होगी यह देखो ऐसा प्रस्ना आएगा एक्जाम में तो यह जो रिएक्शन है इस रिएक्शन को आपको दिमांग में उदारन बताऊंगा फिर हम स्क्रीक इसे थापर बनाएगे हूँ तो चलो अब और उदारान दिखाता हूं बेटा अब मैं आपको और उदारान दिखाता हूं ध्यां सुनना कैसे प्रश्ण आएगा अब प्रश्ण पूछेगा सुनना अब प्रश्ण पूछेगा मानलो कि 100 ग्राम प्रश्ण देखो उदारान देखो उदारान देखो 100 ग्रा मातरा किता बनेगा 100 ग्राम एनेवेस से तुम कितना इस्टूओ बना पाओगे तो तुम क्या करोगे तुम कहोगे तुम पहले इसको देखो यह सिक्वेस है इस सिक्वेस को देखो और तुम कहना कि सर जब 40 ग्राम एनेवेस था मेरे पास जब 40 ग्राम एनेवेस था तो 18 ग्र साम में तो फिर सव ग्राम एने ओएच में कितना एस्टू का मातरा बनेगा बैटा तो अठारा गुड़ी सव बटे कितना हो जाएगा जी 40 ग्राम एस्टू बनेगा तो देखो इसी सिक्वेंस की उपर अलग अलग तरह से कोशन आपको पूछा जाएगा तो एक काम करो इसके स्क्रीन शॉट लो फिर मैं आप लोग के सामने कुछ प्रश्न रखूंगा बैटा तो चलो अब मैं आप लोगों को कुछ ऐसे प्रश्न देता हूं जो आपके पुष्टक में दिये हुए आपको मिल जाएंगे तो अब देखना मैं आपके सामने कुछ प्रश्न लूगा यह देखो यह पहला प्रश्न है यह पहला प्रश्न है प्रश्न में क्या पूछ रहा है दस ग्राम एच्टू बनाने के लिए कितना एसी ए प्रश्न में पूछ रहा है तो प्रश्न में पूछ रहा है दस ग्राम एच्टू बनाने के लिए कितना एसी एल का मातरा लगेगा तो प्रश्न में पूछ रहा है एसी एल की मातरा कितनी होगी तो इक्वल्टू के राइड साइड लिखो एसी एल की मातरा प्रश्न में क्या पूछा है प्रश्न में पूछा है एसी एल की मातरा पता लगाओ तो इक्वल्टू के राइड स है एस्टूओं का भार दिया हुआ है तो बस वही लौजिक लगाना क्या दिया है क्या पूछ रहा है इसे कुछ दिमाग में रखना है तो बस बेटा ACL की मातरा पूछ रहा है तो इक्कोल टू के राइट सट मैंने ACL की मातरा लिख दी और H2O का दरवयमान दिया है तो equal to के left side H2O का दरवयमान लिख दिया अब चलो श्टार्ट करते हैं यह बताओ इस sequence में इस sequence में H2O का भार कितना था याद आपको इस sequence में H2O का भार कितना था 18 ग्राम और इस sequence में HCL का भार किता था 36.5 ग्राम तो अब बताओ तुम क्या कहोगे यहाँ पर H2O का भार लिखो बेटा 18 ग्राम और यहाँ HCL का भार लिखो 36.5 ग्राम तो तुम इसका मतलब यह समझे कि 18 ग्राम 18 ग्राम H2O बनाने के लिए 36.5 ग्राम HCL चाहिए इसका यही मतलब हुआ 18 ग्राम H2O बनाने के लिए 36.5 ग्राम HCL चाहिए तो फिर 1 ग्राम H2O बनाने के लिए कितना HCL चाहिए बेटा तो 36.5 बटे 18 ग्राम HCL चाहिए होगा तो फिर 10 ग्राम तो फिर 10 ग्राम H2O बनाने के लिए कितना HCL चाहिए होगा तो 36.5 into 10 बटे 18 ग्राम ACL की आवशक्ता पड़ेगी तो इस तरह से प्रश्ण आपको बनाना है तो जब भी कोई प्रश्ण आएगा तो सबसे पहले आप यह सीक्वेस बना लेना और यह सीक्वेस को बनाने के बाद वही लॉजिक लगाना जो मैंने आपको पिछले क्लास में सिखाया था जो भी चीज दिया रहता है उसको लेफ्ट साइड लिखते हैं जो भी चीज पूछेगा उसको राइट साइड लिखेंगे को स्किन है वह गया अच्छा एडरी गूड स्ट्र आफ करूं मैं ट्राइक करूं दखते है देखते हैं प्रश्त पूछा है प्रस्ण में पूछा है बीस ग्राम एड़ी से क्रिया करों करेगा तो बताएए यह उसल की मातरा कितनी होगी तो इस बार ङउसल की मात्रा ग्यात करने बोल रहा है और प्रश्ण में दिया क्या है एने वेच की मात्रा तो आपको यहां पर आपको यहां पर एने ओवेच की मात्रा दी हुई है तो चलो फिर सिक्वेस्ट में देख के बताओ एने वेच की मात्रा कितनी है 40 ग्राम तो 40 ग्राम एने ओवेच औ बनेगा तो बैटा बीज ग्राम एने ओवेस से कितना बनेगा तो फिफ्टी एंट पॉइंट फॉइंट इन्टो बीस बटे चालीश ग्राम एकले प्रशने के तरफ चलते हैं यह जो प्रशन है इस बार इस प्रस्णे में पूछा है H2O के कुल अणू इस बार इस प्रश्ण में क्या पूछा है H2O के कुल अणू पूछा है H2O के अणू पूछा है H2O के अणू पूछा है तो इस तरब क्या लिखोगे H2O के अणू और दिया क्या है 10 ग्राम SCL याने कि SCL की मात्रा दी हुई है तो प्रश्ठ में क्या पूछ रहा है बेटा, प्रश्ट में ये पूछ रहा है कि 10 g Remember Aucci L से कितने H2O के अडू बनेंगे प्रश्ठ में क्या पूछ रहा है, 10 gằng is a1 CO 네 जब A9 ये से क्रिया करेगा बेटा ये बताओ कि ये सब एक मॉल है ना ये भी एक मॉल ये भी एक मॉल ये भी एक मॉल ये भी एक मॉल और जब भी कोई चीज एक मॉल रहता है तो अडू की संख्या कितनी होती 6.022 10.23 है ना है ना जब भी कोई चीज एक मॉल रहता है तो अडू की संख्या क्या होती है 6 100.2 10.23 तो फिर तो फिर प्रस्थत डिम क्या पूछा है प्रस्थ म्यण पूछा है कि धर स्ः ग्राम दस ग्राम हश ए coalition कितने अडू बनेंगे प्रस्थत हैं दस ग्राम हश ए invece से एस तो शीन और रहा है तो सुम बताओ एस यह का वाश्तरिक दराववमान कितना होता है 6.022 10 के पावर में 23 H2O के अडू बन रहे हैं H2O के अडू बन रहे हैं तो फिर कितने में? 10 ग्राम में 10 ग्राम SEL से H2O के कितने अडू बनेंगे बैठा 6.022 10 के पावर में 23 गुड़ा 10 बटे क्या हो जाएगा? 36.5 अडू की संख्या होगी कि अब जड़ा इस प्रस्ण में आओ ये देखो आपके सामने एक प्रस्ण है आपके सामने एक प्रस्ण है जड़ा इस प्रस्ण पर ध्यान दीजे इस प्रस्ण में सबसे पहली बात तो ये की HCl और NaOH को क्रिया करा रहे है ये बहुत important question है तो ह Cl और NaOH को क्रिया कराके NaCl और H2 बनेगा अच्छा इनके द्रवेमान कितने होते हैं यह होता है बटा 36.5 ग्राम यह होता है 40 ग्राम यह होता है 58.5 ग्राम और यह होता है 13 ग्राम अब सुरों अगर मैं तुमसे एक प्रश्न पूछूँँगा अगर मैं तुमसे एक प्रश्न पुछूँगा कि कि बताओ दस ग्राम profits से मेरा प्रश्न सुना ध्यान से दस ग्राम से कितना द्रवेमान कितना द्रवेमान H2 को बनेगा क्या आप यह प्रश्ण बना लेंगे मैंने पूचा है 10 ग्राम HCl से कितना H2O बनेगा आप बना लेंगे हाँ बना लेंगे आप कैसे करोगे आप कहोगे कि सर 36.5 ग्राम से 18 ग्राम H2O बन रहा है तो 10 ग्राम में कितना बनेगा आप यही करोगे यही करोगे ना आप कहोगे कि सर 36.5 ग्राम HCl से 18 ग्राम है तो 10 ग्राम में कितना बनेगा मैं बना लूँगा बहुत असान है बहुत असान है अच्छा यही प्रश्ण अगर ऐसे होता कि यही प्रश्ण अगर ऐसे होता बेटा जहां सुनना यही प्रश्ण अगर ऐसे होता कि चलो बताओ 10 ग्राम एने ओवेश से कितना हो बनेगे आप बना लेंगे आप कहेंगे हाँ हम बना लेंगे कैसे बनाएंगे तो तुम कहोगे कि सर 40 ग्राम एनेवेस से 18 ग्राम H2O बन रहा है तो 10 ग्राम कितना बनेगा यहीं बोलोगे न आप कहोगे सर कि 40 ग्राम से जब 18 ग्राम H2O बन रहा है तो फिर 10 ग्राम से कितना बनेगा बहुत अच्छी बात है यह देखिए ऐसी करोगे आप ऐसी बनाओगे करेक्ट तो जब मैं तुमसे पूछा कि 10 ग्राम एनेवे से कितना इस्टू बनेगा ये भी आप बना लेंगे बहुत आसान है लेकिन अब सुनो कहानी में क्या बदलाव आने वाला है इस बार जड़ा गौर से सुनेंगे इस बार जड़ा ध्या सुनेगा इस बार एक प्रस्टन है आप लोग के लिए इस बार प्रस्टन यह है कि अगर मैं आपको 10 ग्राम एक सील दे दूं और 10 ग्राम एनेवस दे दूं और आपसे यह पूछूं कि बताओ एस्टो कितना बनेगा तब आप क्या करोगे इस बार, इस बार SCL का दरवेमान भी दिया है और ANAOH का दरवेमान भी दिया है और S2O का दरवेमान पूश रहा है अब ये तो बड़ी परिशानी हो गई बेटा इससे पहले अभी तक जितना तुम कोशन बनाए हो सभी कोशन में हमेशा किसी एक पदार्थ का मातरा दिया रहता था और किसी एक पदार्थ का मातरा पूशता था अब तक जितने कोशन बनाए हैं उसमें आपने नोटिस किया हमेशा किसी एक पदार्थ का मातरा दिया रहता था और किसी एक पदार्थ का मातरा पूछता था इस बार क्या हो गया? इस बार दो-दो पदार्थ दिये हुए हैं और दोनों का मातरा दिया हुआ है इस बार S.C.L. का मातरा भी दिया है और A.N.H. का मातरा भी दिया है तो अब प्रश्ण ये उड़ता है कि आखिर HCL और ANA वेच में से किसके respect में H2O का वेट निकालूँगा मैं अब प्रस्ट नहीं है उड़ता है कि भई मैं HCL के आधार पे H2O का दरण मान निकालू या ANA वेच के आधार पे H2O का दरण मान निकालू क्योंकि इस बार दो दो पदार्थों का दरण मान दिया है तो इस कहानी में अब क्या होगा तो जब भी कोई दो पदार्थ का मात्रा या quantity दिया रहता है जब भी आपके प्रस्ट में दो दो पदार्थों का मात्रा दिया रहता है तो उस समय बेटा उस समय इन दोनों में से किसी एक को आपको चुनना है H2O का द्रवे मान निकालने के लिए इन दोनों में से किसी एक को चुनना है अब प्रश्ण ये उठता है कि इन दोनों में से मैं किसको चुनूंगा इन दोनों में से किसको चुनूंगा तो उत्तर है इन दोनों में से जो सिमांत अभी कर्मक होगा उसी को चुना जाएगा मैंने कहा इन दोनों में से जो सिमांत अभी कर्मक होगा उसी को चुना जाएगा अब प्रशन ये उड़ता है कि ये सिमान्तमार्म क्या होता है ये बहुत important है इसके प्रशन हर बच्चा नी बना पाता इसके प्रशन सभी बच्चे नी बना पाते और इसका जो प्रशन है ने बेटा ये बड़े नमबर में आता और तो प्रस्ण ये उठता है कि ढ़िनों का मात्रा दिया रहाएगा तो किसके अधार पर हमेश्टो को मात्रा निकालेंगे तो जवाब है इन दोनों में से जो सीमांत अभीकरमक होगा उसी पर आधालित होगा S2O का दरवेमान अब प्रश्ण ये उड़ता है कि आखिर ये सीमांत अभीकरमक होता क्या है इन दोनों मैंसे आखिर कौन सीमान्थ अभीकरमक होगा तो बेटा यह जो सीमान्थ अभीकरमक होता है इसे हम कहते है लिमिटिंग रियेजेंट इसे इंग्लिश में बोलते है लिमिटिंग रियेजेंट तो अब सुनना ध्यान से यह क्या होता है लिमिटिंग रियेजेंट क् कि सीमान्त अभिकारक क्या होता है एकदम ध्या सुनेंगे असल में होता क्या है एकदम गौर्च सुनना एकदम गौर्च सुनना जब भी तुम कोई अभिक्रिया लिखते हो जब भी तुम कोई रियक्षन लिखते हो तो बेटा उस रियक्षन में यह जो अभिकर्मक होते हैं यह जो अभिकर्मक होते हैं हमेशा हमेशा दो अभिकर्मक में से कोई एक अभिकर्मक ऐसा होता है जो रियक्षन को कंट्रोल कर रहा होता है फिर से रिपिट करता हो ध्या सुनना जब भी किसी अभिक्रिया में दो अभिकर्मक भाग लेते हैं अभिक्रिया में या पाटिसिप करते हैं तो उन दोनों में से कोई एक अभी कर्मक ऐसा होता है जो इस पूरे रियक्षन को कंट्रोल कर रहा होता है और उसी अभी कर्मक को हम बोलते हैं बैटा सीमान्त अभी कर्मक तो कुछ देर के लिए मान लो कि यह जो है यह सिमान अभी कर्मक है यानि कि लिमिटिंग रियेजेंट है लिमिटिंग रियेजेंट है तो सुनना जो लिमिटिंग रियेजेंट होता है वो क्या कहता है लिमिटिंग रियेजेंट जो होता है वो कहता है कि जब तक म मैं जिन्द हूं तब तख तुम चलोगे और जिस दिन मैं खताम हो past family क्या पीट करते और सुन है जो corresponding ने मैं ने क्या बोला जो li एक्जाम्पल बताता हूँ, माल लो, माल लो आपको चावल पकाना है, बटा चावल पकाने के लिए दो चीज़े चाहिए होती हैं, माल ले पानी और कच्चा चावल, अरे भई, चावल पकाने के लिए, जब आप चावल पकाते हो, तो दो चीज़े चाहिए बेटा, पानी औ बेटा मुझे ये पता लगाना है कि पानी और चावल में ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन है तो तुम मुझे एक मैं प्रश्ण पूछ रहा हूं कि चावल पकाने के लिए भात भात पकाने के लिए चावल और पानी में से ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है धा सुनना मेरे क मेरे को बहुत सारे लोगों के लिए चावल पकाना है मा लीजे मुझे एक भंडारा देना है और बहुत सारे लोगों के लिए मुझे चावल पकाना है तो बताईए चावल और पानी में से कौन ज़्यादा इंपोर्टेंट है ताकि मैं जादा से जादा लोगों को भंडारे में चावल खिला सकूँ बहुत सारे लोग बोर रहे हैं वाटर मैं बताओ वाटर भी इंपोर्टेंट है और पानी भी पर जादे इंपोर्टेंट कौन है ये कैसे पता चलता सुनना एकदम गौर से सुनना मा लीजिये ये चावल है बटा ये चावल का धेर है ठीक है और माल लोग की ये पानी है माल लोग की ये पानी है गौर सुनेगा अब मुझे पता लगाना है कि मुझे धेर सारे मुझे धेर सारे चावल के प्लेट तयार करने हैं लोगों को खिलाने के लिए अब एकदम गौर से सुनना बेटा चावल और पानी मैं मिलाता गया और भात बनाता गया खूब सारे भात बनते जा रहे हैं लेकिन अब सुनना ध्यां से प्रस ने ये उड़ता है कि कितने सारे प्लेट तयार होंगे भात के अब ये समझना कितने सारे प्लेट चावल के तयार होंगे कितने सारे प्लेट याने कितने सारे उत्पाद बनेंगे वो किस पर निर्भर करेगा तो सुना ध्यां से अगर मालो अगर मालो चावल कम है और पानी धेर सारा है गौर से सुनिएगा चावल कम है और पानी धेर सारा है तो बेटा जब मैं चावल और पानी का उपयोग करूँगा तो धेर सारे प्लेट बनते जा रहे हैं लेकिन अब बताओ इन दोनों में से सबसे पहले खतम कौन होगा चावल कम है तो सबसे पहले खतम कौन होगा रियेशन रुख जाएगा तो चावल क्योंकि कम मातरा में है तो ये कह रहा है कि मैं जब तक चलूँगा या पूरूँगा तब तक रियेशन चलेगा पानी तो बहुत सारा है तो इस एक्जामपल में कितने प्लेट तयार होंगे वो चावल पे निर्भर कर रहा है क्योंकि चावल कम मातरा में है चावल कम मातरा में है लेकिन अगर यही ऐसा होता इस बार एक्जामपल थोड़ा बदलते हैं इस बार एक्जामपल थोड़ा बदलते हैं इस बार चावल धेर सारा है और पानी कम है इस बार चावल धेर सारा है और पानी कम है अब मैं चावल को और पानी को मिलाऊंगा और खाने का प्लेड तयार करूँगा चावल को और पानी की मिलाऊंगा खाने का प्लेड तयार करूँगा तो बेटा इस बार बताओ इस बार बताओ इस बार सब कुछ किस पर डिपेंडे हो गया पानी पे क्योंकि पानी कम है तो बेटा अब क्या होगा अब पानी कह रहा है कि मैं कम मातरा में हूँ यानि कि जब तक मैं चलूंगा तब तक रियक्शन चलेगा जिस दिन में खतम हो जाओंगा रियक्शन भी खतम हो सीमांत कम मातरा में होता है वही तैक करता है कि रियक्शन कि सीमा क्या होगी आपके प्रोड़क्ट का सीमा क्या होगा उसी वहते हैं बेटा सीमांत अभिकारक या सीमांत अभिकरमक सीमांत अभिकरमक तो अब तुम मुझे बताओ कि अगर मैं आपके सामने एक रियक्शन ले लूँ अगर मैं आपके सामने एक रियक्षा लिखता हूँ A और B आपस में रियक्ट करके C और D बना रहे हैं तो बेटा अब अगर अब अगर A कम मातरा में होगा और B ज्यादा मातरे में होगा तो प्रोडक्ट कब तक बनेगा कब तक बनेगा कितने प्रोडक्ट करेगा कोन यह तो चोहें यह जो है लिमिंटीं मातर मॉत चाह लाएग Okay कम भी तो इस बार रियक्षिन कितना होगा उप पहनी बहर करेंगा ओ więजिए भी लिमिटेट मातरा में है लीमिटींग मतलब limited मात्रा में है तो अब ये limit Technology है तो अभी निरधारित करेगा कि कितने उत्पात बनेंगे तो किसी भी reaction में जो कम मात्रा में होता है वही करता है कि reaction बचलेगा किया वोला मैंने ब fenot तो अभी जो प्रश्ण आपके सामने था अभी आपके सामने एक प्रस्ण था कि भाई अब यहां देखो अब यहां पर देखो एए ने विच और एसल दोनों दस-दस ग्राम है तो देखने से ऐसा लगता है कि दोनों दस-दस ग्राम है दोनों तो बराबर मातरा में है जी नहीं यहीं तो कहानी में टूइश आता है बेटा कई बच्चे इसका numerical क्यों नहीं बना पाते कि उनको लगता है ये भी 10 ग्राम है ये भी 10 ग्राम है तो देखने से ऐसा लगता है कि दोनों का बराबर मातरा है पर दोनों बराबर मातरा में नहीं है अब हमको यही तो पता लगाना है कि कि इन दोनों में से कौन सीमांत अभी करमक है क्योंकि पता चलता है कि कौन सा पदार्थ कम मात्रा में है यह मैं आपको अगले क्लास में कराऊंगा तो चले फिर आज क्लास में इतना ही करते हैं बेटा यह बहुत important topic है इस chapter में भले ही numerical ही numerical है आपको पता है इस chapter का ज्यादा सब्सक्राइब नहीं है तीन नंबर या चार नंबर का बस इस chapter से प्रश्ण आता है मोल परिकलपना यानि कि मोल कॉंसेप्ट और रेड़ी सिखा चुका हूं ठीक है तो उसी पर बेज़्ड एक कोशन आपके सामने हैं चले मैं नहीं लिएं बनाएगा अब इसी रीक्षण के उपर ये परसने बने गा ऑच्छा पिछले क्लास में बच्च पूच रहा था कि सर इस रियक्षण केमेसा कोश्चन आएगा किया आपको याद है मैंने आपको पिछले क्लास में जितने भी निमेरिकल करवाय थे वो इस रियक्षन पर आधारित था SCL, NaOH, NaCl और H2 जब मैंने इस रियक्षन पर आधारित आपको निमेरिकल बनवाएं तो मैं एक कमेंट पढ़ रहा था एक बच्चे का मैंने मैं कमेंट पढ़ा कि सर क्या सारे कोशस इसी रियक्षन की ऊपर आएंगे तो जवाब है नहीं आपको एक्जाम में रियक्षन दिया रहेगा केटा लियक्षन थो इक कोई भी सकता ई पर उसके यह जो लॉजिक लगता है कोशन बनाने का तरीक है वह वैसे ही रहेगा तो याद रहे हम अब तक इस को भर कोशन रहे थे अब आपको एक और कोशन जो है आपको दे रहे पर तो सबसे पहले मैंने क्या किया मैंने अँपर एक रिक्ष् ε región लिख अब उसके बाद क्या करोगे मैं बस आपको याद दिला रहा हूं आप पिछले दो क्लास से मोल परिकलपना पढ़ रहे हो उसी पर अधारित मैं आपको यह वाला कोशन करवाता हूं ठीक है तो यह देखो बटा यह मैंने रियक्शन जो है वो लिख दिया है आपको याद है ज जब तीन मोल हाइड्रोजन के साथ रियक्शन करेगा तो दो मोल एमोनिया बनाएगा तो जब भी आपके सामने कोई रियक्शन आता है तो जब भी हमारे सामने कोई रियक्शन आता है तो उस रियक्शन में हर चीज को हम मोल के टम में लेते हैं हर एक चीज को हम मोल के टम मे लेते हैं तो आप ऐसा मग बोलेगा कि एक एंटू है यह तीन एच टू है वो दो एनच 3 है आप ऐसे नहीं बोलेंगे आप कैसे बोलेंगे एक मोल एमोनिया जब 3 मोल हाइडरोजन के साथ रियक्षन करेगा तो 2 मोल जो है एक मोल नाइट्रोजन जब 3 मोल हाइडरोजन के साथ रियक्षन करेगा तो 2 मोल एमोनिया बनाएगा आपको ऐसे बोलना है हर चीज को मोल के टम में लेना है अब क्यों की अब क्यों की यह मोल क करते तसके टम में है तो एक मोल नीट्रोजन के अडू होता है तरी इनटो जिकस्ट पॉइनट id रोटर तो टी 23 हाइड्रोजन के अडू होंगे दो मॉल ऐमोनिया याने कि 2 इन्टू 6.022 10 के पावर में 23 ऐमोनिया के मॉलकिल होंगे तो याद रखना जब एक मॉल में 6.022 होता है तो 3 मॉल में 3 इन्टू 3 गुड़ा 6.022 लिखना पड़ेगा अच्छा जी अब ये एक मॉल नाइट्रोजन है आपको पता है बेटा एक मॉल नाइट्रोजन का दरविमान कितना होता है ये होता है बेटा 28 गराम अब बताओ हाइड्रोजन का दरविमान कितना होता है हाइड्रोजन का दरविमान होता है दो hydrogen है ना तो दो hydrogen का हो गया दो गराम अब क्योंकि यहाँ पर तीन मॉल हाइड्रोजन है तो यह 3 इंटू 2 गराम हो जाएगा यानि कि 6 गराम हो जाएगा तो कोई आपसे पूछेगा कि इस अभिक्रिया में hydrogen कितना गराम उपियोग हो रहा है तो तुम कहोगे 6 गराम आप आप कहोगे 6 ग्राम फिट से रिपीट करता हूं कोई तुमसे पूछेगा इस अभिक्रिया में हाइड्रोजन कितना उप्योग हो रहा था आप बोलेगे 6 ग्राम और एमोनिया कितना होगा तो एक मोल एमोनिया का यह देखिए बेटा यह जो मोल परिकलपना है जो आपने इसका उप्योग कहा कहा होता है इसका अनुप्योग क्या इसका अप्लिकेशन क्या है तो मोल का या मोलो का जो प्रियोग है वो किसी भी विलियन के सांधरता तो सांधरता को ग्यात करने में उसका हेल्प होता है फिर इपिट करता हूं मैं किसी भी विलियन का जो सांधरता ह उसे ग्यात काने के लिए मोलों की जो संख्या होती है या जो मोल होते हैं इनका बहुत important role होता है तो हम already पढ़ चुके हैं बेटा की मोल क्या होता है हम पहले ही ये पढ़ चुके हैं की मोल क्या होता है अब देखेंगे सांधरता को निर्धारित करने में मोल का क्या योगदान है हाला कि पिछले क्लास में मैं बता चुका हूँ कि ये जो सांधरता है वो कितने परकार के होते हैं आपको याद दिलाता हूँ बेटा आपको याद दिलाता हूँ यह जो सांधरता है, वो कुछ इस प्रकार के होते हैं, जैसे की मोल अलता इसके अलावा मोल प्रभाज इसके अलावा नारमलता तो यह देखिए कुल मिलाके जो सांधरता होगा वो चार तरह का होता है क्या कहा बेटा molality, mol fraction और normality और इन सभी सांधरता के परकारों को पढ़ने के लिए आपको mol को समझना बहुत जरूरी है याद रखिए पिछले क्लास में मैं आपको ये बता चुका हूँ कि सांधरता का मतलब क्या होता है पिछले क्लास में मैं आपको ये बता चुका हूँ कि सांधरता याने की concentration का क्या मतलब होता है एक बार याद दिलाता हूँ बेटा concentration याने की सांधरता सांधरता इसका मतलब क्या होता है याद कीजिए याद कीजिए अगर हम एक विलियन मनाते हैं तो आपको तो पता है कि विलियन दो चीजों से मिल करके बनता है एक विलायक और दूसरा विले आप विलायक में विले मिला करके रखते हैं है ना आपको पहले से पता है कि विलियन कैसे बनता है जब हम सौल्वेंट में सौल्यूट को मिलाते हैं तब जाके विलियन तयार होता है याने की सौल्यूशन तयार होता है तो पिछले क्लास में मैं आपको ये बता चुका हूँ कि किसी भी विल्यन में ये जो विले की मातरा होती है उसी को हम सांधरता कहते हैं किसी भी विल्यन में विले की मातरा कितनी होगी उसी को सांधरता कहते हैं और सांधरता को हम अलग-अलग तरीकों से व्यक्त करते हैं, सिर्फ सांधरता को हम अलग-अलग तरीकों से एक्स्प्रेस करते हैं, जैसे कि यह देखें मैं लिखा हुआ है बटा, मोल प्रभाज याने की मोल फ्रेक्शन और नर्मलता याने की नौर्मैलिटी तो आप सब अपने दिमाग में एक बात बिठालो कि सिर्फ सांधरता को व्यक्त करने का ये एक्सप्रेस करने का चार तरीका होता है तो अब एक-एक करके हम इन सभी तरीकों को समझेंगे हाला कि पिछले क्लास में मैं थोड़ा सा मोलरता के बारें बता चुका हूँ पिछले क्लास में मैं मोलरता के बारें बता चुका हूँ पर बेटा वो क्लास खतम होने का टाइम था तो ये पुरा एक्सप्लेन नहीं हो पाया था तो एक काम करते हैं आज के क्लास में मैं यही से फिर दुबारा शुरू करूँगा तो चलिए आज के क्लास में क्या होने वाला है बेटा आज के क्लास में हम ये देखने वाले हैं कि आखिर किसी विल्यन के आखिर किसी विलियन के सांधरता को कितने तरीकों से व्यक्त करते हैं तो आगे बढ़ते हैं बेटा, सबसे पहले बात करते हैं मोलरता की सबसे पहले बात करते हैं मोलरता की हाला कि थोड़ा सा मैं आपको बता चुका था एक बार दुबारा आपको revise करवा देता हूं तो जरा गौर से सुनेंगे बैटा molarta याने की molarity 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 इसे capital M से denote करते हैं तो एक बार मैं आपको याद दिलाता हूं कि अगर कोई आप से पूछता है कि molarta क्या होता है तो जरा उसका मतलब समझ लो molarity का क्या मतलब होता है तो बैटा जब भी आप एक विल्लियन मनाते हैं जब भी आप एक विल्लियन मनाते हैं तो आपको तो पता है कि आप विलायक लेंगे आप विलायक लेते हैं और इसमें मिला देते हैं विले इसमें आप मिला देते हैं विले तो अगर कोई आपसे पूछता है कि मोलर्ता क्या है तो तुम कहना कि एक लीटर विल्यन में मैं आपको सिंपल तरीके से मोलर्ता का परिभाशा कैसे याद रखते हैं वो सिखारो बेटा तो मोलर्ता का परिभाशा कैसे याद रखते हैं तुम कहना किसी भी एक लीटर विल्यन में विले की मोलो की संख्या क्या कहलाएगा मोलर्ता कहलाएगा फिर रिपीट करता हूँ कोई आपसे पूछेगा मोलर्ता क्या है तो तुम कहना एक लीटर विल्यन में आखिर विले के कितने मोल पाए जाएंगे एक लीटर विल्यन में आखिर विले के कितने मोल पाए जाएंगे उसी को हम मोलर्ता कहते हैं और आपको याद होगा इसका सूत्र मैंने आपके लिए तयार किया था मोलर्ता का सूत्र क्या होता है बेटा आपने पिछला क्लास देखा होगा एक बार याद दिलाता हूँ मोलर्ता को हम कैपिटल M से डिनोट करते हैं मोलर्ता का सूत्र होता है विले की मातरा ग्राम में विले की मातरा ग्राम में यहाँ लेते हैं बेटा हम यहाँ लेते हम विले का अडू भार अडु भार ग्राम में और यहां लेते हैं विल्यन का आयतन विल्यन का आयतन लीटर में तो यह देखिए यह है मोलर्ता का सूत्र यह है मोलर्ता का सूत्र जो आपको पिछले क्लास में बताया जा चुका है तो कोई आपसे पूछता है मोलर्ता कैसे ज्याद करोगे तो यह जो सूत्र है इसी क्याधार पर आप मोलर्ता ज्याद कर सकते हैं और बेटा इसी सूत्र में विले के मातर को हम W से डिनोट करते हैं गौर्ड सुनेगा विले की मातर को W से डिनोट करते हैं विले का जो अडु भार है उसको कैपिटल M से डिनोट करते हैं और विलियन के आयतन को कैपिटल V से डिनोट करते हैं तो यू समझ लीजिए ये आपका मोलर्ता का सूत्र है ये जो है ये आपका मोलर्ता का सूत्र है और मोलर्ता का इकाई मोलर्ता का इकाई क्या होता है बैट कि एक लीटर विल्यन में कितना विले का मोल पाया जाएगा विले का कितना मोल पाया जाएगा उसी बोलते हैं मोल अरता एक लीटर विल्यन में विले के कितने मोल उपस्थित होंगे उसी बोलते हैं मोल अरता ठीक है यह पहला यह पहला सांधरता का प्रकार्था मोल अरता पहले स्क्रीन्शॉट ले लीजिए फिर में कहानी को आगे बढ़ाऊंगा स्क्रीन्शॉट लेंगे बेटा ओके चलिए तो अब अब हम दूसरे दूसरे सांध्रता के प्रकार के तरफ चलते हैं बेटा इस बार है मोललता अब ये मोललता क्या होता अब ये मोललता क्या होता गौर सुनेगा समझने के लिए चलिए फिर से मैंने एक बरतन ले लिया और बेटा इस बार is बरतन के अंदर जानते हूं मैंने क्या लिया है मैंने लिया है एक किलोग्राम विलायक याने की solvent और इस बार सुनो मैं क्या पता लगने जा रहा हूं मैं ये पता लगने जा रहा हूं मैं ये पता लगाने जा रहा हूँ कि एक किलोग्राम विलायक में एक किलोग्राम विलायक में आखिर विले की मोलो की संखिया कितनी होगी इसी को आप बोलेंगे बटा मोललता, फरक समझेगा मोललता में क्या था मोललता में क्या था एक लीटर विल्यन, ध्यां सुना, कन्फ्यूज नहीं हो ना, यह जो मोलर्ता होता है, मोलल्ता होता है, नौर्मल्ता होता है, यह एक जैसे सुनने में लगते हैं, गौर सुनना, मोलर्ता, मोलल्ता, नौर्मल्ता, यह ना सिर्फ सुनने में एक जैसे हैं, बलकि इनको इनकी प मोललता और नॉर्मलता में जो बारिक डिफ्रेंस होता है जो बारिक अंतर होता उसी को याद रखना है याद रखिए कई बच्चे तो ऐसा सोचते हैं कि टीचर अगर मोललता बोल रहा है मैं आपको अपना एक व्यक्तिगत एक अनुभव बताता हूं जब एक बार मैं मोललता पढ़ा रहा था मोललता गौर सुनेंगे जब मोललता पढ़ा रहा था और जब दूसरी बार मैंने मोललता शब्द का प्रयोग किया तो एक बच्चा बोल रहे हैं सर आप तुतला रहे हैं कुछ दर पहले आपने मोललता बोला था अब आप गलती से मो तो बैटा यह दोनो अलग अलग शब्द हैं अलग अलग तरीचे हैं सांधरता को व्यक्त करने के तो गौर से सुनेगा मौलर्टा मौलल्टा ये ना सिर्फ बोलने में एक जैसे होते हैं इनकी परिभाशा भी एक जैसी होती है इनका सूत्र भी लगबग एक जैसा होता है इनके numerical भी एक जैसे होते हैं और आप अगर इनमें confused नहीं होना चाहते तो आपको इनके परिभाशा को और सूतर को बहुत ध्यान से देखेंगे तब आपको पता चलेगा इनमें क्या अंतर है और उसके बाद आप इनके सूतर को याद कीजेगा हाला कि अभी सारे सांधरता के परकार को explain करने के बाद इनके बीच क्या difference होता है यह मैं आपको एक बाद जरूर बताऊंगा ताकि आप confused नहीं हो जाएं तो ज़राग गौर से सुनेगा ज़राग गौर सुनेगा अगर मैं मोललता कहता हूं यह मैं समझे न टीचर तुतला रहा है याद रखिए यहाँ बाद चरिये मोललता की तो बटा मोललता और मोललता में क्या फरक है तो यहाँ देखिए मोललता में एक लिटर विल्यन था और उसमें हम मोलो की संख्या ग्याद कर रहे थे और मोललता में एक केजी विलायक है, फरक हैं दोनों में, इसमें हम एक किलो विलायक लेते हैं, तो जब हम एक किलो ग्राम विलायक में विले की मोलों की संख्या ग्याद करते हैं, तो यह मोललता कहलाता है, फरक समझेगा, फरक समझेगा, मोललता में क्या था, मोललता में भी आपने विले के मोल ग्याद किये मोल अरता में भी विले के मोल ग्याद किये पर किसके अंदर एक लिटर विलियन के अंदर और जब आप मोललता पड़ते हैं इसमें भी आप विले के मोल ही ग्याद करोगे इसमें भी आप विले के मोल ही ग्याद करोगे पर किसमें बेटा एक लिटर विलायक म तो ये फरक होता है मुलरता और मुललता, ये सारे जो टर्मिनलोजी हैं इतम एक जैसे हैं, बस हम सांधरता को अलग अलग तरीकों से बस एक्सप्रेस करते हैं, हम सिर्फ सांधरता को अलग अलग तरीकों से व्यक्त करते हैं, कोई कहता है कि मुझे मुलरता अच्छा लगता ह तो मैं सांधरता को मुललता के रूप में व्यक्त करूँगा कोई कहता है मुझे मुललता चलकता है तो मैं सांधरता को मुललता के रूप में व्यक्त करूँगा तो याद रखिए अलग-अलग लोगों ने अलग अलग लोगों ने अलग अलग तरीका अपनाया सांधरता को विव्यक्त करने का और हम इन सभी तरीकों को एक साथ पढ़ेंगे तो चलिए वापस आते हैं तो अब पताईए फिर से रिपीट करता हूं मुललता क्या होता है तो तुम कहोगे इसार मुललता का मतलब होता है 1 kg विलायक में अखिर विले के कितने मॉल उपस्थित होंगे इसे क्या बोलते हैं मुललता अब चलिए काम करते हैं जिस प्रकार कुछ देर पहले आप लोगों ने मोलर्ता का सूत्र देखा था जिस परकार आप लोगों ने मोलर्ता का सूत्र देखा था चलिए अब मैं आप लोगों को मोलर्ता का सूत्र बताता हूँ और मैं चाहता हूँ कि हम मोलर्ता और मोलर्ता दोनों को तुल्ला करते वे पढ़े मैं चाहता हूँ कि मोलर्ता और मोलर्ता को तुल्ला करते वे पढ़ें ताकि आसानी से याद हो जाएगा हमारे एप में या डिस्क्रिप्शन में या टेलिग्राम चनल से आपको मिल जाएगा ठीक है चलो तो अब मैं आपको मोलर्ता का सूत्र बताने जा रहा हूँ पर उससे पहले मैं मोलर्ता और मोलर्ता को तुल्ला करते हुए बताऊँगा ताकि बच्चे कन्फ्यूज ना हो और असानी से आप इसे याद कर सके तो मोलर्ता क्या था, मोलर्ता का मतलभ होता है, विले की मोलो की संख्या, संख्या, जब हम एक लीटर विल्यन के अंदर ग्याद करते हैं, तो मोलर्ता कहलाता है, और वही पर और वही पर अगर आप विले की मोलो की संख्या संख्या एक किलो गराम विलायक में पता करते हो तो फिर वो मोललता कह रहाता है दोनों में समानता क्या है यहां भी आप विले के मोल गयात करोगे यहां भी आप विले के मोल की मातरा गयात करोगे बस फरक क्या है इसमें आप लेते हैं एक लिटर विलियन और इसमें लेते हैं एक किलो गराम विलियन तो दोनों का जो अंतर है उसको साथ साथ लेके चलेंग तो confusion नहीं होगा तो बस जहां सुनेगा अब मोलर्ता का मोलर्ता का सूत्र क्या था मैं तुलना कर रहा हूं गौर सुनेगा तो बेटा मोलर्ता का सूत्र होता है विले की मोलो की संख्या संख्या किसमे एक लिटर विलियन में यानि आपने विलियन का आयतन लिया है तो नीचे क्या लिखोगे विलियन का आयतन विलियन का आयतन वो भी किसमे लिटर में अच्छा अब इस तरफ चले इस तरफ क्या लिखूंगा अब बेटा मुझे मोललता ग्याद करना है तो पता करना है यहां पर ही मुझे पता करना है विले की मोलो की संख्या इस बार यहां पर विले की मोलो की संख्या मैं ग्याद कर रहा था विल्यन के आयतन के अंदर और यहाँ पर मैं विले के मोलो की संख्या ग्याद करूंगा विलायक के दरवेमान के अंदर किलोग्राम मतलब क्या होता है किलोग्राम मतलब क्या होता है दरवेमान तो यहाँ पर हम विलायक के दरवेमान के अंदर विलायक के द्रव्यमान के अंदर मोलो की संख्या ग्याद करेंगे तो नीचे में क्या लिखूंगा यहां लिखा था विल्यन का आयतन यहां लिखूंगा विलायक का द्रव्यमान वो भी किसमे किलोग्राम में तो फरक समझे ले बिटा दोनों एक जैसे शब्द लगते हैं पर अगर बहुत गौर से देखोगे तो अंतर समझ में आएगा तो बस याद रखना मोलारेटी में यानि मोललता में विल्यान का आयतन प्रयोग में आता है और मोललता में विलायक का द्रविमान प्रयोग में आता है अच्छा जी अब इसी सूत्र को अगर मैं आगे बढ़ाओं तो बेटा आप सबको याद होगा आप सबको ये याद होगा कि मोलो की संख्या कैसे ग्याद करते हैं? याद है मोलो की संख्या कैसे ग्याद करते हैं? है जी विले के मोलो की संख्या कैसे ग्याद करते हैं तो आपको याद दिलाता हूं आपको मैं यह याद दिलाता हूं कि कि विले की मोलो की संख्या ग्याद करने तरीका होता है बेटा विले का भार बटे विले का अडू भार ध्यान दिजगा ध्यान दिजगा विले के मोलो की संख्या तो मोल कैसे ग्याद करते हैं विले का भार और विले का अडू भार बाकी नीचे में वही लिखा होगा जो यहाँ पर लिखा होगा है बेटा तो क्या लिखा है नीचे में विलियन का आयतन विलियन का आयतन विलियन का आयतन तो ये है मुललता का सूत्र इसी को और आगे बढ़ाऊं मैं तो बेटा विले के भार को हम W से डिनोट करते हैं विले के अडू भार को M से डिनोट करते हैं और विलियन के आयतन को V से डिनोट क मोलो की संख्या तो बेटा यहाँ पर मोला आपने कैसे निकाला था भार बटे अड़ु भार देख रहे हो मोलो की संख्या आपने कैसे ग्याद की थी भार बटे अड़ु भार तो यहाँ पर भी मोलो की संख्या कैसे ग्याद करोगे भार बटे अड़ु भार तो यहाँ भी से अडू भार यह देखो यह मैं लिख दिया अब इसमें नीचे में क्या लिखा था विल्यान का आयतन वहां क्या लिखोगे विलायक का द्रव्यमान यहां लिखोगे बेटा विलायक का द्रव्यमान तो यह है दोनों के सूत्र में अंतर यह है मुललता का सूत्र वह है मुललता क सूत्र और इसो कैसे लिते हैं शौट में तो फिर से वही बात विले का भार विले का भार यानि कि डबल्यू विले का अडू भार विले का अडू भार यानि यहां पर भी मैं लिखूंगा M लेकिन यहां लिखा है विलाय का दरविमान विलाय का दरविमान होता है उसको भी W से दर्स आते हैं उसको भी W से दर्स आते हैं तो अब इसको कैसे आप रिसॉल्व करोगे तो चलो मैं आपको क्लियर करता हूं जल्दी से बताईए जल्दी से बताईए यहां पर W क्या था विलियन का, यहाँ पर आओ, डबलू क्या है? सेम, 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 डबलू क्या है? विले का भार, M क्या है? विले का अडू भार, और यह वाला डबलू क्या है? यह है विलायक का भार, यह है बेटा विलायक कद्रविमान, यानि विलायक का भार, तो यह देखिए, मैंने आपको मो गलता है क्योंकि ये दोनों एक जैसे टॉपिक हैं तो हम कंफ्यूज ना हो इसलिए तुल्ला करते हुए हम इसको पढ़ेंगे तो एक बार ध्यास इसको देखे बेटा कहीं पर भी डाउट है तो पूछिए एक बार पर इसको ध्यास से आप एब चेक कर लेंगे अब मैं आप बनाते हैं तो अपने आप ये फॉर्मूला हमें याद होने लगता है और साथ हमें निमेरिकल जब बनने लगते हैं तो ये टॉपिक भी हमको अच्छा लगने लगता है मैं क्लियर कर दूं ये सारे जोपिक हैं ये कई लोग थोड़े कंफ्युज होने की वज़ए से कई ल इसले कह रहा हूं क्योंकि अभी मैं स्क्रीन पे आप लोगों का जो आपस आपस में आप जो बाते कर रहे हैं वह देख पा रहा हूं तो बस रिक्वेस्ट करूंगे यह सब ऐसे टॉपिक है अगर आप ध्यान से नहीं देखोगे तो बाद में बहुत परिशान होगा परिशा मैं बेटा अगर एग्जाम में कोशन आ गया आगर एग्जाम में कोशन आ गया कि 10 ग्राम 10 ग्राम ग्लुकोज मैंने 10 ग्राम ग्लुकोज को मैंने 500 ml विल्यन में रखा है तो चलिए मोलर्ता ग्यात कीजिए घरी इक और प्रस्प्रस्थ यसार में तो चलिये मोलर्ता ओपर बैटाउज रखत आइं प्रस्थ करें लगा इसमें विलियन का नहीं ऊता है विलियन का आयतन करोंगे और इस वाले में विलायक का द्रावयमान दिया है तो ग्याद करोगे मोल अलता ग्याद करोगे ठीक है अब चलो सूत्र याद दिलाओं तो यहां हम लेंगे दरवेमान किसका विले का निची आईए आडविक दरवेमान किसका विले का और यहां लेंगे बैटा आयतन किसका विल्यन का किसमे लीटर में यह सूत्र मोल अलता का चलो विले का आडविक दरवयमान कितना होगा ग्लुकोज आपका विले है कोई बताएगा ग्लुकोज का आडविक दरवयमान कितना होता है ग्लुकोज का सूत्र होता है C6, H12, O6 बेटा अगर आप इसका अडू भार निकालेंगे अगर आप इसका अडू भार निकालेंगे कैसे दिखालेंगे carbon का द्रव्यमान होता है 12 गुरित 6 hydrogen कहोता है एक गुडित 12 और oxygen कहोता है 16 गुडित 6 इसको हल करोगे या गता 180 ग्राम तो याद रखना glucose को glucose का अडू भार glucose का अडू भार कितना होता है 180 ग्राम अब यहाँ पर आओ यहाँ पर लिखा है विल्यन का आयतन लीटर में ये सूतर है आपका विल्यन का आयतन लीटर में पर आपके प्रश्ण में विल्यन का आयतन दिया है मिलिलिटर में तो आप क्या करोगे बटा तो ये जो मिलिलिटर में उसको हजार से भागित करोगे तो वो लिटर बन जाएगा मतलब यहाँ पर यह सूतर कुछ ऐसा बन जाएगा दस गुडित हजार, बटे 180 और 500 बस आपको इसको हल करना है हल करते ही आपको इस उधारण का मोललता ग्यात हो जाएगा अब चलो इस तरफ आएं तो इस तरफ अब आपको क्या ग्यात करना है जी इस तरफ मोललता ग्यात करना है चलो सबसे पहले सूतर लिख देता हूँ तो बेटा मोललता का सूतर क्या है विले का द्रवेमान बटे विले का अडूभार गुडित द्रवेमान किसका विलायक का वो भी किसमे किलोग्राम में तो यह है बेटा मुललता का सूत्र चलो इसके सारे value पूट अप करें तो जल्दी बताईए जल्दी बताईए विले के भार कित दया है 10 ग्राम विले कौन है? ग्लुकोस का आर्विक द्रवेमान कितना होता है 180 ग्राम और यहाँ पर लिखा है बेटा विलायक का द्रवेमान किलोग्राम में पर यहाँ पर विलायक का द्रवेमान दिया है ग्राम में ग्राम में तो किलोग्राम में चेंज करने के लिए इसे हजार से गुड़ा करोगे भागित करोगे तो आपका आंसर क्या हो जाएगा दस गुड दिया रहेगा विल्यन का और मोललता ग्याब करते समय आपको द्रवेमान दिया रहेगा विलायक का बस अब इसको हल करेंगे आंसर आपके सामने होगा और अगर मैं इकाई की बात करूं इकाई की तो बेटा मैं बता दू मोललता का इकाई मतलब यूनिट तो इसका इकाई होत प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति-प्रति बस आपको क्या करना है बेटा सही सही डेफिनेशन याद रखना सही सही परिभाश्याद रखना सूत्र याद रखना बागी प्रश्ण आपके सामने आएगा तो आप हल कर लेंगे चलिए इसका एक स्क्रीन शॉट ले जिए फिर कहानी आगे बढ़ाता हूं मैं अभी आप ल यह सूत्र है यह जो प्रश्ण है एक बद ट्राई करो चलो एक बार इस प्ररश्ण को बनाने कुशिज करो आप को इस प्रश्ण में क्या निकारना है बेटा मो लेटा ग्याद करनी प्राई करो मैं भी बनाओंगा मैं भी पिछे पिछे बनाओंगा आप लोग भी बनाओ ट्राइ करो बेटा लोग Mg-OH होल ट्वाइस का पहले आप लोग आणविक दरवेमान पता कर लो किसका Mg-OH होल ट्वाइस का इसका आणविक दरवेमान कैसे पता करो बेटा मैगनीशियम का होता है 24 औक्सीजन का होता है 16 है एक मीनट अच्छ गोरैम होता है 122 ये स offended निकाल सकते चलिए तो इस तरह से आप इसका औबार निकाल सकते चलिए तो मोलारत किजिए मोलारत ग्यात किजिए बताएंगे आपका क्या आणसर आ रहा है इसमें जो आणसर दिया है कलकुलेशन करते हो बेटा यह आएगा 58 अणठावन ग्राम तो अब चलो मोलरता ग्याद करो मोलरता ग्याद करो विले का द्रवयमान विले का आर्विक द्रवयमान विल्लियन का आयतन लेना है वो भी लिटर में चलिए ट्राइ कीजिए मैं भी आपके पिछे-पिछे बना रहा हूं आप भी बनाईए और बताइए आपने भी ऐसा ही किया क्या तो विले का भार दिया है बेटा 18.25 विले एमजी ओएच होल ट्वाइस है इसका अडू भार आपने निका रहा था 58 ग्राम विलियन का आयतन 200 ml है 200 ml है 200 ml है तो यहां ml नहीं लीटर लेना है तो इसको आप क्या करेंगे बटा हजार से भागित दे देंगे आंसर फिर आपके सामने हो कंफर्म करो कि यही आंसर आ र इसका मोलर्ता का चलो आगे बढ़े हैं चलो और इक्जांपल दिखाता हूं चलो इस बार आपको फिर से मोलर्ता ग्याब करना है अब इस बार खुछ से ट्राई करो इस प्रश्ट को खुछ से ट्राई करो मैं भी आपके पीछे-पीछे बनाऊंगा आप पहले बना के का इस कई माइनों में ऐसा लगता कि यारे सिञ्टी नहीं है तो आप इस बिलुकुल मत समंझना इस चेप्टर में आपने इसकोर कर दिया तो बागी चेप्टर अपने आप बन जाएगा, याद रहना यह चैप्टर हर बच्चा नहीं कर पाता यह चैप्टर हर बच्चा नहीं करता अब दस में से अगर तीन बच्चा इस चैप्टर को अच्छे से कर लेता है तो बाकियों के तुलना में आपका स्कूर तो अच्छा होगा ने बेटा तो आप भी स्कूर के बारे में सोचिए ना सिर्फ आपके स्कूल के एक्जाम में बलकि कॉम्पेटिटिव एक्जाम में भी ऐसा बहुत आता है इसलिए थोड़ो ध्यान देंगे हां तो अब चेक करते हैं कि आपने भी ऐसे किया बेटा चार ग्राम एने वेच है एने वेच का अडू भार होता है चालिस ग्राम और विल्लियन का आयता अगे बढ़े अगला एक्जामपल देखते हैं अगला एक्जामपल देखते हैं क्या निकालना है मोलरता यह बहुत इंपोर्टेंट कोशन है इसको एक बढ़ाई करो चलो इसको बढ़ाई कीजिए जब आपसे कोशन बनने लगेंगे ना तो आपका आत्म विश्वास अप बच्चे नहीं बना पाते पर अगर आप बना पा रहे हैं यकीन मानिए अच्छा इस कुराने से अब कोई नहीं रोख सकता बस साथ साथ चलिए और कहीं भी कोई दिक्कत हो तुरंत पूछ लेंगे ठीक है चलिए बनाई बटा इस कोशन को मैं भी पीछे-पीछे आपकी ब और इसका अडू भार याने की M का मान होगा 342 ग्राम इसका अडू भार 342 ग्राम होता है तो द्रवेमान कितना था 3.42 इंटो थाउजेंड अडू भार कितना निकाला आपने 342 और आयतन कितना है बेटा 1000 अजारे मेल बस इतना बता दो क्या आपने भी ऐसा ही कुछ किया है प्लीज बताएंगे शाबाज आगे बढ़ते हैं चलिए अब और धीरे धीरे प्रशन को आगे बढ़ाते हैं अब इस बार फिर मोलर तक प्रशन आ गया इस बार ग्लुकोज है बेटा ग्लुकोज C6 H12O6 देखिए प्लीज ऐसा मस समझ ना कि सर बस कोशन करा रहे हैं कोशन कोशनस बनाना ही इस चैप्टर को पढ़ना है इस चैप्टर में कोशनस को बार बार बनाना ही इस चैप्टर को पढ़ना है तो जीतने ज्यादा कोशनस बनाओगे उतना ही अच्छा आप निपूर्ण होते जाओगे चलिए इस प्रशन को बनाग दिखाईए फटा फटा फ हुब हर लेंगे और इस बार इस बार विलायक का विलायक का किलो ग्राम में भार लेंगे तस प्रस्थे में यह आपका विले और यह आपका विलायक शलिए मुझे आप बना लेंगे बैटा चलो ट्राइब करो मोल न त Orderland याक करते इस बार बढ़ते हैं तो यह मुललता का एक्जामपल था ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं बैटा, अगला फ्रश्ण देखते हैं ओके एक और बहुत important question आ गया इस बार आपको, इस बार आपको मुललता और मुललता दोनों ग्याद करना है इस बार आपको मुलर्ता और मुलल्ता एक साथ एक ही प्रश्ण में ग्याद करना है तो एक काम करते हैं कैसे बनेगा मैं आपको बताता हूँ आप हारा की बनाई लेंगे फिर भी चलो मैं आपको अपने तरफ से बताता हूँ बेटा चलिए तो इस विलियन में मोलर्ता और मोलल्ता दोनों ग्याद करना है ठीक है तो चलिए इस विलियन में क्या बोला है इस विलियन में बोला है बेटा कि 1000 मिलिलिटर विलियन में 10 ग्राम यूरिया घोला गया है अच्छा जी यूरिया का सूतर होता है बेटा NH2CO NH2 ये यूरिया का सूत्र है NH2CO NH2 उससे आप उसका अडुभार निकाल लेंगे अभी के लिए मैं आपको बता देता हूँ यूरिया का अडुभार होता है 60 ग्राम ये होता है 60 ग्राम यूरिया का अडुभार की आवश लगता तो पड़ेगी ही आगे बढ़ते हैं तो चलो कैसे बनाएंगे इसको सबसे पहले बात करते हैं मोलर्ता की तो मोलर्ता के लिए मोलर्ता के लिए आपको पहले वेट याने की दरवेमान चाहिए विले का आर्विक दरवेमान चाहिए विले का और आयतन चाहिए विल्याद का विल्यां का तो ब्हक्ता चलो इसको हल करें चलो करतेए भई बताये विले की मातरा कितनी है 10 गराम कौन सा विले है यूढिया उसका दू भार है 60 और विल्याद का आैक येटण दिया है तन दिया है 1000 ml क्योंकि ml में है तो उपर 1000 लेंगे लिजी आंसर आपके सामने हैं हल करेंगे तो आपको 0.66 six mole per liter आ जाएगा लेकिन अब एक समस्या है अब आपको मोललता ग्याद करना है तो बेटा मोललता ग्याद करने के लिए आपको क्या चाहिए आपको चाहिए विले विले का द्रव्यमान आपको चाहिए विले का अडूभार और यहां पर क्या चाहिए यहां पर आपको चाहिए विलायक कभार विलायक कभार विलायक कभार बेटा इस प्रश्ण में विलायक कभार नहीं दिया है बस विले कभार दिया है विले का भार दिया है, विलायक का भार नहीं दिया है, आपको विल्यन का आयतन दिया है, तो आप मैं कैसे करूँगा, तो देखो इस परश्ट में कुछ दिया हुआ है, क्या विल्यन का घनत्व, घनत्व, अच्छा बेटा, घनत्व को, घनत्व को, हम D से दर्शाते हैं, डे गनत्व याने की डेंसिटी और डेंसिटी के सूत्र क्या होता है डेंसिटी के सूत्र होता है मास बाई वॉल्यूम मास एक मिनट मास बाई वॉल्यूम याने की याने की याने की अगर आपको अगर आपको विल्लियन का घनत्व निकालने बोला जाए तो आप विलियन का भार बटे विलियन का आयतन आपको लेना है इधार सुनो बैटा आपको पता रोचिये कि डेंसिटी का सूत्र होता है भार बटे आयतन घनत्व का सूत्र होता है भार बटे आयतन और बैटा घनत्व किसका दिया है घनत्व किसका दिया है विलियन का घनत्व किसका यह विल्यान का तो भार भी विल्यान का होगा और आयतन भी विल्यान का होगा अरे भाई डेंसिटी के सूत्र होता है मास भाई वाल्यूम घनत्व का सूत्र होता है भार बटे आयतन तो घनत्व अगर विल्यान का है तो दरवेमान भी विल्यान का होगा और आयतन भी विल्या विल्यन का भार कैसे निकालोगे आप विल्यन का भार पूरे विल्यन का भार कैसे निकालोगे सिंपर सा कहानी है विले का भार विलायक का भार मिल गया तो बन जाएगा विल्यन का भार है ना विले का भार विलायक का भार मिल गया तो बन जाएगा विल्यन का भार मैंने कहा कि विले का भार प्लस विलायक का भार का योग करोगे तो विल्यन का भार बन जाएगा बस फिर क्या था परशानी कहां पर है हमें मोललता घ्याद करना है तो मोललता घ्याद करने के लिए विले का भार था कितना 10 गराम विले का 8 है कितना 6 गराम पर एक समस्या है कि आपके पास विलाया कभार नहीं था प्रश्ण में आपके पास विलाया कभार नहीं था तो अब मैं घनत्व के सूत्र से विलाया कभार निकालूंगा और उसको यहाँ पर पुट कर दूँगा कैसे निकालूंगा बेटा तो जल्दी बताओ घरत्व घरत्व किता दिया है एक ग्राम प्रती मिलिलिटर तो घरत्व दिया है एक विले का भार किता है डस ग्राम विलायक का भार आपको निकालना है विलियन का आयतन कितना दिया है जी हजार तो बेटा बस इसको हल करेंगे तो हल करते ही आपको पता चल जाएगा विलायक का भार कितना है तो बेटा तो बेटा कितना हो जाएगा हजार दस और क्या विलायक का भार अब यह इस तरह पाएगा तो हजार में से दस घटा होगे त कितना है बेटा ये नब्वे ग्राम तो अब आपको मिल गया वित नब्वे ग्राम बस इसको यह कर दीजे बस आप इसको पुटाप कर दीजे तो जब भी मեյ्न छाप प्लओ इस बात को जब भी मोलरता और मोललता दोनों एक साथ ग्यात करने को आ जाए तो कनफरम है घनत्व दिया ही रहेगा प्रस्जन में फिर रिपीट करता हूं जब भी जब भी ओ स्वारी बेटा छमा चाहूंगा छमा चाहूंगा ये नौसोन अबबे हैं कि हमाचा हुँगा 990 है जलती से नवले लिग दिया ठाल 2023 है हाँ- कि आप हाँ- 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 900 नवले हैं कर्रेक्ट तरह tutti कि है कि कि एह हाँ मैं क्या बता रहे था मैं यह बता रहे था कि जब भी किसी प्रच्ण में मोलर्ता और मुललता दोनों एक साथ दिया रहेगा जब भी किसी प्रस्ण में मुललता और मुललता एक साथ दिया रहेगा तो बीच में घनत्व जरूर देगा घनत्व मुललता को और मुललता को आपस में जोडता है तो इसको स्क्रीन शॉट लेजिए फिर आगे बढ़ते हैं ठीक है चले अगले प्रश्ण के तरफ चलते हैं अब अगला जो प्रश्ण है वो मोल अंश के उपर है और इसके आगे जाएंगे तो फिर आपको नारमलता के उपर प्रश्ण पूछा जाएगा पर मोल अंश और जो नारमलता होता है ये दोनो थोड़े अलग हैं मोलरता और मोललता से तो आज मैं थोड़ा क्लास जल्दी आपको छोड़ रहा हूँ क्योंकि इन दोनो टॉपिक को समझाने के लिए ज्यान देंगे बेटा मोल प्रभाज मोल प्रभाज और नारमलता यानिकी नौर्मालिटी इसको समझाने के लिए समय थोड़ा जादा लगेगा और अभी उतना समय नहीं बचा है तो प्लीज, अगला क्लास गैप मत करना, हम अगरे क्लास में मोल प्रभाज और और नौर्मलता की प्रश्ने बनाएंगे और समझेंगे या क्या होता है और फिर अंत में मैं आपको इन चारों फेक्टर मुलर्ता, मुलर्ता, नॉर्मल्ता और मोल प्रभाज की बित आपसे सम्मंद क्या है उसके बारे में भी बताऊंगा तो अगला जो क्लास होगा वो भी नुमेरिकल से भरा होगा आज थोड़ा जल्दी छोड़ता हूँ क्योंकि इन टॉपिक को समझाने के समय थोड़ा जादा लगेगा और मेरे एक्च्वल में तुरंद कक्छा बारवी का क्लास का समय हो गया है तो थोड़ा सहयोग करेंगे आ के बारे बढ़ रहे और पिछले दो क्लासस के अंदर आपको याद होगा कि इस तर की चीज़े हमने पहले भी देखी हुई है क्या बटा मुलारेटी आपको याद होगा मुलारेटी मुलारेटी मुलर्ता और मुलल्ता ये दो टॉपिक हमने कवर कर लिया था कुछ कोशंस बच्चों के थे मैं उसको साथ लेते वैं चलूँगा अगर मैं इनके सूत्र आपको दुबारा याद दिलाओं तो एक बार मैं उसको यहाँ पर लिखना चाहूंगा असल में उस सूत्र से ले करके कुछ बच्चों को थोड़ा सा डाउड था क्या था यहां दखेंगे जब मोलारिटी के बारें बात करते हैं मोलर्ता की तो मोलर्ता ज्याद करने क लिए सूत्र क्या था हमारा बताएंगे विले विले का द्राव्यमान बटे विले का विले का आडविक द्राव्यमान और यहां क्या था बेटा आयतन किसका विल्यान का किसका विल्यान का तो यह था मोलर्ता ज्याद करने का सूत्र इसके बाद जब हम लोगने मोललता देख होता था विले का अज़विक द्रवयमान विलेक आडवीक द्रवयमान यहं हम लेते थे विलायक का विलायक का द्रवयमान यह दोसरा आप पिछले class में पता चलता है कि जो सबस्टेंस दिये हैं जो पदार्थ दिये हैं उसमें से कौन सा विले होगा और कौन सा विलायक होगा एक बच्चा जो है कमेंट में लिखा था कि सर हमको कैसे पता चलता है कि किसी प्रश्ण को देख करके कि उसमें कौन विले होगा और कौन विलायक होगा तो उसका तरीका क्या था तो एक बार मैं आपको प्रस्ण याद दिलाता हूं तो बैटा जब भी आपके प्रस्ण में जो घटक आपको दिये रहते हैं उसको देखने के बाद यह कैसे पता चलता है कि विले उसमें क्या है और विलायक क्या है तो हमेशा एक एक यूनिवर्सल ות गूंसेटर इस बात को हमेशा आद रखेंगे जब भी आपको लियन बनाते हैं जब भी आप कोई विल्यन बनाएंगे जब भी आप कोई फिल्यन बनाएंगे तो बैटा हमेशा विलायक की मातरा अधिक पाई जाएगी विलायक уже जो होगा वह उसका जो वääल्यू दिया में अगर आप विले मिलाते हैं और अगर आप ये जानना चाहते हैं कि किसी विल्यन में हम कैसे पहचानते कि विले क्या है तो हमेशा याद रखेंगे विले की जो मातरा होगी वो हमेशा कम पाई जाएगी जब भी आपके सामने कोई प्रस्ट न आ जाए और जिसकी मातरा उसमें कम पाई जाएगी सिधा आप उसको विले कहे देंगे और जिसकी मातरा जादा होगी आप उसको विल्यन भी मान के चल सकते हैं फिर से रिपीट करता हूँ, जिस पदार्त की मातरा कम दीवी होगी, उसको आप विले याने की सॉल्यूट ले करके चलेंगे, और जिसकी मातरा ज्यादा होगी, वो विलायक या विल्यन दोनों हो सकता है, डिपेंड करता है, कोशन में आपको क्या निकालने को बोला है, कैसे मैं जरा समझाता हूँ, आप लोग को, ये डाउड एक बच्चे को था, तो धरा मैं उसको कम्प्रीट कर दूँ, उसके बाद मैं चीजों का आगे बढ़ाऊंगे बेटा, जैसे यहाँ देखो, माल लोग किसी ने प्रश्ट में पूछ दिया, कि दो ग्राम, दो ग्राम मिला दिया, 100 ग्राम जल में, अब में करते हैं, या मललता ग्याद करते हैं, कुछ बच्चों को डाउट आ रहा था इसमें कि हम कैसे सर पहचान पाएंगे, क्या और घ्र काहां पर रखना है, तो गौर सुना बेटा, जिस पदार्थ की मातरा कम होगी, यह देखो, यहाँ दो लिखा हुआ है, और यहाँ पर हजार लिखा हुआ है, यहाँ पर दो लिखा हुआ है, और यहाँ पर सो लिखा हुआ है, तो जिस पदार्थ की मातरा कम होगी, वो विले होगा, जिस का मातरा आपको यहां पर कम दिख रहा है, वो आपका विले होगा, याने की सॉल्यूट होगा, और जो जादा मातरे में होगा, वो विल्यन भी हो सकता है, जो जादा मातरे में होगा, वो विलायक भी हो सकता है, तो इसको याद रखेंगे बेटा, जिस पदार्त की मातरा कम दिहवी हो लिया है उसका अडू भार आपको यहां पर रखना होगा और अंत में बचा यह हिस्सा जो भी बड़ा कॉंटिटी दिया रहेगा जो भी बड़ा कॉंटिटी दिया रहेगा चाहिए वो रखना यहां पर हमेशा छोटा मान रहता है यहां पर हमेशा छोटा मान रहता है और यहां पर हमेशा बड़ा मान रखा जाएगा चाहे वो आयतन हो चाहे वो द्रवे मान हो यहां पर हमेशा बड़ा मान रहेगा और रही बात इसकी तो बेटा आपने जिसको भी विले माना है उसका अडू भार आपको नीचे मिलेना है आपने जिसको भी विलेमाना है उसका अडू भार आपको नीचे लेना है तो ये numericals हमने पिछले class बनाया था आपको याद होगा तो चलो फिर, कहानी को आगे बढ़ाते हैं पिछले class में हमने मुलर्ता और मुललता की प्रस्ट ने बनाये थे अब concentration के terms को आगे बढ़ाते हैं अब आज हम क्या करने वाले हैं आज हम बचे हुए जो सांधरता को व्यक्त करने के तरीके हैं उसको आगे बढ़ाएंगे क्या है बेटा वो? तो यहाँ देखेंगे प्लीज तो अब तक हम लोगों ने पढ़ लिया है मुललता हमने पढ़ लिया है मुललता आज हम पढ़ेंगे नौर्मलता और पढ़ेंगे मुल प्रभाज तो ध्यान दिजेगा अब तक हम लोगों ने मुललता और मुललता कम्प्लीट कर लिया है आज के क्लास में हम नॉर्मलता और मोल प्रभाज इसके बारे में पढ़ेंगे तो बेटा मैंने पिछले क्लास में भी इस बारे में बात किया था कि यह सारे एक जैसे शब्द हैं याद आप लोग को हमने पिछले क्लास में बात किया था कि यह सारे एक जैसे शब्द हैं, लिखने में एक जैसे हैं, बोलने में एक जैसे हैं, इनका सूतर एक जैसा होता है, इनके निमेरिकल एक जैसे होते हैं, इनकी परिभास एक जैसे होती है, और जब एक से ज़्यादा चीजें एक ही तरह का लगें, तो थोड़ा confusion होता है, मैं कि मुलर्ता और मुलर्ता में कैसे फर्क हम करते हैं पिछले क्लास में हम यह discuss कर चुके हैं कि मुलर्ता और मुलर्ता में कैसे फर्क हम तै करते हैं अब आज देखते हैं बेटा कि नार्मल्ता क्या है और नार्मल्ता इन दोनों से कैसे अलग हुआ आज हम नौर्मल्ता के बारे में बात करेंगे और ये देखेंगे कि नौर्मल्ता इन दोनों से कैसे अलग है तो मैं हमेशा की तरह चीज़ों को तूलना करके बताऊंगा ताकि आपको याद करने में आसानी हो, कंफ्यूजन ना हो, तेक काम करते हैं बेटा, चलिए, नौर्म मोलर्ता के साथ तूलना करते हैं पढ़ेंगे तो ये ज्यादा आसानी सी याद होगा, चलो मैं आपको दिखाता हूं बेटा, कैसे इनकी तूलना की जाती है, तो गौर से सुनेगा, पहले बात करते हैं मोलर्ता की, तो आपको याद है मोलर्ता का मतलब क्या था बेटा, या एक लिटर विल्लियन और कोई आपसे पूछता है कि मोलरता क्या होता है तो तुमने क्या जवाब दिया था तुमने बोला था तुमने बोला था कि सर एक लिटर विल्लियन में एक लिटर विल्लियन में विले की मोलो की संख्या ध्यान दिजेगा एक लिटर विल्यन में विले की मोलो की संख्या क्या कहलाता था मोलर्ता ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ एक लिटर विल्यन में विले की मोलो की संख्या मोलर्ता कहलाता है तो अब नौर्मल्ता क्या है तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि नौर्मल्ता क्या होता है बेटा तो अब हम यहाँ पर नौर्मल्ता को लेकर चलेंगे हाँ जी तो please गौर सुनेगा अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि नार्मलता क्या होता है और उसमें और मुलरता में क्या समानता है तो इसको समझेने के लिए सेम तरीका मैं यहाँ पर अपनाऊंगा मैंने यहाँ पर एक बरतान ले लिया बैटा इस बरतान में फिर से मैंने जानते हैं क्या लिया है इस बार फिर से मैंने ले लिया एक लिटर विलियन मैंने क्या ले लिया एक लिटर विलियन और सुनो अभी एक लिटर विलियन है पर वहां आपने क्या ग्याद किया था वहां आपने क्या ग्याद किया था एक लिटर विलियन में विले की मोलो की संख्या और जानते ही यहां क्या ग्यात करेंगे एक लिटर विलियन में विले की तुल्यांक की संख्या यह देखिए कहाँ पर बदलावाया बेटा परिभाशा में कहाँ पर बदलावाया यहाँ पर आपको परिभाशा याद करो और यहाँ पर आप कहरें बेटा तुल्यांको की संख्या ग्याद करो यहाँ पर आप कहरें मोलो की संख्या गयाद करो और यहाँ पर आप कहरें तो अगर आपको परिभाषा याद करना है और आपको क्योंकि ये दोनों एक ही टाइप कलगता है तो आप तुलना करके याद कीजिए आपको ज़्यादा असानी सी याद हुजाएगा मोलो की संख्या ग्यात की जाती है और नॉर्मलता में तुल्यांकों की संख्या ग्यात की जाती है अब यह लिटर विलियन में गौर सुना बेटा जब हम एक लिटर विलियन में मोलो की संख्या ग्याद करते हैं तो बेटा वो मोलरता कहलाता है और एक लिटर विलियन में तुल्यांको की संख्या ग्याद करते हैं तो नौर्मलता कहलाता है अब मोलो की संख्या मैं तो आपको सीखा च परिभाशा है और यह मोलर्ता की परिभाशा है अब चलिए पता लगाते हैं कि इसको ग्यात कैसे करते हैं बेटा तो गौर से देखिएगा गौर से देखेंगे यह बताओ जब हम लोगों ने जब हम लोगों ने मोलर्ता निकाला था तो इसका सूत्र हमने कैसे प्रयोक किया एक बार मैं आद दिल आता हूँ ये था बेटा विले की विले का ध्रव्यमान बटे विले का अडुभार और यहाँ नीचे में क्या था बेटा यहाँ नीचे में था विल्यन का आयतन तो यह है सूत्र मोलरता का और इसी सूत्र को आप ऐसे लिखते हो इसी सूत्र को आप शौट फॉर्म में कम्प्रेस करके ऐसे लेखते हो विले का ध्रव्यमान विले का अडूभार और विलियन का आयतन लीजिये तो ये है मोलर्ता का सूत्र ये आपने पहले भी देखा है ये है मोलर्ता का सूत्र ये आपने पहले भी देखा अब चरवे काम करते हैं नौर्मल्ता का सूत्र कैसे बढ़ेगा मैंने आपको इसका परिभाशा तो बता दिया प्रिकिन नौर्मलता का सूत्रप कैसे बनेगा उसको गौर से देखेगा तो बिटा नौर्मलता को हम capital N से डिनोट करते हैं जो नॉर्मलता होता है उसे capital N से डिनोट करते हैं अब देखना मुलर्ता और नॉर्मलता में कहां पर फरागाता है गोर से देखेगा शुरुआत करते हैं लगभग एक जैसा है आपने उपर में क्या लिखा है विले का द्रव्यमान यहाँ पर बेटा आपने विल्यन का आयतन लिया है यहाँ पर भी आपने विल्यन का आयतन लिया है तो फिर यहाँ पर भी मैं वही लिखूंगा विल्यन का आयतन लेकिन अब प्रस्ण है यहाँ क्या लिखूं अब प्रश्ण है यहाँ पर क्या लिखूँ इसमें लिखे थे अडु भार और इसमें लिखते हैं बेटा इसमें लिखते हैं विले का तुलियांग की भार यहाँ लिखते हैं विले का तुलियांग की भार और सूत्र बनाऊंगा इसे कंप्रेस करूंगा सिंपल फॉर्म में लिखूंगा तिसको ऐसे लिखूंगा बेटा यह देखो विले का द्रवेमान जैसे वहां लिखा हूँ यहां भी वहां लिखूंगा है ना है ना यहां पर यहां पर विल्यान का आयतन ऐसे लिखा हूँ तो यहां भी वहां लिखूंगा पर यहां पर मैंने लिखा था विले का अडू भार विले का अडू भार और यहां लिख रहा हूँ बैटा विले का तुल्यांकी भार को ई से दर्शाते हैं तुल्यांकी भार को ई से दर्शाते हैं और आप किसका तुल्यांकी भार निकार रहे हैं विले का तो आपका सूत्र ऐसे हो जाएगा लीजिए तो अब मैंने आपके सामने नौर्मलता और मुलर्ता दोनों को तुलना करके बता दिया है बेटा और यहां पर हम इसके जब नुमेरिकल बनाएंगे अब बस एक बात आप मुझे बता दो सिर्फ एक बात जब आप मुलर्ता ग्याद करते हो तो बेटा विले का अडू भार निकाल लेते हो ना मुलर्ता ग्याद करते हो वक्त विले का अडू भार निकाल लेते हैं आप बताएंगे मुझे मोलर्ता का सूत्र जब आप लगाते हो मोलर्ता का प्रश्ण जब आप बनाते हो तो यहाँ विले का अडू भार लेते हो और अब यहाँ पर क्या लेना है बटा विले का तुल्यांकी भार अब प्रश्ण ये उड़ता है कि मैं अडू भार तो जानता हूँ क्या होता है अब तुल्यांकी भार क्या होता है अब ये जानना है हाला कि मैं आपको जो पहला क्लास था इस चेप्टर का पहला क्लास वहां में सिखा चुका हूँ कि तुल्यांकी भार कैसे निकालते हैं प्रश्ण बनाने से पहले अब एक चीज जो मेरे दिमाग में चल रहा है कि आखिर तुल्यांकी भार कैसे निकालते हैं हाला कि मैं आप लोगों को बता चुका हूं की तुल्यांकी भार कैसे निकालते हैं चलिए फिर भी एक बार आपको याद दिलाएता हूँ। बहुत आसान है, कोशन्स बनाना बहुत आसान है, आपने पिछले क्लास में मोलर्ता के प्रष्ण बनाए, आज नौरमल्ता के बनाएंगे। बहुत आसानी से आप बना लेगे, बस एक ही चीज आपके सामने आरहा है और वो है तुल्यांकी भार, तो तुल्यांकी भार कैसे निकालते हैं, तुल्यांकी भार कैसे निकालते हैं, आपको याद दिलाता हूं, आपको याद दिलाता हूं कैसे निकालते हैं, सुरेंगे, तो बैटा, तुल्यांकी भार, अगर आप किसी अमलका निकालते हैं, किसी अ एच प्लस आयानों की संख्या कैसे करते हैं याद दिराओं कैसे करते हैं याद दिराओं गौर सुनना अगर किसी ने बोला कि चलिए तु लियां की भार निकालो एच तु एस ओ फोर का अडू भार कितना होता है एस टु तुल्यांकी भार कैसे निकालते हैं, तो बस क्या करना है, जिस पदार्थ का आपको तुल्यांकी भार निकालना होता है, उस पदार्थ का पहले अरू भार ले लो, उसको उसके H प्लस आयन की संख्या से भागित कर दो, तो आपको अपने आप तुल्यांकी भार मिल जाएगा यह हमने पहले किया हुआ है फिर पिचलो एक इleb और दिखात हूँ जैसा किसी ने बोल दिया कि तुल्यांज की भार निकालो एंजी-ओट होल ट्वाइस का कैसे निकालो तो आपने पिछले वह बताएंगे प्लीज अगुटा का उच्छा होल ट्वाइश जब तूटेगा तो कितना निकालेगा तो दो ऑच निकालेगा तो बैटा ये दो एच निकालेगा ये दो निकालेगा ये भागित दो कर देंगे तो इसका तुल्यांकी भार निकल जाएगा तो क्या समझे तुल्यांकी भार निकालना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है बस आपको जिस पदार्त के बारे में परश्ण में दिया होगा उसका अडू भार बटे उसका क्या लेंगे बटा H plus N निकालने की छमता या OH minus N निकालने की छमता तो इससे आप screenshot ले लिए फिर मैं आपको प्रश्ण करवाता हूँ देखते हैं कैसे बनेगा यह ले लेंगे आगे बढ़ते हैं और इसका हम प्रश्ण बनाके देखते हैं ठीक है तो चलो अब मैं आपको एक्जाम्पल दिखाता हूँ देखते हैं कैसे कोशन बनेगा मालो किसी ने कह दिया कि चलिए 20 gram H2SO4 को हमने घोल दिया 500 ml विल्लियन में सुन्हों प्रश्ण का पूच रहा है 20 grammes H2SO4 कोजिए 500 ml विल्लियन में डाला तो चलो नॉर्मलता गंद करो चलो नॉर्मलता અत्र करो तो अभी अभी मैंने आपको normal ताओष तो ज सूत्र बताया है क्या है भाई फिले का दिद्रावेमान वाटे विले का तुलियां की दरावेमान विले के तुल्यां की दरावेमान और यहां लेंगे बैट आयतन विल्यन का तो चले फिर सूत्र में चीजों को रखते हैं आगे बढ़िए विले का दरवयमान किता दिया है बैटा 20 ग्राम 20 ग्राम विले का अडू भार यहाँ पर विले का तूल्यांकी भार किता होगा तो S2S4 का तूल्यांकी भार कैसे निकालेंगे 98 divided by किता बटा 2 ध्यान दिजिए S2S4 का तूल्यांकी भार कैसे निकालेंगे कैसे निकालेंगे तो अडू भार बटे कितने H रिलीस करेगा और आयतन किता दिया है विल्यान का 500 अब फिर वही समस्या यहाँ ML में दिया है और आपको लीटर में लेना है तो उपर आप क्या मल्टिप्लाइ रेंगे भार पिछले क्लास में आपने मोलर्ता बनाया था मोलर्ता, मोलल्ता, सब कुछ तो वैसा ही है बस ये नया हो गया क्या नया हो गया, आज हम नौर्मल्ता देख रहे हैं और नौर्मल्ता में हमको तुल्यांकी भार लेना पड़ता है तो चलिए, इसे स्क्रीन शॉट ले लीजिए फिर हम कुछ वास्तविक प्रस्ट बनाएंगे यहां पर ठीक है प्लीज इसे इसकी शॉट लीजे हाँ बेटा तो नहीं समझ में आएगा फिर ज़र ध्यां सुनेगा ये बात इस चेप्टर की नहीं है एक बात थोड़ा सा समझो कक्षा ग्यारवी में सुरुवात के जो चार पांच चेप्टर हैं आप इस बात को दिमांगे बिठा लो क्लास 11 के सुरुवात के जो चार पांच चेप्टर है वो ऐसे हैं बेटा कि अगर आपने पूरे क्लास में बीच में से एक भी क्लास इसकीप किया तो पूरा चेप्टर आपके लिए जो है पहाड़ बन जाएगा हर दिन का जो लेक्चर होता है हर दिन का जो टॉपिक होता है वो आगे आने वाले टॉपिक को समझ में नहीं आया और आप इसका कारण खुद बता रहे हैं कि आज आपका पहला क्लास है तो बेटा आप प्लीज कभी भी किसी लाइव क्लास बेब एंटर करते हैं तो अगर प्लेलिश्ट चेक कर लो और पुराने वीडियो देख लो और आप अगर यह सोचते कि मैं कभी भी किसी भी चैप्टर में बीच में अचानक एंटर करूंगा और यह जज़ करूं कि क्लास कैसे चल रहा है तो यह इतना आसान रही होगा तो प्लस आपको क्या करना होगा जो रहा है तो चलो मैं आपके साँ ने कुछ इंजामपल रखता ओऊ नियुvos, स्कहित तो चलो मैं आपका सामने कुछ अग्जामपल रखता हूं, ठीक है यह हम लोग करेंगे लेकिन पहले यह प्रशन हम बना लेते हैं चले आपको सामने एक इक्जामपल अगया यह आप मुझयं बनाकर दिखाएं यह मनेकि एक्जामपल आपके सामने रख़ा है यह compat करہें किया करना है आपको इसमें Meganishium हाइड्रोकसाइड का मेगनिस्यम हाइड्रोकसाइड का जो है नारमलता आपको घ्याद करना है Нारमल्क विक्राइड करना ब्लीज जो फूंटेटर नंशी के झाल आपंड घ्याइग तो नॉर मल् dua कर पहले फूंटर पर मैं रिक्वेष्ट करूंगा कि जितने बार आप numerical बनाते हैं उतने बार आपको formula लिखना चाहिए इतने बार लिखो कि आपके जहन में छप जाए वो तो बार-बार आप सूत्र लिखा करो यहां क्या होगा बेटा विले का द्रवेमान यहां क्या लेंगे विले का तुलियांकी भार और यहां क्या लेंगे बेटा आयतन किसका विलें का तो आपका जो solution है चलो आगे बढ़ते हैं तो विले का द्रवेमान किता दिया है बेटा यह दिया है 18.25 ग्राम और कौन सा योगिक है magnesium hydroxide तो magnesium hydroxide का आपको पहले अडू भार लेना है अडू भार लेना है बटे OH की संख्या OH की संख्या और यहां पर क्या लेंगे विल्यान का आयतन 200 ml है तो लीटर में बदलने के लिए हम यहां पर 1000 मल्टिप्लाई कर देंगे यह हो जाए गए बेटा तुलियांग प्रती लीटर चलो ट्राई करो तो इसका अंसर बताएंगे मेरे को कंफर्म करेंगे यही आंसर आ रहा है कि आप लोग कभी ओके तो चले फिर आगे बढ़ते हैं पेटा अगले प्रस्टन के तरफ चलते हैं लीजिए आपके लिए एक दूसरा प्रस्टन क्या करना है बेटा नॉर्मल पाजाद करना है ट्राई किजिए मैं भी आपके पीछे-पीछे बनाओंगा सबने बना लिया कंफर्म करो यह आंसर आया बटा यह आंसर आया बस फटा फट बजी इतना बता दो क्या तुम्हों नहीं किया इसमें क्या इसमें आपने किया है नाइन पॉइंट इंटू थाउजन अपन नाइनटी एट अपन टू और यह हो जाएगा बटा थाउजन बस इतना कंफर्म कर दो ऐसी क्यों होना यह कि होंगे अब सबस्किन आगे बरते हैं अगले फ्रस्क तरफ चलते हैं चलिए अब एक और प्रस्ण आपके लिए मैं लाया है अब यह देखो यह प्रस्ट देखो यह प्रस्ट देखो चलिए फटाफर बनाई इसको भी इसको भी इसको भी बनाई ये कैसे करेंगे बैटा कितना है यहाँ पर एसील का दरविमान 3.65 और एसील का अरू भार होता है अरू भार होता है 36.5 और बैटा एक ही अची निकालेगा एक ही अची निकालेगा तो बटे एक और विल्लियान कायतन कितना है थाउजन बस यह करना है बताईए आपने भी एक किया गुड़ आगे बढ़ते हैं बैटा नेक्ट कोशन इस बार इस बार एक बहुत इंपोर्टेन कोशन है ध्यान से देखो इस प्रश्ण में इस प्रश्ण में आपको इस प्रश्ण में आपको मोलर्ता भी ग्याद करना है और नौर्मलता भी ग्याद करना है कन्फर्म करो किता किता आंसर आएगा आपका चले बनाइए ट्राइ कीजिए इस प्रस्ट में आपको मोलरता भी याद करना है और नॉर्मलता भी आपको बताना है बोल ये क्या होगा बेटा आपनी इस प्रस्ट में देखा आपनी इस प्रस्ट में देखा कि जितना मोलरता आ रहा है जितना मोलरता आ रहा है उतना ही नॉर्मलता भी आएगा क्या मैं ठीक बोर रहो चेक करो जितना मोलरता आ रहा है उतना ही नॉर्मलता भी आएगा क्यों क्यों क्योंकि बेटा क्योंकि यहां पर आपने अड़ू भार लिआ 36.5 और सेल डोलेट यूल दुटी घी हमस्ता सघ्यरे गयाती सब्श्का नाकाइग तो भूरीट दो तो क्या समझे, क्या समझे, HCL के केस में उसका मोलरता और नॉर्मलता एक जैसा है, क्योंकि HCL एक ही ह निकाल सकता है, क्योंकि HCL एक ही ह निकालेगा, और जो एक ह निकालता है, कोई भी ऐसा योगिक, कोई भी ऐसा योगिक, जो जो एक वन, वन एच प्लस निकालेगा, या वन ओएच माइनस आयन निकालेगा उदारान के लिए जैसे कि HCl, HNO3, HClO4, NaOH, KOH, NH4OH तो मैटा कोई भी ऐसा योगिक जो एक ही एची निकालेगा या एक ही ओच निकालेगा उसका मोलरता और नॉर्मलता दोनों एक ही होता है एक ही आता है क्यों वो तो आप देखी चुक्या क्यों होता है चलिए अब एक दूसरा प्रश्ण मुझे बनाके दिखाओ यह मैं आखरी में यह मैं आखरी में आपको स्क्रीन शॉट लेने बोलूँगा इस पेज का भी स्क्रीन शॉट मत लेना इसको लाश्ट मिलेंगे ठीक तो अब इस प्रश्ण को बताओ बेटा यह वाला प्रश्ण बनाके दिखाओ यह मुझे इस बार फिर से आपको आपको मोलर्ता और नॉर्मल्ता मुझे बताना है इस बार प्रश्ण में कौन है इस गफार में है एक साथ जल्दी तो अब आप मुझे एक बाब बताओ इसको आप ऐसे बनाए होगे मैं भी आपके पीछे-पीछे बनाता हूं दस ग्राम है वेले गूड विलियन का अधन दस गर बताब हजार है इसमें मोलारेटी निकालते समय अडू भार लेते हैं तो यह बटन 98 ओके पर जब नॉर्मलता ज्याद करेंगे सब कुछ वैसा ही है सब कुछ वैसा ही है बस इसमें बस इसमें तुल्यांकी भार लेना है और और तो यहां पर तुल्यांकी भार होता है 58 बटे 2 तो उस हिसाब से उस हिसाण से यहां पर आंसर आया यहां पर आंसरां है별 और यहां पर फोड़ा घ्लत दिया हुआ है मैं आपको बतायत है the 0.1 यहां पर आ अर यहां पर आया हूगा यहां पर 0.2 यहां पर 0.2 बस कन्फर्म कर आपका आपका बताएंगे प्लीज यह असर आया क्या यह यह असर आया है तो क्या समझे क्या समझे क्या समझे क्या समझे कि H2SO4 में H2SO4 के केस में केस में आपने यह देखा कि जो मोलरता है वो नौर्मलता के आधा है देख पारे बिटा जो मोलरता है वो नौर्मलता के हाफ है तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ कि कोई भी ऐसा अमल कोई भी ऐसा अमल जो दो एच निकालेगा या कोई भी ऐसा छार जो दो ओएच निकालेगा बेटा बेटा ऐसे उदारान में जैसे कि H2SO4, H2CO3, H2SO3, Mg, OH, होल ट्वाइस, CaOH, होल ट्वाइस, ZnOH, होल ट्वाइस गोष सुना बेटा, कोई भी ऐसा अमल कोई भी ऐसा अमल जो 2H निकालेगा कोई भी ऐसा छार जो 2OH निकालेगा ऐसे में मोलरता जो होता है वो नौर्मलता के आधा होता है तो फिर ऐसे में क्या मैं ये सो सकता हूँ तो क्या मैं ऐसे भी यह सुख सकता हूँ कि कोई भी ऐसा अमल जो 3H निकालेगा या कोई भी ऐसा अमल जो 3OH निकालेगा उदारन देखो जैसे कि तो बेटा जब भी आपके सामने एक्जाम में कोई ऐसा compound आ जाए जो 3H निकालेगा या 3OH निकालेगा बेटा ऐसे ऐसे अवस्था में आप समझ जाना कि जो मोलरता आएगा वो नॉर्मलता बटे 3 होगा यह मैं क्यों सीखा रहा हूँ? जब भी किसी प्रस्ण में मालो ये आगया S3PO4, Phosphoric Acid मालो प्रस्ण में आगया Phosphoric Acid का मोलरता भी ज्याद करो नॉर्मलता भी ज्याद करो तो आपको दोनों को अलग अलग ज्याद करने के आवशक्ता नहीं है आप एक ज्याद करो दूसरा अपने आप निकल जाएगा इस संबंद के माध्यम से तो इस संबंद के माध्यम से आप कोई एक चीज निकालो तो दूसरा अपने आप फटाक से आपके सामें निकल के आज आएगा प्रिस कोपी करेंगे इसको यह स्क्रींशॉट ले लिजे इसका तो अब हम लोग ने मोललता कर लिया मोललता कर लिया अब एक बचा है बेटा एक बचा है मोल प्रभाज चलिए उसको भी कर लेते हैं मोल कंप्लीट कर लेते हैं तो भाई मोल प्रभाज क्या होता है मोल प्रभाज क्या होता है चलिए उसके बारे बात करते हैं लीजिए अब हम आ चुके हैं मोल प्रभाज में यह देखिए एक बचा था उसको भी अब चलो कंप्लीट कर लेते हैं मोल प्रभाज क्या होता है यह सिंपल है मोल प्रभाज यादरना मोलरता हो गया मोललता हो गया नॉर्मलता हो गया अब मोल प्रभाज क्या होता है वो देखेंगे पिटा मोल प्रभाज क्या होता है सुनेंगे असल में इसको समझने के लिए एक उदारन में लेता हूँ अगर किसी ने कहा कि हमारे पास एक विल्यन है यह देखो हमारे पास एक विल्यन है इसमें दो तरह के पदार्थ मिले हुए है मान लो A और B नाम का A और B नाम का दो पदार्थ है और किसी ने कहा चलो A का A का मोल प्रभाज निकालो तो बता दू बेटा मोल प्रभाज को X से दर्साते हैं मोल प्रभाज को X से और किसी ने मुझे बोला कि चलो मोल प्रभाज निकालो A का तो कैसे निकालोगे तो आप इसको लोगे इसको ऐसे लोगे A की मोलो की संख्या संख्या बटे A की मोलो की संख्या प्लस B की मोलो की संख्या क्या समझे बेटा अगर आपको A का मोल प्रभाज निकालना है तो उपर किसको लेंगे उपर लेंगे A के मोलो की संख्या और निचे लेंगे A के मोलो की संख्या और B के मोलो की संख्या तो इसका ये मतलब हुआ ध्यान देना ये जो N लिखा हूँ न N मतलब होता मोल N मतलब होता मोलो की संख्या N मतलब होता मोलो की संख्या तो आपने क्या देखा कि आपको एक्जाम में जिसका भी आप देखो यहाँ पर बोल रहा है A का A का मोल प्रभाज निकालो तो आपको एक्जाम में जिस पदार्थ का मोल प्रभाज निकालने बोलेगा बेटा उस पदार्थ का मोल उपर लेना और नीचे कुल मोलो की संख्या उपर क्या लेंगे, जिसका आपको मोल प्रभाज निकालना है, उसके मोलो की संख्या, और नीचे क्या लोगे, कुल मोलो की संख्या, इस प्रकार से आप किसी भी प्रदार्थ का मोल प्रभाज निकाल सकते हैं, तो मोल प्रभाज का मतलब क्या हुआ, किसी भी विल्लियन में, किसी भी विल्यन में किसी एक पदार्त के मोलो की संख्या कितनी होगी ये उस पदार्त का मोल परभाज कहलाएगा फिर रिपीट करता हूँ किसी भी विल्यन में किसी एक पदार्त के मोल की संख्या क्या होगी उसको बोलते हैं बेटा उस पदार्त का मोल प्रभाज यह परिभाश आपके सामें लिखा हुआ है जो मैंने बताया वही है प्लीज इसका स्क्रीन शॉट ले लेंगे ग्राम अडू किसी प्रश्ण में अगर बोले कर ग्राम अडू निकालो तो मैं आपको बता दू बेटा जब भी किसी प्रश्ण मे ग्राम अडू की संख्या निकालो समझ जाना मोलो की संख्या निकालनी है उसको मोलो को ग्राम अडू की रूप में भी व्यक्त करते हैं तो अगर किसी प्रश्ण में ग्राम अडू निकालो ऐसा बोल देगा न समझ जाना आपको मोलो की संख्या ग्यात करनी है चले काम करें एक उदाहरन बनाते हैं जैसे मालो किसी ने प्रश्ट में पूछ दिया कि 10 ग्राम 10 ग्लुकोज को हमने 50 ग्राम पानी में डाल दिया 10 ग्राम ग्लुकोज को 50 ग्राम पानी में डाल दिया तो चलो ग्लुकोज का मोल प्रभाज ग्याद करो चलो ग्लुकोस का मोल प्रभाज ग्याद करो तो कैसे करोगे बेटा कैसे करोगे यहाँ देखना अगर आपको ग्लुकोस का मोल प्रभाज ग्याद करना है तो उपर किसके मोलो की संख्या लोगे ग्लुकोस का नीचे किसके मोलो की संख्या लोगे ग्लुकोस का प्लस और किसके मोलों की संख्या लोगे जल का याने की वाटर ये है सुत्र मोल प्रभाज निकालने का किसी बदार्थ का अब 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 प्रश्ण ये उठता है कि मोल प्रभाज निकालते वक्त मोलों की संख्या कैसे निकालते हैं मोलो की संख्य निकालते हैं ये मैं आपको बता चुका हूं मैं दरविमान बटे- bounced只 मैं दरविमान बटे-machen ध्रवीमान याने कि अब ये सूत्र कुछ ऐसा हो जाएगा अब ये सूत्र जो है यह कुछ ऐसा हो जाएगा यहां देखना यहां क्या निकालना है आपको ग्लुकोस के मोलों की संख्या तो ऐसे हो बैटा ग्लुकोस का द्रवेमान ग्लुकोस का आडविक द्रवेमान ग्लुकोस का द्रवेमान ग्लुकोस का आडविक द्रवेमान प्लस जल का जल पूरा हल करूंगा तो मेरे सामने क्या आएगा चलो स्टार्ट करो ग्लुकोस का द्रवयमान किता दिया है दस ग्लुकोस का आडविक द्रवयमान कितना होता है एक सवस्थी ग्लुकोस का द्रवयमान कितना होता है दस और उसका आडवी द्रवयमान एक सवस्थी प्लस जल का द्रयावायमान किता दिया है, पचास और जल का आड़विक द्रयावान होता है बेटा 18, बस इसको हल کرना है, हल करने में थोड़ा समय लगेगा , फो zostट says चीज कभी आपको मोल प्रभाज निकालना है बस बेटा आपको उपर में उसके मोल से लेने हैं और नीचे कुल मोलों की संख्या होगी करेक्ट प्लीज को भी कर लेंगे यूज चलो एक भश्टन से दिता हूं आप उचे बनाकर दिखाना एक इग्जांपल देखते हैं वह आप उचे बनाकर दिखाओ तो एक एग्जांपल मैं आपके सामने रखता और उख्यों चली आ बच्शों दिना करेंगे प्रतियक घटक आपको निकालना है बेटा मोल प्रभाज एक काम करो इस प्रश्चन में आप ग्लुकोज का मोल प्रभाज नइकादो प्रभाज निकालो और काफर μας करो कि यहीं यानसर आ रहा है की नहें यागा, अपि पर ग्लो को confirm करेंगे कि वही आंसर आ रहा है कि नहीं इसमें जो दिया हुआ है glucose के Mols वही आ रहा किने मुझे confirm करेंगे बताएंगे तो अब चलिए इस chapter का अब हम आधा से ज्यादा topic cover कर चुके हैं अब इस chapter में कुछ प्रतिसत संगठन अब इस टॉपिक में क्या होता है समझने के लिए पहले मैं आपको एक इग्जामपल दिखाता हूं ठीक है कि अगर आपके सामने माल लीजे कोई अडू आ जाए माल लीजे आपके सामने कोई अडू आ जाए तो उस पूरे अडू में कई परकार के तो मैं ये जानना चाहता हूं कि इस पूरे शक्कर के मॉलेक्यूल में कार्बन का कितना प्रतिसत है मैं ये जानना चाहता हूं कि कार्बन का कितना प्रतिसत है हाइड्रोजन का कितना प्रतिसत है ऑक्सिजन का कितना प्रतिसत है तो आज हम ये देखने वाले हैं कि अगर ए एक अडू को 100% मान के चलूं, तो उस 100% अडू में कार्बन का कितना परसेंट होगा, हाइट्रोजन कितने परसेंट में उपस्थित होगा, ऑक्सिजन कितने परसेंट में उपस्थित होगा, तो गौर सुनेंगे, किसी भी अडू में जो परमाडू पाया जाते हैं, जो एटम संगठन कहते हैं जब हम प्रतियक प्रमाडु का एक अडु के अंदर जितने भी प्रमाडु होते हैं जब हम उनके हिस्से को percentage में चेक करते हैं तो हम कहते हैं क्या निकार रहें बैटा प्रतिशत संगठन तो चलिए आज क्लास में हमें यह सीखना है कि किसी भी मॉलेक्यूल में जितने भी परमाडू होते हैं जितने भी एटम होते हैं उनका कितना कितना परसेंट योगदान रहता है या उनका हिस्सा होता है तो अब उसके लिए उसके लिए पहले हम यहाँ पर एक परिभाशा देख लेते हैं बैटा यह साप सा वे भी होते हुए जितने भी अवे भी तत्व होते हैं या एलिमेंट होते हैं या एटम भी आप कह सकते हैं तो किसी भी योगिक में किसी भी कंपाउंड में किसी भी कंपाउंड में जो एलिमेंट्स होते हैं जो तत्व होते हैं वो कितना परसेंट में भाग लेते हैं या उन एक्जांपल चलिए हम लेके चलते हैं तो यह पहले आप स्क्रीन शॉट ले लिजे फिर मैं आपको इसका एक वास्तविक एक्जांपल दिखाता हूं बेटा स्क्रीन शॉट ले लेंगे इसका कार्बन के हिस्थेदारी कितनी है इस पूरे इस पूरे अडू में हाइड्रोज on p.是 Now we can zwei Кстати अठीन कर्ण कहते हैं परसेंटेश कंपोजीशन हो yep एक फर्माडू भार के आधार पर अपना कितना योग दान देता है उसे हम उस अडू का परसंथेच कंपोजीशन कहते हैं अभी और सांपल को अपने आप समझ जाओंगे теперь is that you can मैं आप लोगों को एक example दिखाता हूँ जैसे माल लिजिए कोई आपसे कहता है कि हम glucose का अडू ले लेते हैं glucose इसका सूतर क्या होता है बटा C6, H12O6 तो अब आपको दिख रहा है कि glucose के अडू में carbon के 6 पर माडू है hydrogen के 12 पर माडू है तो अब तुमको ये बताना है कि glucose के इस अडू में carbon का कितना percent उपस्थीत है oxygen का कितना percent उपस्थीत है कैसे करेंगे बटा? बहुत आसान है यहाँ देखना अगर आप percentage निकालना चाहते है percentage of carbon अगर आप carbon का percentage निकालना चाहते है तो बेटा आप क्या करेंगे आप यहाँ पर लेंगे कार्बन का भार यहाँ पर लेंगे कुल भार गुडित हंड्रेड है जी गुडित हंड्रेड तो कैसे करोगे बेटा चलो बताओ आपके पास कार्बन कितना है कार्बन के कार्बन के एक परमाडू का परमाडू भार किता ह तो कारभन का पर्माडू बाहर होता है 12 और आपके पास कितने करभन है 6 buttons है और लुकोस का पूरे 15 800 गराम यह आपको निकालने आता है यह आपको आपको निकालने आता है गुलुकोस के पूरे अडू का भार ग्लुकोज में कार्बन भी था हाइड्रोजन भी था और ऑक्सिजन भी था लेकिन कार्बन का परसेंटेज कितना है चालीस परसेंट तो इस अडू में आप कहोगे इस अडू में कार्बन का परसेंट है चालीस अच्छा जी चलो ठीक उसी परकार बेटा हम अब निकाल लेते हैं हाइड्रोजन का परसेंटेज तो कैसे करेंगे बेटा हाइड्रोजन का भार कितना होगा एक हाइड्रोजन का ए यहां पर कितना परसेंट आ रहा है है जी 6.66 परसेंटेज आएगा किसका हाइड्रोजन का ठीक उसी परकार ठीक उसी परकार अब आपको परसेंटेज निकालना है बेटा ऑक्सीजन का अब परसेंटेज निकालना ऑक्सीजन का तो अब ऑक्सीजन का परसेंटेज निकालने का दो तरीके है पहला यहां तो पुरा पुरा निकाल जो पुरा पुरा मतलब ओक्सीजन देखो यहां पर कितने का था है यहां पर कितने ओक्सीजन अच्छेँ तो प्पर आप दिर सब्सक्राइब पूरा पूरा भी आप हल कर सकते हैं आप चाहे तो तो यह हो जाएगा बेटा 96 upon 180 into 100 हल करने पर बताए किता परसेंट आएगा तो यह आएगा 53.3% की आसपास तो देखो गौर सुने के करना क्या है आप चाहे तो यहाँ पर आप चाहे तो यहाँ पर कार्बन का परसेंट निक निकालो उसके बाद उसके बाद इन दोनों का जो परसेंटेज है इन दोनों का जो परसेंटेज है उसे एड करके योग करके 100 से माइनस कर देना 100 से अगर आप माइनस करोगे 100 से माइनस करोगे तो परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन निकल जाएगा आप ऐसा भी कर सकते हैं आप आपके पास तीन पर माडू है तो दो का पहले परसेंटेज निकाल लो दो का परसेंटेज निकाल लो फिर उन दोनों का योग करके हंड्रेट से माइनस करोगे तो ऑक्सीजन का परसेंटेज निकल जाएगा अरे भई पूरे अडू में सुरी पूरे अडू में सिर्फ तीन प का परसेंटेज आपको मारूम चल जाएगा आप ऐसा भी कर सकते हैं पर आप चाहें तो तीनों को अलग अलग भी निकाल सकते हैं चलिए इसका स्क्रिंशॉट लिजिए फिर मैं आपको कुछ और प्रश्ण देता हूं बेटा वेट और टोटल वेट में क्या डिफ्रेंस है अब टोटल वेट बोलने से हम पूरे मॉलेक्यूल कर बेट लेकर चल रहे है और सिर्फ वेट बोलने से किसका वेट है वो समझ में नहीं आता चैनल आगे बड़े मैं आपके एक्जामपल देता हूं आप मुझे बनाके बताईए गा ठीक है ओके तो एक काम करते हैं बैटा कौन सा अडू ले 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 इस बारे काम करते हैं एक दूसरा अडू ले ले लेते हैं बैटा अडू है यूरिया यूरिया मैं आपको यूरिया का सूत्र एक बार याद दिला दू यूरिया का सूत्र है बैटा NH2 CO NH2 ये यूरिया का सूत्र है चलिए अब आपको क्या करना है आपको परसेंटेज निकालना है आपको इस यूरिया में नाइट्रोजन का परसेंटेज निकालना है एक बार आपको हाइट्रोजन का परसेंटेज निकालना है एक बार आपको कार्बन का परसेंटेज निकालना है और चलिए यहां पर ऑक्सीजन का परसेंटेर निकाल करके मुझे बताईएजलिय ट्राइकर चलो कि कि यहां सुनों घख लो है यह कोशन कई बच्चे पूछते हैं कि कभी-कभी में भारा मेलें कभी कभी मैं अडू भार लिख कभी मैं अडू द्रवय माल देता हूँ क्या अंतर हैं कई बच्चे यह पूछते हैं कभी मैं कभी कभी मैं मॉलिक्यूलर वेट लिख देता हूँ कभी कभी मैं मॉलिक्यूलर मास लिख देता हूँ भार मतलब वेट और दर्वेमान मतलब मास अब अंतर तो है दोनों में अंतर तो आप फिजिक्स में पढ़े होगे फिजिक्स में आपको वेट और मास दोनों का फरक बताया गया होगा पर मैं आपको बताओं दोनों सेम ही है chemistry में किमेश्ट्री में हम दोनों को similar चलते हैं chemistry ज इसका दरवेमान यहां जितना है चांद पर भी उतना ही होगा इसका द्रवेमान यहां जितना है चांद पर भी उतना ही होगा लेकिन इसका भार यहां जादा है और चांद में इसका भार कम होगा तो जब हम यहां पर और चांद में तूलना करेंगे तो वेट और मास अलग-अलग हो जाएगा पर हम इस वक्त chemistry पढ़ रहे हैं और जब तक हम chemistry पढ़ते रहेंगे चान पर तो नहीं जाएंगे धर्ती में ही रहेंगे तो जब तक आप धर्ती में खड़े हो मास और वेट को एक जैसा लेके चल सकते हो तो चिंता मत करो, कभी वेट लिख दिया कभी मास लिख दिया आप दोनों के एक जैसा मान के चलना कोई दिक्कत नहीं है आप कुछ भी लिखो, आपके नमबर नहीं कर देंगे चिंता ना करो चलिए यह आपने बना लिया तो क्या यह बना लिया गया कंफर्म करेंगे इसका पहले तो अडू भार किता होता है बटा 60 गराम अडू भार किता होता है इसका 60 गराम उसकी अधार पर बताएंगे आप यह होगा यह होगा 28 upon 60 into 100 एक करोगे ना और हाइड्रोजन का हाइड्रोजन का होगा 4 upon 60 in 200 करेक्ट और कार्बन का कार्बन का होगा 12 into 60 upon और और ऑक्सिजन का होगे बिटा 16 upon 60 in 200 अगर अभी आप हल नहीं कर पाए हो अगर आप हल नहीं कर पाए हो तब भी मेरे को लगता है इतना तो करी लिये होगे इतना तो करी लिये होगे तो इसका उतर आएगा 46.66% यह होगा बैटा 6.66% अपना अंसर करेंगे इसके लावा यह होगा 20% के आसपास किसका कार्बन का होगा 20% के आसपास और यह होता है बैटा 26.66% बस जल्दी बताओ कि आपका भी इस मेंसे कुछ तो आया होगा अंसर आगे बढ़े हैं आगे अभी आपने यह देखा कि जब भी आपके सामने कोई अडू आजाए तो उस अडू में परतियेक परमाडू का कितना परसेंटेज हो यह आपने निकाला बैटा अब यह उल्टा हो जाएगा उल्टा कहने का मतलब है उल्टा कहने का मतलब है अब मैं आपको परमाडवों का परसेंटेज दूँगा अब मैं आपको परमाडवों का परसेंटेज दूँगा और उन परसेंटेज के मदद से आपको सूत्र तयार करना है मतब ये बताना है कि आपके पास कौन सा परमाडू है फिर रिपिट करता हूँ अब ये उल्टा होने जा रहा है अब मैं आपको परमाडू का परसेंटेज बताऊंगा और उन परसेंटेज को देखके आपको ये बताना है कि ये सारे परमाडू मिल करके कौन सा अडू तयार क करेंगे तो चलिए यह बहुत इंपोर्टेंट है यह बहुत इंपोर्टेंट है आगे बढ़ते हैं बेटा इस टॉपिक को कहा जाता है मुलानुपाती सूत्र और आण्डविक एक मिजट ना यह दरवेमान लिखा है बटा छमाचा होंगा यह मिस्प्रिंट हो गया है यह सू सूत्र हाँ तो मुलानी पाती सूत्र और दूसरा क्या है बटा आण्डविक सूत्र इसको हम बोलते एंपरीकल फॉर्मूला इसे हम बोलते हम लोग मौलेक्विलर फॉर्मूला और यह टॉपिक गौर सुना यह टॉपिक बहुत इंपोर्टेंट है किस पॉइंट अब यू तो आपके एकजाम में टीचर आपको कभी ने कभी जरूर देगा और जब भी यह टॉपिक एकजाम में आता है तो बेटा यह पांच नंबर में ही आता है यह फाइब मार्क्स में आता है और एक नैक बार आप इस प्रश्ण को जरूर देखेंगे अपने कोश्चन पेपर म पसंद है यह टॉपिक हर टीचर को पसंद में ने देखा है आप चाहे किसी भी स्कुल में पढ़िए इस चैप्टर में बहुत कुछ आपने सीखा है इस चैप्टर में बहुत कुछ आपने सीखा है पर यह एकलौता ऐसा टॉपिक है जो लगभग हर स्कुल में हर टीचर आप होगा है जी तीमाही होगा यह यह वार्शिक होगा अगर यह प्रस्ण आया तो लगभग तैय होता है कि चार नंबर यह पांच नंबर में अब चलो देखते हैं यह एक्चोली है क्या यह एक्चोली है क्या तो अभी अभी कुछ देर पहले मैंने आपको बताया था मैंने आपको बताया था कि अब मैं आप लोगों को परमाड़ों का एतम्स का परसेंटेश दूंगा और उस परसेंटेश को देखके आपको पता करना है अब होता क्या है जब आपके पास कोई अड़ु आता है गौर्सुन्ना तो उस अड़ु के सूत्र को लिखने का या व्यक्त करने का दो तरीका होता है गौर्सुन्ना जब भी आपके सामने कोई अडू आ जाए तो उस अडू को लिखने का या व्यक्त करने का दो तरीका होता है जिसमें से एक तरीके को हम कहते हैं बेटा मुलानुपाति सुत्र और एक को बोलते हैं आडविक सुत्र फिर रिपीट करता हूँ मैंने क्या बोला जब भी आपके सामने कोई अडू आ जाए जब भी आपके सामने कोई अडू आ जाए तो इसे रिप्रेजेंट करने का व्यक्त करने का लिखने का दो तरीका होता है एक तरीके को हम बोलते हैं बेटा एक को बोलते हैं हम लोग empirical formula और दूसरे को कहते हैं molecular formula एक को बोलते हैं मुलानुपाती सूत्र और एक को बोलते हैं पीटा आणविक सूत्र अब इन दोनों में फरक क्या है मैं पहले समझाता हूँ उसके बाद हम परिभाशा में आएंगे पहले मैं आपको इसका मतलब समझा देता हूँ उसके बाद मैं इस परिभाशा को दुबारा आपके सामने रखूँ को ताकि समझने में हमको आसानी हो चलिए मैं आपको example दिखाता हूँ बेटा मैं आपको ने example दिखाता हूँ ठीक है जैसे कि मालो एक molecule है एक molecule है C C2 H6 C2 H6 यह जो molecule आप देख पा रहे हैं इस molecule को अगर मैं एकदम simple form में लिखूँ इस formula को अगर मैं एकदम simple करके लिखूँ तो इसको ऐसे लिखूँ हूँ बेटा C और H3 इसको मैंने आधा कर दिया तो जब भी किसी सूत्र को एकदम simple form में लिखा जाता है एकदम simplest form में लिखा जाता है तो इसी को बोलते हैं बेटा EMPIRICAL EMPIRICAL formula और जब वो सूत्र अपने वास्तविक रूप में होता है जब कोई सूत्र अपने वास्तविक होता है तो वो कहलाता है बेटा molecular formula अब दोनों में फरक क्या है सुनना दोनों में फरक क्या है सुनेंगे गौर सुनना बेटा अब किसी empirical formula को देखके यह नहीं पता चलता कि वो कौन सा योगिक है वो कौन सा compound है लेकिन molecular formula को देखते ही आप बता दोगे molecular formula को देखते ही आप बता दोगे कि वो कौन सा योगिक है यह है इधन यह है इधन यह आप देख पा रहे है न यह बटा इधन तो धान सुनना किसी सूत्र को अगर आप simple form में लिखोगे इस सूत्र को किषी वैलू से डिवाइड करते हो और उसके बाद यह अब और नहीं होगा और आगर भाग नहीं होगा तो कोई भी ऐसा सूत्र जो किसी भी फिगर से डिवाइड ना हो उसी को बोते हैं बेटा एम्परिकल फॉर्मूला और जब तक कोई सूत्र दो से या तीन से भाग हो जाए या डिवाइड हो जाए तो वह मौनिकलर फॉर्मूला है तो यह फरक एम्परिकल फॉर्मूला और चलो मैं आपको एक इग्जामपल और दिखाता हूँ, अब मैं आपको एक इग्जामपल और दिखाता हूँ, जरो गौर से देखना, धहां सुने बेटा, मैं आपको एक इग्जामपल दिखाता हूँ, जैसे कि यह फॉर्मूला है, यहां देखेंगे आपके सामने मैं एक जरा इस सूत्र को देखिए जानते पर इस योगी को क्या बोलते हैं इस योगी को कहते हैं हम इस योगी को कहा जाता है ब्यूटेनोईक एस योगी को बोलते हैं ब्यूटेनोईक इस यह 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 आपके पास कितने कारबन है आपके पास यहाँ पर कितने कारबन है 1, 2, 3, 4 तो carbon है 4 अच्छा जी hydrogen कितना है? 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो hydrogen है beta 8 और oxygen कितना है? 2 यह देखो यह मैंने एक सूत्र तयार कर लिया इस compound का मैंने एक compress करके सूत्र बना लिया अब तुम बताओ क्या यह सूत्र 2 से भाग होगा? क्या यह सूत्र 2 से भाग होगा? हाँ जी होगा अब इसको मैं 2 से अगर भाग कर दूँ अगर मैं इसे 2 से भाग कर दूँ यह मिलेगा beta C2 H4O अब यह 2 से भाग नहीं होगा तो गोर्ष सुनना कोई भी ऐसा सूत्र जो 2 से या 3 से भाग ना हो इसी को बोलते हैं बेटा मुलानुपाती सूत्र याने की एम्परिकल फॉर्मूला और जब भी कोई सूत्र दो से या तीन से या चार से भाग हो जाए तो फिर समझ जाना इस सूत्र को अब क्या नाम देंगे आर्विक सूत्र याने की मौलिकुलर फॉर्मूला तो चलिए अब कुछ ऐसे प्रश्ण आने वाले हैं जिसमें आपको पूछा जाएगा कि चलो बताओ इस योगिक का एम्परिकल फॉर्मूला और मौलिकल फॉर्मूला क्या होगा तो चलो एक बार फिर से मैं आपको रिपीट कर दूँ ये एक कमपाउंड है और ये एक कमपाउंड है तो जल्दी बताओ बेटा ये जो पहला वाला है पहला वाला दो से भागित होगा नीचे वाला दो से भागित नहीं होगा तो जब भी कोई योगिक दो से या तीन से भाग ना हो तो इसको हम बोलते हैं बेटा मुलानू पात सूत्र याने की एंपरीकल फॉर्मूला और ऐसा कोई अडू जो टू से या थ्री से डिवाइड हो जाता हो यह हो जाएगा उसको हम कहते हैं बेटा आडविक सूत्र याने की मॉलेक्यूलार फॉर्मूला अब यहां देखो यहां पर परिभाशा लिखी हुई है एक बार इसको चेक कर लेगे बटा या स्क्रीन्शॉट ले लिजे इसका जो मैंने बताया वही यहां पर लिखा हुआ है ओके तो चलो अब अब मेन मुद्दे पर आते हैं मेन मुद्दे क्या होगा तो चलिए एक बार फिर से वापस एक्जामपल में आता हूं अब आपको मैं क्या देने वाला हूं बेटा अब मैं आपको परमाड़ों का परसेंट दूंगा और उस परसेंट को देखके आपको सूत्र तयार करना है कैसे करोगे चलिए तो अब आपके सामने प् होता है चलिए तो आपके सामने मैं कुछ प्रश्ण देता हूं बेटा चलिए पहला प्रश्ण आपके सामने आ रहा है पहला कोशन आपके सामने आ रहा है बेटा माल लिजे मैंने आपको एक कोशन दे दिया उस कोशन में कार्बन का परसेंट है मा लिजे 40.687 यह बेटा कार्बन का परसेंट ठीक है और अब आपको मैं हाइड्रोजन का परसेंटेज बता जेता हूं हाइड्रोजन का परसेंटेज है 5.085 परसेंट और ऑक्सीजन का परसेंटेज है 54.228 परसेंट तो आपको एक्जाम में ऐसा परसेंटेज दिया रहेगा और इसी परसेंटेज को देख के आपको बताना है कि आपको जो योगिक मिला है उसको सूत्र क्या होगा तो चलिए अब आपको सिखाता हूं मेटा कि अब एक्जाम में आपको परमाडवों का सूत्र दिया हो तो इसको देख के कैसे पता लगाते हैं कि आखिर उस अडू का उस अडू का फॉर्मूला क्या होगा चलो बटा तो रेडी करते हैं गौर से समझेगा इसको जहां समझेंगे सबसे पहले देखो यहां पर क्या लेंगे यहां पर लेंगे अटामिक वेट यहां पर यहां पर परमाडवों का आप अच्छी संख्या यानि हम इसको बोलते हैं बेटा मोल्स भी कहते हैं मोल्स भी कहते हैं यहां लिखा है साध्धारन अनुपात यानि कि हम यहां पर रेश्यो लेंगे रेश्यो और यहां लिखा है बेटा पुणवान शंख कि यान कि हॉल नंबर यहां पने होल नंबर चलो समझते यह सब क्या क्या लिखा है तो जब भी इ lentल में आपको किसी परमारु का पर सेंट दिया रहेगा जितार हो जुड़न पर सेंटेश गैर रहेगा सबसे पहले आपने ये टेबल बना लेना सबसे पहले आप लोग ये टेबल बना लेंगे सबसे पहले आप लोग ये टेबल एक्जाम में बनाएंगे और उसके बाद क्या करना है दिखाता हमें आपको तो चलो बताओ जल्दी बताओ कौन कौन से तत्व है आपके पास आपके दसम लाओ छहे आठ साथ परसेंट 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 हाइड्रोजन का परसेंट किता दिया है यह दिया है बैटा 5.085 परसेंट करेक्ट औक सीजन का परसेंट इस दिया है 54.228 परसेंट तो सबसे पहले आप क्या करेंगे आप यह कॉपी में अपना टेबल बना लेंगे इस टेबल में सबसे पहले तत्वख को लिख लेंगे उसके परसेंट परमाडु भार परमाडु भार तो आप जानते ही बैटा कार्बन का भार कितना होता है 12 गराम यह कैसे निकालते हैं तो इसको निकालने के लिए आपको परसेंट से परमाडू भार को भागित देना है भाग देना है डिवाइड करना है आपको परसेंट से एटामिक वेट को डिवाइड करना है तो देखते हैं क्या होगा देखते हैं क्या होगा यहां पर आईए तो यहा divided by 1 यहां पर 54.228 divided by 16 इसको डिवाइड करेंगे आप इसको डिवाइड तो करी लेंगे मैं थोड़ा समय बचाने के लिए आपको बतायता हूं कि इसको डिवाइड करने पर कितना कितना वैल्लिव आएगा जब इसको डिवाइड करोगे तो यह आएगा 3.390 अभी टाइम बचाने के लिए मैं आपको यह बता दे रहाँ ठीक है इसके बाद इसके बाद इसको डिवाइड करोगे उतना ही आएगा 5.085 इसको डिवाइड करोगे यह करीब आएगा 3.389 तो अब आपको क्या करना है सबसे पहले यह जो मोल्स होते हैं इसको निकालना सिखो तो मोल्स निकालने के लिए हम क्या करते हैं परसेंट डिवाइड बाई एटामिक वेट जो प्रतिसत दिया हुआ है उससे परमाडुभार को भागी दे दिजिए अब आपको ऐसे कुछ वैल्यूस मिल जाएंगे इसके बाद क्या करना है यह जो वैल्यू मिलेंगे इ इन तीनों में जो सबसे चोटा वैल्यू है इन तीनों में जो सबसे चोटा वैल्यू है उससे सबको भाग देना है यानि कि डिवाइड करना है मैंने कहा इन तीनों में जो सबसे चोटा वैल्यू है उससे सबको डिवाइड करेंगे तो इन तीनों में यह वाला सबसे चोट रहा है न तो इससे सबको आपको भाग देना है आप रिसिव भाग देंगी तो ऐसा हो जाएगा 3.390 को आप इससे भाग देंगे 3.389 से आप इसको भाग करेंगे उसके बाद इसको इस वाले को भी 5.085 को भाग देंगे इसको भाग देंगे आप 3.389 से और इसको भी 3.389 को divide करेंगे same 3.389 से तो बस करना क्या होता है सबसे पहले आप प्तिसत को पर्मारु भार से भाग दो और इस तरह के आपको बेलुस मिलेंगे उसकी बात इसमें जो सबसे छोटा वैल्यू होगा उससे सबको डिवाइड करो जैसी सको डिवाइड करो बैटा तो डिवाइड करते ही आपका जो आंसर आएगा वह ऐसा कुछ आएगा वन 1.5 और 1 ऐसा कुछ आएगा तो गौर से सुनना यह जो यह जो वैल्यू आ रहे हैं यह पुरुणांग होने चाहिए यह जो वैल्यू आ रहे हैं यह पुरुणांग संख्या होना चाहिए यह जो वैल्यू आ रहे हैं यह पुरुणांग संख्या होना चाहिए यानि कि होल नहीं है यह 1.5 लिखा है यह होल नंबर नहीं है तो जब भी कोई एक whole नंबर ना हो यान पुरुणां संख्या ना हो तो उस अवस्था में क्या करेंगे इन तीनों को इन तीनों को किसी ऐसे छोटे नंबर से गुड़ा कर दो कि कोई जब पुरुणांक नहीं है, वो भी पुणांग बन जाए, तो बस क्या करेंगे, आपको इन तीनों को, किसी ऐसे छोटे नंबर से गुडा करना है, कि आपको पुणांग मिल जाए, तो अगर मैं तीनों को, अगर मैं तीनों को, दो से, दो से गुडा कर दूँ, तो आपको उत्तर क्या मिलेगा, यह आगा 2, इसको 2 से गुडा करोगे, आएगा 3, इसको 2 से गुडा करोगे, आएगा 2, तो अब देखिए अब यह 3 हो whole number में आ गए यानि कि पुणांख संख्या में आ गए तो याद रखना, इस चरण में इस चरण में जो value होते हैं, वो पुणांख संख्या के रूप में होने चीए याने की होल नंबर में होने चीए और अगर नहीं हुआ तो उसको किसी ऐसे छोटे नंबर से गुड़ा करो कि सारे कि सारे पुर्णांग संख्या बन जाए और अब अब नतीजा क्या हुआ बेटा कार्बन का पुरुणांग संख्या आया दो हाइड्रोजन का पुरुणांग संख्या आया तीन और ऑक्सीजन का पुरुणांग संख्या आया दो इसका मतलब है कि तुम्हें ये जो प्रस्ण के माध्यम से तुम्हें जो योगिक दिया गया है उस योगिक का एंपरीकल फॉर्मुला है आपका योगिक है न इसका एंपरीकल फॉर्मुला है है सी मिनट हां तो यह है बटा कारबन कितना ऐंचका दो हाईड्रोजन कितना तीन और औक्सिजन कितना अधार दो तो यह जो सूत्र बना इसी को बोलेंगे बैटा आप मुलानुपाती सूत्र या फिर empirical formula अब देख सकते हैं यह जो सूत्र है यह 2 से divide नहीं हो रहा है यह सूत्र 2 से भाग नहीं हो रहा है मतलब यह empirical formula यानि कि मुलानुपाती सूत्र है तो बस आपको यही करना है एक बड़ चलो फिर से repeat कर दूँ कैसे करना है बेटा तो आप लोगों को exam में ऐसे percentage दिये रहेंगे carbon का hydrogen का oxygen का और आपको पूछा जाएगा कि इन percentage के माध्यम से चलिए इस योगिक का empirical formula निकालो या molecular formula निकालो तो क्या करोगे सबसे पहले सबसे पहले आप यह table बना लेंगे और जो ये करने बोला वह सबसे पहले प्रतिसत्थ कहँ सबसेसे दिया है उसके बाद परमाडु भार लिख से भाग करदो उसके बाद प्रतिसत्थ कह ह्या कोटे ऐसे वैल्यू से गुड़ा करो कि सब पूर्णांग संख्या बन जाए ऐसा करता ही उत्तर आपके सामने होगा चलिए स्क्रिंशॉट लेंगे बेटा इसक्रिंशॉट लेंगे चलो तब मैं आपके सामने एक प्रश्ण और रखता हूं बेटा वो मुझे बना कर हुआ है सिक्ष्टी वन प्रतिसत आपको हाइड्रोजन का प्रतिसत दिया है 11.88 परसेंट और ऑक्सिजन का परसेंटेश दिया है बेटा टॉन्टी सेवन दसम्ला एक दो परसेंट चलो आप यह मुझे बना कर दिखाओ ट्राइकर चलो तो एक बार मैं भी आपके पीछे- बनाता हूं बेटा इसको आप बनाओगे तो यह तरह को रका होगा कारबन है हाइड्रोजन है और ऑक्सिजन परसेंट क्या दिया है शिस्टी वन 11.88 और यह दिया है बेटा 27.12 परमादुभार कारबन का बारा होता है हाड़ोजन के एक ऑक्सीजन का 16 और चलिए इसको हल करते हैं 61 डिवाइड बाइ 12 11.88 डिवाइड बाइ 1 यह 27.12 डिवाइड बाइ 16 इनको आप जब हल करोगे तो हल करने से यहाँ जो उत्तर आएगा वो ऐसा कुछ आएगा बेटा यह आएगा 5.08 के आसपास यह इतना आएगा यह 1.7 के आसपास और इन सब में सबसे छोटा मान कौन से है यह सबसे छोटा मान है इससे सब को हम भाग दे देंगे तो जैसी आप इन सब को इससे भाग दोगे नतीजा क्या होगा तो 5.08 को आपने भाग दे दिया 1.7 से 11.88 को आपने भाग दे दिया 1.7 से और इसको आपने 1.7 को भी भाग दे दिया 1.7 से देखते हैं नतीज़ा क्या होगा तो जब इसको हाल करेंगे त्याए बाटा ठोट्टन और यह होगा 6.9 तो आप 2.9 को राउंड़ाफ कर सकते हैं जिरूरांडफ करेंगे evnational आपको पसाएगा और यह एक तो चलिए आपको पता चल चुका है कि कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तीनों का जो पूर्णांग संख्या है वो कितनी होगी जिससे आप उसका एंपरिकल फॉर्मुला निकाल सकते हैं ठीक है तो एक बार कंफर्म करेंगे ऐसा ही कुछ हुआ आपने भी बनाया तो अब आपका जो सूत्र है वो क्या बना तो आपका जो सूत्र बना यानिकी एंपरिकल फॉर्मुला एंपरिकल फॉर्मुला आपको क्या बना कार बनाया तीन हाइड्रोजन आया सेवन और ऑक्सीजन आया वन और यह जो फॉर्मुला है यह किसी भी नं यह एंपरी कल फॉर्मुला है तो अब मैं जानं गया कि एंपरी कल फ्ॉर्मुला कैसे निकालते हैं है अब मैं यह को में और आपको एक्जाम में एंप्रिकल फॉर्मा निकाने भूले तो आपको बेटा सब को पता कि कार्बन 54 दिया रहेगा हाइड्रोजन का पर्सेंटेस हो भी और शीजन का पर आपको परसंटेस तो दिया रहेगा और आपको बोलेका चलो कि A एम्परीकल फॉर्मूला ग्याद करो तो एम्परीकल फॉर्मूला कैसे ग्याद करते हैं यह मैं आपको सिखा दिया यह मैं आपको सिखा दिया अब देखते हैं कि आपको अडू सूत्र भी ग्याद करने को बोलेगा तो समझ जाना प्रस्ण में आपको molecular weight यानि कि अडू भार दिया रहेगा जब भी आपकी किसी प्रस्ण में आपको molecular formula निकानले बोलेगा तो confirm है कि आपको molecular weight यानि कि अडू भार दिया रहेगा तो मालो इस प्रस्ण में अडू भार दिया है बेटा 118 ग्राम गौर सुनना इसी प्रस्ण को अब मैं आगे बढ़ा रहा हूँ तो इस प्रस्ण में आपने कारबन का हाइडोजन का और ऑक्सीजन का जो परसेंटेस दिया था उसके माध्यम से आपने सुत्र निकाल लिया मुलानुपाति सुत्र निकाल लिया अब चले अडू सुत्र निकालते हैं तो बटा अडू सुत्र निकालने के लिए आपको एक्जाम में अडू भार दिया हुआ होगा अब इस अडू भार के मदश से आप अडू सुत्र निकाल है यानिकि मुलानुपात्री सूत्र है अब आपको बोला जा रहा है molecular formula यानिकि अडू सूत्र निकालो तो गौर सुनना बेटा अब आपको निकालना है molecular formula तो गौर सुनना यह जो molecular formula होता है ना बेटा यह होता है एंध मल्टीपल ओफ एंपिरीकल फॉर्मूला यह क्या है molecular formula तो गौर सुनना molecular formula जो होता है वह एंध गुरांक होता है किसके empirical formula के अब बेटा यह इसको एंध फेक्टर भी बोलते हैं इसको ना एंध फेक्टर है अगर आपको यह पता चाल जाए कि एंध फेक्टर कितना है तो बेटा उसको एंपिरीकल फॉर्मूला से गुड़ा करते ही आपको molecular formula मिल जाएगा अब बस इस बात की दे दी है कि हमें यह पता चाल जाए कि एंध कैसे निकालते हैं तो गौर से सुनेगा पैटा गौर सुनेंगे एंध निकालने का तरीका होता है एंध निकालने का तरीका होता है अडू भार याने की molecular weight बटे मुलानुपाती भार याने की एंपिरीकल वेट चलो यहां सुनो एन कैसे निकालते हैं तो बटे मुलानुपाती भार अब मुझी यह बताओ यह कौन सा सूत्र है यह है मुलानुपाती सूत्र यह है मुलानुपाती सूत्र तो बेटा इसका जो भार होगा इसी को आप मुलानुपाती भार बोलेंगे चल मुलानुपाती भार कितना होगा कितना होगा चलो बताओ कितना होगा बताइए तो कार्बन है तीन हाइड्रोजन है साथ और ऑक्सीजन है एक इसको हल करोगे जैसे इसको हल करोगे बिटना तो आपका जो आंसर है वो आएगा 59 तो चलो आपको मालूम चल गया कि मुलानुपा चीए अडू भार चीए अभी देखो आपके प्रश्ण में आपके प्रश्ण में अडू भार दिया है कितना 188 ग्राम यह हमें सब दिया रहता है यह हमें सब दिया रहता है तो बैटा यह आपका जो अडू भार है वह 188 ग्राम इसको हल करेंगे हल करने पर यह दो किया सपास फॉर्मूला क्या है अपका EMPRICLE C3H70 अब चलो बताओ मॉलेक्लर फॉर्मूला क्या होगा दोसे गुड़ा किजिए इसको यह हो जाएगा 6 114 टू तो यह बेटा मॉलेक्लर फॉर्मूला यह है molecular formula तो याद रखना जब भी किसी प्रश्ण में बोलेगा ना की की अडू सुत्र निकालो याने की अब इस चेप्टर में मौलेकोलर फॉर्मीला निकालो तो बस आपको n पता होना चीए n n और n कैसे निकालते है तो मैं आपको बताती हम इस प्रकार से हम एट्डव फ्रकार से निकाला जाता है तो अडूँ भार परश्ण बस एक क्लास अब आपको और बचा है बेटा परसो वाले क्लास में ये चेप्टर जो है वो complete हो जाएगा परसो वाले क्लास में ये चेप्टर है वो पूरा complete हो जाएगा ये आपके पूरे syllabus का सबसे छोटा चेप्टर था ये आपके पूरे syllabus का सबसे छोटा चेप्टर है और जादा conceptual नी था सिप numerical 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 पर अब जो चैप्टर चालू होंगे वह बहुत important और बहुत ज्यादा theoretical होंगे और असल में chemistry जो होता है असल में chemistry होता है वो अब उसके बाद वाले चैप्टर में आपको पढ़ने को मिलेगा पर इससे पहले इससे पहले कि मैं अगले class में जाओं कुछ बाते आप समझ लीजिए अभी मैं आपका comment देख रहा था आपनों लगातार एक दूसरे से बात कर ले हैं तो बेटा कुछ चीजों समझ लीजिए कि class 11 का जो syllabus है वो बहुत बड़ा होता है कुछ बातों को आप जान लीजिए मुझे नहीं पता आप कितना किस हद तक आप मेरी बात को मानेंगे या importance देंगे मुझे नहीं पता पर मुझे लगता है कि दो बच्चे भी अगर सुन र हुआ या आपका class 12 कैसा चल रहा है अगर कोई भी बच्चा ये कहता ही class 12 कासी लिबस अच्छा नहीं है या class 12 हमारा अच्छा नहीं चल रहा है तो समझ जाना बेटा उसके class 11 में बहुत सारी गलतिया की हैं आप एक दम ध्यान दीजिए आप आपस में बात मत कीजिए बेट क्लास 11 बहुत कठीन है अगर आप ध्यान नहीं दे पाए सारे class अटेंड नहीं कर पाए और सही सही सिक्छा अगर आपको नहीं मिली आप बहुत मुश्किल में आ जाएंगे बहुत तकलीफ में आ जाएंगे कई बच्चे जो गाओ देहात में होते हैं बेटा उनको तो अच 21 सी पास मिली हो जब अपका क्लास 11 अगर आफ कं स्वेर करने से doctrine 12 सकता तो अगरे अज़ा और चलके आपको बडए वड़े उग्जाम यग्जाम ने रिकुेश्टे जो खरता हो मिलाब में आपस में लगे रहते हो तो यह जो आपस में बात कर रहे हो एकदम साउधान हो जाईए कि आप तकलीफ में आने वाले हैं आप प्रॉब्लम में आ जाएंगे क्लास 11 बहुत है अभी तक सीलेबस छोटा था अब जब ग्यारवी में आओगे किमेश्ट्री वाष्ट हो जाएगा मैट्स वाष्ट हो जाएगा फिजिक्स बहुत बड़ा हो जाएगा और तीन-तीन सब्जेक्ट को एक साथ पढ़ना और साथ साथ चलना असान नहीं होता तो क्लास गैप मत कीजे हरे क्लास को ध्यां से सुनिए यह आपके लिए ही बताया जा रहा है हमको बहुत अच्छा लगेगा मैं आप इसे किसी बच्चे को नहीं जानता पर सोचिए अगर आप अच्छा स्कोर करेंगे और आप उस दिन बस याद करेंगे कि हाँ सर ने हमको पढ़ाया था साथ उसके वज़े से कुछ हद तक हमने अच्छा स्कोर कर पाया हम को बहुत अच्छा लगेगा तो इसलिए मैं चाहिए कि मेरे बच्चे ना सिर्फ कछा 11 में बलकि 12 भी अच्छा स्कोर करें किसी अच्छे एक्जाम को फाइट करें और किसी अच्छे कॉलिश तक पहुचे और अच्छा जॉब पा सके तो आप हमारे साथ चलेंगे तो आप चैप्टर चालू होगा वह ज्यादा इंपॉर्टेंट रहें तो चले फिर यह जो केमिकल रियक्षन होते हैं केमेश्ट्री में जो केमिकल रियक्षन होते हैं जहां सुनेंगे केमेश्ट्री में जब कोई केमिकल रियक्षन होता है या कोई अभिक्रिया होता है तो उस यह जो आज टॉपिक आप पढ़ने वाले हैं इस टॉपिक में हम यह सीखेंगे कि जब भी कोई रियक्षन होता है जैसे माल लो कि एक जैसे माल लिजे कि सपोर्ज हमने कोई भी एक रियक्षन लिक लिए बेटा जैसे मालो मैंने ए और बी को आपस में रियक्ट करवाया और में भी बना दिया तो आज के लास में यह सीखने वाले हैं कि जब अलग अलग परमाडू आपस में मिलके एक अडू तयार करते हैं तो जब भी कोई रियक्षन हो रहा होता है केमेस्ट्री में जब भी कोई रियक्षन होता है तो उस रियक्षन के दौरान इन परमाडवों क या अडवों के जो दरवेमान होते हैं उनमें आपसी संबंद जो होता है वो बहुत ही चमतकारी होता है बहुत ही खास संबंद पाएगा इनके बीच में जब एक परमाड़ू दूसरे परमाड़ू से रियक्शन करता है तो इसका जो दरवेमान है उनके बीच में एक खास तर जो संबंध है उसमें क्या नया देखने को मिलेगा आज बहुत इंपॉरेंट टॉपिक होगा ज़र गौर सुनेगा बैटा तो चलिए रसायनिक संयोग के कुछ कुछ बहुत ही बहतरी नियम दिये गए हैं हाला कि इनमें आगे चलते कुछ अपवाद भी हमें देखने को मिले पर याद रखना आज क्लास में हम रसायनिक जो संयोग होते हैं जो रियक्शन्स होते हैं उनमें कुछ नियम लगाए गया है हुआ क्या जब साइंस आगे बढ़ रहा था केमेश्ट्री आगे बढ़ रहा था तो कई साइंटिस्टों ने कई साइंटिस्टों ने कई प्रकार के अभिक्रियाय या रियक्शन्स किये हाल उनके दरवेमान के ऊपर काम करना बहुत बाद में शुरू हुआ और जब लोगों ने अभिक्रियाओं में जो परमाडू या अडू शामिल होते हैं उनके दरवेमान पर रिसर्च करना चालू किया अध्यान करना चालू किया तो उन्हों ने ये पाया कि हर रियक्षन के होने से परमाडू या अडू में जो दरवेमान होते हैं उनमें आपसी संबंद कुछ खास संबंद पाए जाते हैं तो कुछ साइंटिस्टों ने कुछ साइंटिस्टों ने इन परमाडू के दरवेमान के बीच में जो सम्मंद होते हैं उसको समझाने की कोशिस की चले देखते हैं बेटा सबसे पहले हम आपके सामने लाते हैं पहला जो नियम है वो है पहला जो नियम आपके सामने आ रहे है वो है दरवेमान का सरक्षण का नियम अलग-अलग साइंटिस्टों ने अल competitive exam के लिए क्या ज्यादा फोकस करना है इसकूल के लिए क्या ज्यादा फोकस करना है पढ़ना हमको सब कुछ है लेकिन अगर आप इसकूल के लिए बारे में बात करें तो यह जो आज का जो क्लास है आज के क्लास में जो कुछ आपको बताया जाएगा यह सब यह सब इसकूल क इस नियम को हम कहते हैं इसनियम को कहते बट़ वर लाओ लॉफ न अ मश्रक किन्जरवेशन स्वाफ मास लॉफ अब देखते हैं इस थ्योरी में इस नियम में क्या बताया गया तो अब मैं आपके सामने मैं एक एक्जामपल रखता हूं मैं आपके सामने एक एक्जामपल रखता हूं गौर से सुनना बेटा मैंने एक बड़ा सा बरतन ले लिया इस बरतन के अंदर मैंने एक योगिक ले लिया देखो इस बरतन के अंदर मैंने एक योगिक ले लिया CACO3 CACO3 और जानते हैं इसका दरवेमान कितना होता है इसका दरवेमान होता है 100 100 ग्राम केलसियम का 40, कारबन का 12 औक्सीजन का 16, गुडित 3 जब इसका आप दरवेमान निकालेंगे तो यह आएगा 100 ग्राम अब देखना क्या होता है मैंने यहाँ पर एक वजन नापने के लिए एक मसीन लगा दी है यह देखो यहाँ पर वजन नापने के लिए मैंने एक मसीन लगा दी है और इसको मैंने उपर लटका दिया है इसको मैंने उपर जो है वो लटका दी तो यह पूरा का पूरा ये पूरा का पूरा जो बरतन है वो हवा में लटक रहा है ये पूरा का पूरा जो बरतन है ये हवा में लटक रहा है मान लिजे इसको मैंने यूँ हवा में लटका दिया है और बीच में वजन नापने के लिए मैंने एक मसीन लगा दी हुए है अब देखना क्या होता है? मैंने क्या देखा? इस वक्त इस बरतन के अंदर सिर्फ एक ही योगीक है क्या है बटा? CaCO3 और CaCO3 का दिरवेमान कितना होता है? 100 ग्राम, अब देखना क्या होता है? अब आपको पता है कि अगर आप इस बरतन को अगर आप इस कंटेनर को नीचे से गर्म करोगे तो गर्म करने से CCO3 तूटने लगता है और तूट करके ये बन जाता है बेटा C-A-O और बन जाता है C-A-O और C-A-O और C-A-O-2 अब मैंने क्या देखा कि जैसी मैंने इस बरतन को गर्म करना शुरू किया तो C-A-C-O-3 जो है वो तूटने लगा तूटने लगा और क्या बनने लगा C-A-O और C-A-O-2 एक समय ऐसा आएगा कि सारा का सारा C-A-C-O-3 डिकमपोस हो जाएगा तूट जाएगा और तूट के क् शुरू में आपके पास क्या था C-A-C-O-3 ये दोनों आपके पास नहीं था पर जब आपने गर्म करना चालू किया तो Ce-A-C-O-3 जो है वो विखडित होने लगा उसका विखंड़न होने लगा वो डिकमपोस होने लगा और धीरे-धीरे C-A-C-O-3 क्या बनने लगा C-A-O और CO2 एक समय ऐसा आएगा कि सारा का सारा CACO3 क्या बन चुका होगा CA और CO2 अब देखते हैं कि reaction चालू होने से पहले reaction चालू होने से पहले इस बरतन के अंदर जो आपने पदार्थ लिया हुआ है उसका द्रवेमान कितना था 100 ग्राम अब देखते हैं कि जब reaction चालू होगा और एक समय के बाद reaction खतम हो जाएगा तो reaction खतम होने के बाद reaction खतम होने के बाद द्रवेमान में क्या बद लावाएगा तो यहाँ सुनना बेटा यहाँ पर CO2 का द्रवेमान होता है 44 ग्राम और CAO का होता है बेटा 56 ग्राम और अगर आप इन दोनों का योग करोगे तो यह भी आएगा बेटा 100 ग्राम तो क्या समझे क्या समझे यहाँ जो वजन आपने के लिए आपने ये मिटर लगाया है इसका जो काटा है वो हीलेगा भी नहीं क्यों क्योंकि reaction हो गया लेकिन कुल द्रवेमान में कोई बदलाव नहीं आया अभी क्रिया होने से पहले भी अंदर का द्रवेमान 100 ग्राम था रियक्शन होने के बाद भी अंदर का द्रवेमान 100 ग्राम है तो कुल मिला के कहानी यह है कि जब भी हम कोई reaction करते हैं तो reaction से पहले और reaction होने के बाद जो द्रवेमान होता है वो इस्थिर रहता है इसी नियम को पुल ब्रतर नाकेश्टर सब्सक्राइब जरेंव लाफ कन्जर्बीशन ओफ मास् तो यह लॉह कहता है कि रियक्षण होने से पहले प्रेशन होने के बाद किल द्रवक्रावियमान होता है वह इस्थिर रहता है उसमें नहीं आता आप एक काम कीजिए इसका एक स्क्रीन शॉट ले लिजे फिर मैं और एक्जांपल दिखाता हूं बैटा इसका स्क्रीन शॉट ले लिजे प्लीज फिर मैं और एक्जांपल आपके सामने रखता हूँ आपको ना एक एकजामपल और दिखाता हूँ बैटा इसी का अब मैं आपको एक एकजामपल जो है और आपके सामने रखता हूँ यहां देखो आपको पता है जब हम मीथेन का कमबशन करते हैं यानि मीथेन को जलाते हैं तो कौन सी अभी क्रिया होती है तो बैटा मीथेन यानि कि CH4 को जब जलाया जाता है तो हम यह रियक्शन लिखते हैं 2O2 gives CO2 plus 2H2O यह देखिए यह है रियक्शन मीथेन को जलाने का चलो एक काम करते हैं अब हम रियक्शन के पहले और रियक्शन के बाद जो द्रवेमान है उसकी गढ़ना करते हैं तो चलो देखते हैं बैटा यहाँ पर CH4 का वजन होता है 17 ग्राम यह ऑक्सीजन को होता है 32 ग्राम और ऑक्सीजन कितने बार है दो बार पर छीओं सिश्थ्याट को होता है चमालीजगराम जल का जल का होता है 18 ग्राम और वह दो बार है अब तो मुझे बताओ कि रियक्षन होने से पहले कुल वजन कितना था इस रियक्षन का और प्यास के बाद कुल वजन कीटना इशाइंगे आप इंका योग कर देंगे अगर आप इनका योग कर देंगे जल्दी बता रिशाय से पहले और रिशाय के बाद क्या दरीमान सेम है और अगर सेम्हें तो कितना है जल्दी पताईए मुझे गर्णा करके, गर्णा कीजिए इसका, कितार है बेटा? 80, correct, इस तरफ भी आप देखेंगे कि वजन जो है 80 गराम है और इस तरफ भी वजन जो है 80 गराम है, तो बेटा ये जो नियम है, law of conservation of mass, ये नियम कहता है कि reaction से पहले और reaction के बाद जो कुल दर वेमान होता है, वो हमें सा इस्थिर रहता है, पर बेटा, ये जो नियम आप पढ़ रहे हैं, ये बहुत पहले दिया गया था, और इस नियम के कुछ अपवाद भी हैं, तो अध्यान देना ये जितने नियम बताय जा रहे हैं, ये बहुत सुरुवाती दौर में दिये गए नियम है, आप ये मसमझ ना कि हर रियक्षन में, हर रियक्षन में ये नियम काम करता है, तो सभी रियक्षन में नियम काम नी करता है, लेकिन लेकिन जिन लोगों ने इस कॉंसेप्ट काम किया, उन्होंने बताया कि हमने बहुत सारे एक्जामपल देखे हैं, कुछ साइंट में आप देखेंगे कि ऐसा होगा पर सभी रियक्शन में नहीं होता है अभी क्योंकि यह सुरुवाती नियम था तो इसमें अपवाद होना बिल्कुल सुभाविक है तो आप अपवाद पर ध्यान नहीं देंगे हम यह देखेंगे कि इन साइंटिस्टों का योगदान क्या था इन्होंने क्या बताया किसी रसायनिक अभिक्रिया के बारे में तो हम अभी अपवाद के बारे में बात नहीं करेंगे हम बात करेंगे कि इन्होंने जो इतना बड़ा योगदान दिया है उन्होंने अपने समय में जब साइंस बहु यह था द्रमान का सरक्षड का नियम अब आगे बढ़ते हैं अगले नियम तरफ चलते हैं अब दूसरा है दूसरा है इस तिर अनुपात का नियम इसको हम बोलते हैं बैटा इसको हम बोलते हैं लॉफ गौर सुनना जब भी परमाडवों से मिलके कोई अडू बनता है गौर से सुनना इस नियम में क्या बताया गया इसमें बताया गया कि जब भी परमाडवों से मिलके कोई अडू बनता है तो उस अडू में जो परमाडवों का दरवेमान का जो अनुपात होगा वो हमेशा लिए फिक्स रहेगा वो कभी बदलेगा नहीं वो कभी बदलेगा नहीं मैं समझाता हूं मैंने क्या देखा कि मैंने लकड़ी मैंने लकड़ी को जलाया मैंने क्या देखा बेटा मैंने लकड़ी को जलाया तो लकड़ी को जलाने से एक सफेद रंग का धुवा निकल रहा था लकडी को जलाने से एक सफिद रंग का धुवा निकल रहा था जिसमें कार्बन था और ऑक्सिजन था उस गैस में उस गैस में कार्बन था और ऑक्सिजन था और बाद में जब हम गोंने चेक किया साइंटिस्टों ने चेक किया तो पाया कि उस gas का suit रथा CO2 उस gas का suit रथा CO2 उसके बाद मैंने किसी और चीज को जलाया जैसे माल लीचे ने culture जलाया फिर मैंने culture जलाया जानते हैं जब मैंने culture को जलाया तो culture को जलाने से भी एक सफेद रंग का धुवा निकल रहा था और इस धुए में भी carbon और oxygen था और जब मैंने इस धुए में carbon और oxygen को check किया तो मैंने same अनुपात पाया मैंने same अनुपात पाया यानि कि यहां भी जो gas निकल रहा था उसमें carbon और oxygen मिलके CO2 भी बना रहे थे तो बेटा आप CO2 चाहिए किसी भी तरीके से बनाओ गौर सुनना आप CO2 यानि carbon dioxide किसी भी तरीके से बनाओ आप एक चीज समान पाओगे माल लिजिए मैंने यहाँ पर किसी और चीज को जलाया भई आप दुनिया का कोई भी चीज जलाओ बेटा अगर वहाँ सफेद रंग का धुवा निकल रहा है अगर वहाँ सफेद रंग का धुवा निकल रहा है तो लगभग तय है कि उस धुवे में carbon होगा और oxygen होगा और जब carbon और oxygen को मिला के क्या सूत्र बना ये चेक करोगे मतलब उस धुए का सूत्र पता करोगे तो पाओगे कि वो CO2 होगा तो अब तुम बताओ जब लकडी को आपने जलाया था जब आपने लकडी को जलाया था तो उस समय जो गैस बना उस गैस में कारबन का दरवे मान कितना है बेटा 12 और ऑक्सीजन किता है बेटा 32 कितना है 12 और 32 फिर जब तुमने कोईला जलाया तो कोईले को जलाने से जो गैस बना उस गैस में कारबन का दरवे मान किता था बेटा 12 और ऑक्सीजन दरवे मान किता था 32 फिर उसके बाद मैंने किसी और चीज को जलाया उसको जलाने से भी एक गैस निकला उस गैस में कारबन और ऑक्षिजन का दरविमान का क्या नुपात है 12 और क्या है बेटा 32 तो इसका मतलब ये निकला कि जब एक बार एक बार जब कोई अडू बनके तयार हो जाता है गौर सुनना और उसके बाद उस गैस को आप चाहे किसी भी विधी से बनाओ हर विधी में C और O का जो अनुपात होगा वो हमेशा वैसा ही पाया जाएगा कि बदलेगा नहीं तो ये नियम कहता है ये नियम कहता है कि एक बार जब कोई अडू बनके तयार होता है तो उसमें आप क्या करो उस अडू के अंदर जो परमाडू है उनका दरविमान का अनुपात निकाल लो फिर ये देखो कि उस कमपाउंड को आप अलग अलग तरीकों से बनाओ तो आप हर बार एक चीज समान पाओगे कि एक बार एक अडू अगर बनके तयार हो गया तो उस अडू को कोई भी बनाए कभी भी बनाए कही भी बनाए किसी विधी से बनाए हर बार उस अडू के अंदर जो परमाडू होंगे उनके दरविमान हमेशा बेटे नमक है नमक याने की N-A-C-L उनका अनुपाद क्या होगा? तो सोडियम का होता है बेटा, 23 ग्राम और कलोरीन का होता है 35.5 ग्राम ये है उस नमक का परमाड़ों का द्राविमान जो मेरे घर में है अब तुम बताओ, तुम्हारे घर में जो नमक है, क्या उसमें ये अनुपाद बदल जाएगा? बेटा आप नमक को चाहे अपने घर से ले कि आओ, समुद्र से निकालो, पहार से निकालो, अपने पसीने से निकालो अगर मैंने बोल दिया नमक, तो नमक में हमेशा यही अनुपात पाया जाएगा, यह बदलेगा नहीं इस बास से कोई फरक नहीं परता कि आप इस अडू को कैसे बनाएंगे, कितने तरीकों से बनाएंगे, कौन बनाएगा, कहां बनाएगा, कब बनाएगा, कोई फरक नहीं परता, तो ये law बस इतना कहता है कि किसे भी अडू में जो परमाडू होते हैं, उनका दरविमान हमेंसा निश्चित रहता है वो कभी बदलता नहीं कहलाता है law of constant composition प्लीज को भी करेंगे बैटा इसको स्क्रिंशॉट लेंगे इसका यह सब नियम है जो बहुत पहले साइंटिस्टों ने दिये थे देखो नो कब कहिए 1799 बहुत पुराने थेवरी से यह पर इन साइंटिस्टों का योगदान हमें पढ़ना पड़ता है और इस चैप्टर का जो नोट्स है वो रेडी हो गया है ब प्रैक्टिस कीजेगा तो नोट्स आपको यह सबस्क्रीप्शन में जाएगा यह हमारे और चैलीगराम चैनल हमारा उसमें मिल जाएगा तो आज रात तक यह अधिक सथीक कल तक आपको इस चैप्टर का जो नोट्स है वो मिल जाएगा ठीक है चले आगे बढ़ते हैं अब आपने दूसरा नियम देखा अब चलिए और कुछ साइंटिस्टों द्वारा कुछ नियम बनाए गया उनके बार में पढ़ लेते हैं तो अब अब तीसरा नियम समय आगे बढ़ रहा है समय आगे बढ़ रहा है पहले कब का नियम थे यह वाला अब देख रहे हैं यह 1799 अब समय आगे बढ़ा साइंटिस्टों को दिमाग बढ़ा नियम भी बढ़ने लगे और देखते हैं अगला नियम क्या है बेटा अब अगला जो न लॉफ, multiple proportion. इसे और क्या बोलते हैं बटा? लॉफ, multiple proportion. अब ध्यास muted ये नियम क्या कहता है? एक तो परिशानी क्या है? ये जितने lo i, मैं आपको बता रहा हूँ, जितने नियम में आपको बता रहा हूँ, इंकी जो परिभाशा होती हैं, ये बेहत complicated होती है. इनकी जो परिभाशाएं हैं वो थोड़ा से complicated रहता है बेटा होता ये है कि आप किसी subject को चाहे कितना भी अच्छा समझ लो आप explain करने के लिए अपने भाशा का प्रयोग कर सकते हो लेकिन जब परिभाशा लिखने की बारी आती है तो हमेशा परिभाशा बुक कही लिखना चाहिए हाला की मुझे लगता है कि आप परिभाशा को भी समझ के अपने इसाब से लिख सकते हैं पर problem क्या है कि आप school का exam देने वाले हैं school में जो teachers होते हैं वो आप एक्छा करते हैं आपसे आप जो परिभाशा है उसको कम से कम जैसे दिया गया है जैसे बताया गया वैसे ही लिखिए तो याद रखना आप explanation अपने भाशा में दे सकते हैं आगे जो थेओरी से उसको आप अपने भाशा में लिख सकते हैं पर जो परिभाशा होती है वह भली थोड़ा complicated रहता है थोड़ी पेची दाए रहता है पर उसके बावजूद आपको इसको याद ही करना होगा पर इसमें क्या क्या लिखा है मैंने इतना सारा मैंने क्या क्या लिख दिया है जब उदाहरन के सांथ बताऊंगा तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा तो याद जब भी दो पर्माडू आपस में मिलते हैं और दो या दो से अधिक योगिक बनाते हैं गोर सुनना ये नियम क्या कहता है ये नियम कहता है कि जब भी दो पर्माडू आपस में मिलके दो या दो से अधिक योगिक बनाते हैं उस समय उस योगिक के अंदर उन दोनों पर्माड वो का जो दरवेमान होता है उसमें से अगर आप किसी एक परमाडू के दरवेमान को इस्थिर कर देंगे कॉंस्टेंट कर देंगे तो दूसरे परमाडू को जो दरवेमान है वो सरल गुडान के रूप में आ जाता है फिर ही पिट करता हूँ, अभी सुन लो, सुन के संग में नहीं आएगा, जब एक्जामपल बताऊंगो तब आप समझेंगे, पहले में जो बोल रोस सुनेंगे बेटा, मैंने क्या बोला, जब भी दो परमाडू आपस में मिलेंगे, और मिलके एक से ज़्यादा योगिक बना यहां सुनो, पहला उदारन देखो बेटा, माल लो कि मैंने कार्बन और ऑक्सीजन, ओ, माफ कीजे, कार्बन और ऑक्सीजन को आपस में मिलाने के बारे में सोचा, तुम बताओ बेटा, कार्बन और ऑक्सीजन जब आपस में मिलते हैं, तो कौन-कौन सा योगिक बनता है, एक बनता है CO72 ऐक मैंकर आप चले काम करते हैं इन दोनों योगिक में पहले दरविमान कितन हैं वह चैक करते हैं जहां कर कार्भन के दरविमान कितना है 12 ग्राम और Vallahi यहां कांचीज़न का सोला यहां कार्भन का बार और ऑखलीज्यन कीतनाimming 25 तो आपटीस नोटिस करो इन दोनों योगिक में किसका दरवेमान इस्थिर है कारबन का दरवेमान इस्थिर है कितना है बारा कितना है बारा तो अब देखो मैं क्या बोल रहा हूं जब कारबन और ऑक्सीजन मिलके दो योगिक बनाते हैं और उन दोनों योगिक में अगर आप किसी एक परमाडू क कर दोगे तो बेटा दूसरे पर माडू का तो फिर तो फिर दूसरे पर माडू का जो बार होता है वो साधारं गुडांग के रूप में आ यह बता बेटा अभी मैंने किसके दरवे मान कुस्थिर किया था कारबन के अभी मैंने किसके द्रवेमान को इस्थिर किया था कार्बन का अब एक काम करते हैं एक दूसरा उदारण देखो इसी में इसी में मैंने CO लिया था और CO2 लिया था अच्छा जी अब इनका दरवेमान कितना कितना था ये था 12 ये था 16 ये था 12 ये था 32 अभी मैंने यहाँ पर किसका दरवेमान इस्थिर किया था कार्बन का एक काम करते हैं ऑक्सीजन का दरवेमान इस्थिर करके देखते हैं क्या yoga ta your soda hai okay इसको जोते सों उना कर दूंँढों तो इसको सोला करने वाला हूं तो फिर ये इन ये जो है ये वादा है वाला ये अभी बी किस रूप में रहे ढगे बार रहेगा और अगर इसको सोप्र लेंगा इसको आध़ा कर वाला ये वाला भी औक्सीजन के दरविमान को इस्थिर करते ही, अब कारबन का जो दरविमान है, ये देखो, कारबन का जो दरविमान है, वो साधरन गुणांग के रूप में आ गया, छे दुनी बारा, है न, साधरन, सरल गुणांग के रूप में आ गया, तो ये नियम कहता है, कि जब भी आप जब भी आप दो परमाड़ू को मिला के दो योगिक बनाओगे और उस योगिक में अगर आप किसी एक का दरवेमान इस्थिर करोगे तो दूसरे परमाड़ू को दरवेमान सरल गुणान के रूप में आ जाता है कह रहाता है law of multiple proportion प्लीज जहां से इसका screenshot लीजिए यह सब जो परिभाशा होते हैं यह थोड़ा सा complicated रहते हैं पर जब उधारन देखोगे तो अपने आप सज्व में आ जाता है तो एक्जाम में जब प्रशन आएगा ना एक्जाम में जब कोशन आएगा तो आप क्या करना इ अनियम के तरफ चलते हैं बेटा अब अगला जो नियम है उसमें परते हैं अब अगला जो नियम है यह तुल्य अनुपात का नियम आप देख सकते हैं अगला जो नियम है यह है तुल्य अनुपात का नियम या इसको व्यतकरम अनुपात का नियम भी कहते हैं इसको हम इंग प्रोकल अब यह लौ क्या कहता है ध्यां से सुनना यह लौ क्या कहता है पहले मैं वरबली समझाता हूं फिली के समझाओंगा ज्यादा बैतर होगा यह जो परिभाशा लिखी हुई है बीना उदारण के अगर आप इस परिभाशा को पढ़ने कुसिस करोगे कुछ पल नहीं समझ में नियाय क्या लिखा है तो बिना उदारण के यह सारी परिभाशाएं थोड़ा उपर से निकल जाती है पर चले देखते बैटर जैसी एक्जामपल आपके सामने आएगा अप अपने आप समझ जाएंगे आपर क्या लिखा चलो मैं आपको एक्जामपल दिखाते हो इस बार में क्या करूँगा इस बार में तीन परमाडू लूँगा इससे पहले वाले नियम में दो परमाडू थे और हम दो परमाडू को मिला के हम उनके दर्वेमान की बीच में संबंद देख रहे थे अब हम तीन परमाडू लेंगे और देखते हैं कि जब तीन अलग अलग पर माडू आपस में रियक्शन करेंगे तो उस समय उनके दर्वेमान की बीच में क्या संबंद देखने को मिलेगा चलो मैं आपको एक्जामपल दिखाता हूं ठीक है तो पहला एक्जामपल लेते हैं इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं थोड़ा इस पेस चाहिए होगा हमें इतना चलेगा हाँ तो अब यहां देखने बेटा मैंने जानते हैं मैंने कौन-कौन से परमाडू लिये तो मैंने ले लिया मैंने इस इक्जामपल में आप किसी परमाडू को प्रयोग कर सकते हैं पर हम कोशिस करेंगे समझाने के लिए ऐसे उधारन ले चुशको समझने मे असानी हो तो यहां सुनेगे बैटा तो अब मैं यहाँ पर उदारान के लिए ले रहा हूं एक मिनट राहूं पर उदारान के ले रहा हूं। कि hydrogen और oxygen अगर में दोनों को अगर में दोनों को किसी तीसरे परमाडू से क्रिया कराने के बारे में सोचू तो मैं काम करता हूं यहां पर मैंने तीसरे परमाडू ले लिए बैटा और आप मैं क्या सोच रहूं चले काम करते हैं इन तीनों को आपस में क्रिया करते हैं तो बैटा क्या आप जानते हैं कि जब हाइड्रोजन और कार्बन आपस में क्रिया करेंगे तो कौन सा योगीक बनेगा स्यों टू ऑक्सीजन और कार्बन जब आपस में रियेक्शन करते हैं तो कौन सा योगी बनता है सिएच फॉर क्या बनता है सिएच फॉर स्जी और हाच यह सिएच फॉर और जब कार्बन और ऑक्सीजन आपस मिलते हैं तो क्या बनता है बिटा एष टु अब मेरा पूरा ध्यान हाइड्रोजन पर और और ऑक्सीजन पर है अब सुना में क्या बोलना जा रहा हूं गो मैंने दो element लिए hydrogen और oxygen और मैंने इन दोनों को एक तीसरे element याने तत्व के साथ reaction करवाया और कौन है वह तीसरे तत्व carbon फिर मैंने क्या देखा? कि जब hydrogen carbon से reaction करता है तो एक योगिक तियार करता CH4 oxygen जब carbon से reaction करता तो एक योगिध के साथ BO2 अब मैं एक बास सोच रहा हूँ कि ये जो दो तत्व मैंने लिये थे ये दोनों अलग-अलग इसके साथ reaction किये गौर से सुनना तो hydrogen भी carbon से reaction करता है और oxygen भी carbon से तो इस नियम में एक छीज़ थोड़ा ध्यान रखेंगे X, Y, Z आप इस नियम को तभी apply कर सकते हो जब आपके पास ऐसे परमाडू हो जो किसी तीसरे परमाडू के साथ सरलता पुर्वत क्रिया कर सके तो अब इस प्रस्ट मेरे मन में आ रहा है कि ये वाला परमाडू भी इसके साथ क्रिया कर रहा है और ये वाला परमाडू भी इसकत क्रिया कर रहा है तो जब ये दोनों अलग-अलग किसी तीसरे से क्रिया कर पा रहे हैं तो फिर ऐसे में जब ये आपस में क्रिया करेंगे तब क्या होगा, का तब दरवेमान में क्या देखने को मिलेगा तो गौर सुना ये नियम पहली बात तम काम करेगा जब कोई दो परमाडू बहुत सरल तरीके से किसी तीसरे से क्रिया कर सके तो अब देखना क्या होता है तो मैंने यहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अलग-अलग कार्बन के साथ क्रिया कराया और अब मैं चलो एक काम करता हूँ बेटा मेरा पूरा ध्यान हाइड्रोजन पर है और ऑक्सीजन पर है मैं जो भी बाते करूँगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बारे में बात करूँगा तो अब सुना क्या होता है चलो एक काम करते हैं CH4 और CO2 में carbon और hydrogen carbon और oxygen का दर्वस्मान का अनुपात निकाल लेते हैं तो एंका अनुपात क्या आगा बटगा? देखते हैं, एक आप इनका अनुपात निकालते हैं कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा बताओ, यह कितना है पटगा? 12 ग्राम हाईडरोजन कितना है? चार गराम ये कितना है जी? 12 गराम औक-sizen कितना है बेटा? 32 गराम अब यह जो अनुपात मैंने لिया है यह जो मैंने दर्वेमान का अनुपात लिया है उसको थोड़ा सरल कर दूँ सरल कर दूँ इसको मैं ऐसे लिए सकता हूं क्या 3 1 और 3 8 मैंने बस क्या किया बैटा तो 4 3 12 बस इसको मैं सिंपल फार्म में लिया बैटा है ना 4 3 12 4 8 32 तो बस मैंने इसको इसी अनुपात को मैंने सरल रूप में लिख दिया अब तुम मुझे बताओ दो अलग अलग योगिक है पर मेरा पूरा ध्यान किस पे भूलेंगे नहीं मेरा पूरा ध्यान हाइड्रोजन पे है और ऑक्सीजन पे है तो यहाँ पर बताओ हाइड्रोजन का अनुपात कितना रहा है एक और ऑक्सीजन का अनुपात कितना रहा है एक और ऑक्सीजन का अनु दोनों योगिक को मिला के हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अगर मैं अनुपात निकालता हूं तो एक बटे आठ आ रहा है इन दोनों अलग अलग योगिक हैं यह अलग अलग योगिक हैं लेकिन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात है एक बटे आठ चलो ठीक है अब एक सब्सक्राइब और और उक्षीजन कितना है 16 अच्छा इसको सरल कर दूं सरल कर दूं इसको एक लिखोगे यह क्या हो जाएगा तो क्या समझें इस यौगिक में हाइड्रोजन और और ऑक्षीजन गर मैं अनुपात निकालता हूं यह कितना रहा है एक मिनट वहो कि इसको मैंने आधा कर दिया किता यह यह तो यह आ रहा है वन बाइट अब आपने क्या नोटिस किया कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गौह सोनना जब hydrogen और oxygen अलग- अलग किसे तीसरे परमाडू से क्रिया करते हैं और दो अलग-अलग yogic बनाते हैं तो उन yogic में hydrogen और oxygen का उन दो अलग-अलग yogic में hydrogen और oxygen का जो अनूपात होगा वो एकदम same to same होगा अगर ये दोनो yogic आपस में क्रिया कर लें देख पा रहे हैं फिर सीरपिट करता हूँ ये नियम क्या कहता है जब दो अलग अलग परमाडु किसी तीसरे से क्रिया करके दो अलग अलग योगिक बनाते हैं तो उस योगिक में इन परमाडुओं का जो अनुपाथ होगा यह वही होगा या एकदम सलल गुडां की रूप में होगा अगर यह आपस में क्रिया कर लें देखो तो आप इन दो अला-अला योगिक में हाइड्रोजन और ऑक्षिजन को जिस रूप में देख पा रहे हैं जब वो आपस में क्रिया करते हैं तब भी उसी रूप में आपको दिखाई देत है तो इसी नियान को बोलते हैं अभी और एक्जामपल दूँगा पहले इसका स्क्रीन शॉट लीजिए यह थोड़ा थोड़ा कॉंपलिकेटर ज़रूर लगता है परुदारन यही है को भी करें इसको ठीक है अब इसको चलो एक जामपल और देख लेते हैं ठीक है चलो इस अब मेरा पूरा ध्यान किस पर है फिर से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की उपर अच्छा जी तो अगर मेरा पूरा ध्यान हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पर है तो यहाँ पर इस योगिक के उपर में भी मुझे ध्यान हाइड्रोजन पर ही रखना है और इस योगिक की उपर मेरा पुरा ध्यान oxygen पे रहेगा याद रखना मैंने शुरू में जिन परमाड़ों को चुना है मैं उसी पर focus करूँगा तो बेटा जब इन दोनों ने आपस में क्रिया किया तो H2S बना पर मेरा ध्यान H पे है क्योंकि मैंने शुरू में H को लिया था और जब मैंने इन दोनों को आपस में क्रिया कराया तो H2 बना पर मेरा पुरा ध्यान O पे है क्योंकि मैंने O को लिया था तो अब मैं क्या करने वाला हूँ इस योगिक में H का इस योगिक में H का और इस योगिक में O का इस योगिक में अका क्या अनुपात यह चेक करूँगा, और उसके बाद फिर यह चेक करूँगा, जब H और O आपस में मिलते हैं, और क्या बनाते हैं S2O उस समय H और O का क्या अनुपाथ होगा है ना यही तो हम कर रहे हैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ इन दोनों योगिक में H और O का क्या अनुपाथ है ये चेक करूँगा फिर उसके बाद इनको आपस में क्रिया कराऊंगा और H2O बनाऊंगा और फिर देखूँगा इसमें H अरो का क्या अनुपाथ है चेक करें चलो चेक करते हैं बेटा सुरुवात करते हैं H2S और एक और क्या है हमारे पास SO2 चलो इनके दरवेमान का हम वैली रिटे लेते हैं बेटा तो हाइड्रोजन यहां है बेटा 2 ग्राम सल्फर किता है सल्फर है 32 करेक्ट ओके यहां ते है सल्फर का कितना होता है बेटा 32 ग्राम और और ऑक्सिजन यहां पर कितना है तो ऑक्सिजन भी यहां पर कितना है बेटा 32 यहां पर ऑक्सिजन भी कितना है बेटा 32 करेक्ट अब इसको थोड़ा सा सिंपल कर देते हैं, अगर मैं, एक मिनट, सॉरी, हाँ, वापस आते हैं, हाँ बेटा, तो अभी मैंने का आपका ध्यान किस पे रखना है, आपको अपना, आपका पूरा ध्यान जो होगा, वो होना चाहिए, इस वक्त हाइड्रोजन पे, और किस पे, ऑ दो, और ऑक्सीजन कितना है, बेटा, 32, ऑक्सीजन कितना है, दो, और ये कितना है, 32, तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इसको मैं लिख देता हूं, बेटा, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन किस अनुपात में है, दो, और 32, इसको थोड़ा सरल कर दे, सरल कर दे, उपर को अग बात निकाला आप चलो इनको मैं आपस में क्रिया कराऊंगा और हैस्टूओं में देखते हैं क्या होगा तो अगर आप एस यह कितना है दो और नोटिस किया कि बहुत बड़ा यह बहुत भयानक बदलाओ नहीं आया एक सरल गुडांक आया है कैसे यह देखो H और O कितना है 1 बटे 16 और यह 1 बटे 8 यह सिंपल गुडांक के रूप में आ गया तो नियम क्या सुनना नियम कहता है कि जब भी दो परमाडू मिलके अलग-अलग योगिक बनाते हैं तो उसमें उन दोनों परमाडवों का जो अनुपात होगा वो आपस में क्रिया करने पे बनने वाले योगिक में जो अनुपात होगा उसके या तो एक दम बराबर होगा या तो एक दम बराबर होगा या सिंपल गुडांक के रूप में होगा या सरल गुड़ांग के रूप में होगा इसी कहते हैं बेटा क्या law of law of reciprocal तो इसे please screenshot ले ले लेंगे PDF आपको बेटा मैं एक बड़ा और class के बाद में बता दूँगा कि कहां आप उसको ले सकते हैं ठीक है यह वाला उधारन देख लो इसका भी आप निकाल लो आपको PDF में बेटा दो तरह की notes मिलेंगे एक नॉर्मल जो theory होता है उसका notes मिलेगा और इस chapter के जो multiple choice वाले कोशस है MCQs जो competitive exams के लिए होते हैं उसका sheet आपको अलग से मिलेगा उसका जो sheet है वो आपको अलग से मिलेगा और जो आपको यहाँ पर पढ़ाया गया है जो कुछ आपको इन पूरे classes में आज हमारा आठवा class है इस chapter का अगर आपने यह सारे class attend किये हैं तो यकिन मानिए आपको जो PDF दिया जाएगा उसमें जो questions है उसमें आप 90% 95% question बना लेंगे अगर आपने सारे class attend किये हैं इमानदारी से तो आपको जब PDF मिलेगा तो उसमें जितने questions दिये गये हैं 95% question आप बना लेंगे आप से questions बनेंगे ठीक है और जो doubt होगा जो लगाएं लगएंगे लाइजे हैं हमको जो है ऑफोटा है ठीक है तो उसके लिए लाग से मिलाइव आजाओंगा पहले चले हमारा झेपतर वो पूरी तरह से यह जो नियम है यह पूरी तरह से गैस के ऊपर दिया गया है यह जो नियम है यह गैसों के लिए दिया गया है पर अब पता पटा ही जो गैस होते हैं गैस बहुत ही सरल होते हैं थोस के तुलना में या या द्रव के तुलना में यह जो गैस होते हैं यह बहुत स सारहल होते हैं इसलिए देखना अभी आप लोगयमें कट्छाव 11 में आप गैस के बारे हम पढ़ोगे और कशा बार्वी में आप थोस अवस्था के बारे हम पढ़ोगे और राव अवस्था के बारे पक टूलना करो था कि पाओगे और जो कैस मीधики वह सब्सक्राबी की तोड़े जटिल होते हैं लेकिन जो गैस होते हैं गैस बहुत ही सिंपल होते हैं ये ना सिर्फ सिंपल खुद होते हैं बलकि इनके द्वारा किये गए जो अभिक्रिया होती हैं जो रियक्शनस होते हैं वो भी बहुत सिंपल होते हैं तो गैस जब भी किसी अभिक्रिया में ज गैस शामिल हो जाए तो उस अभिक्रिया में जो गैस के अडू होते हैं इनका जो आयतन का अनुपात होता है यह बहुत सरल होता है फिर से रिपीट कर रहा हूं यह नियम कहता है कि जब भी किसी अभिक्रिया में गैस शामिल हो जाते हैं तो उन गैसों का जो आयतन का अनुप बात है वह बहुत सरल होता है कैसे मैं आपको दिखाता हूँ चलिए मैं आपके सामें कुछ एक्जांपल रखता हूँ जैसे कि मालो आपने हाइड्रोजन को क्रिया कराया क्लोरिन से तो बेटा यह बनेगा एक सियर तो एस यह देखो अब मैं आप से पूछूंगा इन में इन कितना सरा अनुपात है 1 is 2, 1 is 2, 2 इदम सिंपल तो गैस जो होते हैं आप इदम सिंपल तरीके से क्रिया करते हैं और एक्जामपल देखो, और एक्जामपल देखो, मैं आपको दिखाता हूँ जैसे कि जब N2 हाइड्रोजन के साथ क्रिया करता है तो एमोनिया बनता है, अब देखो, इनके अड़ूओं का जो आयतन है, उसका अनुपात कैसा है बेटा, 1 is 2, 3 is 2, 2, देखो, कितना सिंपल अनुपात है, क्योंकि यह सब गैस हैं, लेकिन अगर गैस नहीं होते, तो जानते हो, जब किसी क्रिया में गैस नहीं होते, तो उसमें जो रियेक्शन होते हो, कितने पीचीदे होते, मैं आपको दिखा था हूँ गूरी, और देखना, मैं आपको कुछ एक्जामपल दिखाता हूँ, तो इस एक्जामपल में, ज़रह आप यह देखो, कि जब कलोरीन, क्लोरीन NaOH के साथ क्रिया करता है, तो कैसा रियेक्शन होता है, यहां देखना, यह आप देख सकते हैं इनका अनुपात कितने complicated है 3 is 2, 6 is 2, 5 is 2, 1 is 2, 3 बापरे कितना पेचिदा अनुपात है इनका और दिखाता हूं उदारान ओर दिखाता हूं आप लोग को जब ये एक्जामपल देखेंगे बेटा एक एक्जामपल और देखो K-MnO4 जब K-MnO4 Sulfuric Acid के साथ क्रिया करता है Sulfuric Acid के साथ क्रिया करता है और Oxalic Acid के साथ क्रिया करता है तो वहाँ पर वो बनाता है 2-MnO4 8-H2O और 10-CO2 देखो कितना कितना complicated reaction है कितना घटिया reaction है यहाँ देखो क्या अनुपाथ हैं आप देख सकते हैं क्या अनुपाथ है 2-16-5-2-8-10 ऐसा भी कोई अनुपाथ होता है क्या आप देखो कितना complicated है तो मैं यही समझा रहा हूं कि जब किसी क्रिया में जब किसी क्रिया में कोई ठोस यानि कि solid शामिल हो जाए जब किसी क्रिया में कोई द्रव कोई द्रव शामिल हो जाए तो उनके द्वारा दिये गए जो reactions होते हैं वो बेहद complicated होते हैं पर जो gas होते हैं वो खुद भी बहुत सरल होते हैं सिम्पल होते हैं और उनके दुआरा किया गया reaction भी बहुंद सिम्पल है देखो इस reaction में सब के सब गैस है hydrogen gas एकलोरिन गैस है SEL gas है यह भी गैस है यह भी गैस है यह भी गैस है कितना सुन्दर रियक्षन है छोटा सा नुपाथ is तो इसमें जब भी किसी रियक्षन में गैस इन्वाल्व होंगे तो इनके आयतन का अनुपात बहुं सरल होगा जैसे कि जैसे 1 is 2, 1 is 2, 2 is 2, 2 is 2, 1 is 2, 2 is 2, 1 is 2, 2 ऐसा सिंपल टाइप का अनुपात का आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा जो अनुपात है वो पर जब किसी र पकड़ लोगे कितना अनुपात आप देख पा रहें ऐसे रियक्षन्स रटने से भी याद नहीं होते ऐसे रियक्षन्स को आप रटोगे तो भी याद नहीं होगा बहुत मुश्किल होता है पर फिर रिपीट करता हूं गैस खुद भी बहुत सरल होते हैं और उनकी जो आपको दिखाए देंगे कहलाता है जिलीक विटा होता है रिकविड भी होता है और चलो मैं क्लियर करूंगा पहले इसको लिकविड भी होता है कभी देखना अब आपको अपने घर के बाहर घर के बाहर बरसादक के मौसम में जब वो फंगस लग जाता है घर के बाहर जब काई लग जाता है थ आप काँछा ज्ञार भी पह 10 चके हैं अब आप सकूलों में प्रेक्टिकल करोगे तो दौरान जब आप सॉल्ट एनलीसिस का प्रेक्टिकल करोगे तो आप देखेंगे प्रेक्टिकल के दौरान कई बार ऐसा होगा कि आपके पास जो टेश्ट्यूब होगा उस टेश्ट्यूब में से सफेदरंग का धुवा निकलेगा और बहुत तेज रहता है एकदम घुटन पैदा करता है तो जो सफेदरंगा धुवा निकलता है ने बेटा वह सेल होता है तो परशान मत हो यह सेल गैस भी होता है लिक्विड भी होता है हम जब कॉम्पटिटिव एकजाम के बारें बात करते हैं तो पहला हिस्सा होता है किसी चैप्टर को एकदम जड़ से समझना अगर आप किसी चैप्टर को एकदम बुनिया आधी तोर पर नहीं समझ पाओगे तो फिर भूल जाओ आप मल्टिपल चोईस कोशन नहीं बना पाओगे आप जए की कोशन या नीट कोशन नहीं बना पाओगे तो हम सुरवात कैसे करेंगे मैं अगर आपको सिप कोशन करान वारशिक एक्जाम में ये चैप्टर तीन नंबर का या अधिक चान नंबर का आता है पर इसके आगे ये केमेश्ट्री के सुरुवात है पर असल में केमेश्ट्री क्या होता है वो अब अगले चैप्टर से आपको देखने को और पढ़ने को मिलेगा तो अब इतना परेश सेव एक मिलते हैं मैं समझाता हूँ मैं आपको समखाता हूँ जरद ग mechan सुना बेटा आप क्या पढ रहेए आप इस फस्ट चेप्टर हमें इस फस्ट रिय आप आपने मोल कॉंसेप्ट पढ़ा गौर सुनना आप बार बार पूछ रहें इसले बता रहा हूं मोल कॉंसेप्ट पढ़ा और आपने इस चेप्टर में मोलारेटी नॉर्मालेटी मोलारेटी और मोल फ्रेक्शन के बारें पढ़ा अब सुनो आपको सिर्फ एक बुनियाद दी गई है इस चैप्टर में पर इस चैप्टर के कोश्चंस बनाने के लिए अब एक छोटी सी परिशानी आपके सामनी आएगी आप अगर कोई भी बुक उठाके इसके कोश्चंस बनाओंगे देखो आप समझना पड़ेगा कि टीचर जो बता रहा है उसको थोड़ा सा फॉलो क जिसका क्उंसेप्ट दूसरे दूसरे चैप्टर में जुड़े हुए है समझाता हूँ कैसे जैसी ये जो है नवेटा ये आप देखेंगे इस चैप्टर के क्कॉंसेप्ट आगे चलके ठरमो डाइनमिक चैप्टर में आपको देखने को मिलेगा आगे चलके इक्विलिविनम चैप्टर में इसके थेहरी से देखने पी मिलेंगे इसके अलावा गैसियस इस्टेट इस चैप्टर में इसके थेहरी देखने पी मिलेंगे इसके अलावा इसके अलावा रिडॉक्स चेप्टर में इसके कोशस आपको देखने के मिलेंगे ये तुम्हें कक्षा 11 वी के चेप्टर अब सुनो आगे चलके आप क्लाश 12 में चेप्टर पढ़ेंगे solution आगे चलके आप एक चप्टर पढ़ेंगे kinetics आगे चलके आप एक चप्टर पढ़ेंगे electrochemistry आगे चलके आप चप्टर पढ़ेंगे बेटा solid state ये सब कक्छा 12 वी के चप्टर है और आपको जानके ये ताजुब होगा कि कक्छा 11 वी का ये जो first chapter था first chapter था इसके concept इतने सारे chapter में आपको देखने को मिलेंगे अब सुनो तुम कहाँ पर फस होगे अब तुम सोचोगे कि यार हमारा ये chapter तो हो गया अब चलो इसके multiple choice कोशन बनाते हैं और आप परिशान हो जाएंगे क्यूं आपसे बहुत सारे कोशन नहीं बनेंगे क्यूं अरे बेटा इस topic की जो कोशन से वो इस chapter से direct बहुत कम आते हैं competitive exam में इसके कोशन कम आते हैं पर पर इस chapter से इसका कोशन आएगा इस chapter से इसका कोशन आएगा मैं आपको एक उदारन बताऊं आपको example बताता हूं तब आपको जादा अच्छे से यकीन होगा सुनो इधर जैसे की यहां सुनो बेटा एक example है कि मीथेन को जब हम जलाते हैं तो CO2 बनता है और H2O बनता है गौर से सुनना अब क्योंकि मीथेन जल रहा है क्योंकि मीथेन तो किसी ने बताया कि इस अभिक्रिया में मालो इस अभिक्रिया में तकरीबन 2000 जूल उर्जा निकल रहा है आपको पता है कि जब भी कोई ची जलता है तो उर्जा निकलता है तो किसी ने मुझे बताया कि इस अभिक्रिया में 2000 जूल उर्जा निकला तो चलो बताओ कि अगर आप मीथेन का 100 ग्राम लोगे 100 ग्राम मीथेन को जलाओगे तो बताओ कितना उर्जा निकलेगा 100 ग्राम मीथेन को जलाओगे तो कितना उर्जा निकलेगा यह कौन से चैप्टर का प्रश्न है यह थर्मोडानेमिक चैप्टर का यह थर्मोडानेमिक चैप्टर का तो बताओ वेटा इस अभिक्रिया में 2000 जूल निकला मीथेन के दरवेबान कितना है 16 ग्राम तो आप ऐसा कह सकते हो कि 16 ग्राम मीथेन के जलेने से इतना उर्जा निकला तो प्रश्ण में क्या पुछा गया था कि 100 ग्राम मीथेन जलेगा तो कितना उर्जा निकलेगा तो तुमने कहा इस अभिक्रिया को देखके कि जब 16 ग्राम मीथेन जलता है तो बेटा 2000 जूल उर्जा यानि कि हीट निकला तो फिर कितना 100 ग्राम को 100 ग्राम मीथेन को जलाऊंगा कितना उर्जा निकलेगा तो बेटा यह हो जाएगा इस टाइप के कोशस पढ़े हैं तो देखो तो यह प्रस्ण है thermodynamic chapter का पर यह जो मैंने logic लगाया है यह तो mole concept का है यह तो mole परिकलपना का है पर प्रस्ण कहां से यह था thermodynamic से तो मैं यही आपको समझा रहा हूँ एकदम से हड़ बढ़ाई है मत इस chapter में जो पढ़ा है यह सब तो भी पढ़े नहीं है यह सब तो पढ़े नहीं है तो सिर्फ इस chapter में जो पढ़े हैं उस पर आधारित कौन कौन से questions अभी मुझको बनाने चाहिए वो मैं आपको PDF को रूफ में दूँगा तो अभी सिर्फ उसी को बनाएंगे और रेकिन मानिए आपने अगर सारा class अटेंड किया है तो मुझे अलग से mcqs के मुझे अलग से mcqs के class लेने के आवशक्ता नहीं पढ़ेगी आप देखना सिर्फ अगर आपने पूरा class अटेंड किया है आप अराम से question बना लेंगे बना लेंगे तो आप एकदम परिशान मत हुए बस इसी chapter में बस इसी chapter में बोलूँगा कि आपको multiple choice questions book से अभी नहीं बनाने है क्योंकि इस chapter में जैसे book खोलोगे तो बहुत सारे question इन सब chapter से सम्बंधित होंगे और आपने ये सब तो पढ़ा ही नहीं है कहां सब बना पाओगे तो अभी के लिए ज़्यादा अच्छा है इसके आगे जो chapter आएंगे उनके हम व्यक्तिगात तोर पे chapter wise mcq बनाएंगे बस इस chapter में मैं जो आपके mcq दूँँगा आप description से download कर लेना टेलिग्राम चैनल से भी download कर सकते हैं हमारे application से भी download कर सकते हैं तो बस आपको इमांदारी से teacher जो बोलता है ने बेटा उसे follow बस करना है पिर देखिए आप जो results सोच रहे हैं बिल्कुल हम वहां तक पहुँच पाएंगे तो चले फिर आज एक लास में हम इतना ही करते हैं ये chapter मैंने complete करा दिया अब अगला जो chapter आने वाला है वहां से समझो main chemistry चालू होने वाला है और इतना interesting chemistry ये किन मानिए आप एक दो class बस attend करो आप छोड़ नहीं पाऊगे class इतना रोमांचक है chemistry आप देखेंगे इस chapter में कुछ था ही नहीं बस numerical, numerical, numerical अब theory आने वाला है तो थोड़ेंती यार करते हैं नया chapter के लिए तब तक परते रहिए continue करते हैं बड़ अगले class में Good bye